पीले वस पहनाए गए हैं पूरा मंदिर पलसर खुबसूरती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किस्म की विवस्था यहां पर देखी जा रही है तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुगधाबिशेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी बलकी देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर्शन हो रहे हैं सारे विवी आईपी फास जो पास हैं वो कैंसिल किये गया है सुबह साड़े तीन बज़े से राम भक्त बिस्बरी से इंतिजार कर रहे हैं राम नला के दर्शन के लिए कतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभू श्री राम के धाम आयोध्या से बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवाल राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए है और आज चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है 56 प्रकार की जो भोग है वो राम लला को लगाये जाएंगे और फिलार यह श्री राम की नगरी अयोध्या से आती हुई भव्योत्सव की दिव्य तस्वीरे पीले वस्त्रों को धारन की हुए प्रभू श्री राम इ तो वही राम लिला की प्रतिमाक्त को बनाने वाले अरुन योगी राजपी आयोध्या के आज सभव्य कारेप्रम में शामिल होने के लिए यहां पर पहुँच गई है करते वे South ॉर वेलिए प्रत वव्या वह थारी जुट NORगयान या निदिन्या वाले फॉटी दिवादर आयोगी आताथ ऊच्णान पीर सव दुदॉ आंड़ साना पानियां सवर भया जुदॉ आंड़ं पीर सब्स्य कुदॉ तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान ड्राम का सूर्य तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने हैं पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूर्य की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचोप पर सूर्य अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद पूजापाच पुजारियों ने शिरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12 बचकर 16 मिनट तक यहाँ पर सूर्य की जो किड़ने हैं वो प्रभूश्री राम का सूर्य अत्यलक करेंगी बिल्कुल दोपहर 12 बचकर वो समय होगा जब 4-5 मिनट के लिए प्रभूश्री राम के मस्तक पर उनके मुकुमंडल पर जो सूर्य की किरने हैं वो पढ़ेंगी और उनका जो मुकुमंडल है वो प्रकाश्मान होगा साथी साथ वो तस्वीर है बहुत खास होगी जो देश साथ आज सूर्य तिलक प्रभूश्री राम का होना है हैं और भकतों में उच्छा किस तरह का तो एक भक्त हमारे साथ है किस तरह का उच्छा बहुत आनंद उच्छा वाँ जला गरता है एक गीत गा रहा है अभी आप बोल रहे थे क्या गीत है देश में राम नौमी के दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम के जन्म भूमी थी बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेफ होगा कितना इंतजार उच्छण वह तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम नाला की दर्सवन करेंगे और राम नाला की दर्सवन करते हुए आज जो 500 साल तक हम जो लोग जो इंतजार लेशेत है जो मंतिर्छेमें से आज माननियों प्रफानमंत्री नारिंदर मोधिज प्रणाम करता हूं और को प्रणाम करते हूँ अपना जो मुख्यामंत्री एश्यख में रूरी कि भगवान श्रीराम पहुष्याय करते हूए, बहुद्हां करने के लिए पहुच गए है है वो इस आकरशन को अपने नजरों में कहीं न कहीं बखाते हैं दिखाता रहेगा आप इस बड़ी कवरेज के माध्यम से जानकारी तो यह भी सामने आई है कि जो जिन्होंने प्रतिमा का निर्मान किया है अरुण योगी राज वो खुद योध्या धाम पहुंचे हैं वो भ देखें अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित यहां पसे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुण योगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामिल ह संतों के साथ कई बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहाँ पर पहुँचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सूरी की किरिने इसपर्श करेंगी तो जो सुरिया विशेख होगा तो उस दोरान ये सभी लोग यहाँ पर मौझूद रहेंगे और इसके साथ ये पूरे दिन यहाँ पर विशेष्ट परकार का अनुस्थान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहाँ पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाह बनेंगे जो यहाँ आने वाले भक्त और वियाईपी है इसके साथ ही बात करें तो आज वियाईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख है वियाईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहाँ पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी वियाईपी यहाँ पर दर्शन वियाईपी दर्शन नहीं होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहाँ पर रेट कार्पेट बिचाए गये थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाऊ न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको अनूस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिचड़ जाए तो माइक परा कर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याव की बेवस्था की गई है पानी की बेवस्था है जेड़ सो LED स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्ष का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिस्थर के भीतर नहीं जा सका वो कही न कह बायोध्या के किसी कोने से वो डेर सो जो LED लगे हैं उचे दोड़ा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खास करके महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई अलग प्रवेश द्वार बनाया गया और कितने कुल प्रवेश द्वार बनाये गये हैं जहां से लोग भीतर इंटरी लेंगे लाइन होगी प्रभू श्री राम के दर्शन करेंगे और बाकी तीस अस्तानों में हमने देखा है कि कुछ सेकेंड के लिए आप जा करके भीतर दर्श बीभक्त है वो अपना जा रहें अंदर और दर्शन करके खुद्गय स्वता बाहर आ जा रहें लेकिन तस्वीर हम आपको दिखातें जिस तरह से आप जिक्र कर रही है कि भीड बहुत ज्यादा हो गई थी और प्रशासन को कही न कहीं भीड नियंतरित करने में दिक्कत हो तो इस बार ऐसी ब्यवस्थाए की गई है कि भीड उस तरह की अनियंतरित नहों आपको भीड जरूर दिखाई देगी लेकिन उस तरह की भीड नहीं दिखाई देगी जो नियंतर्ण को खो सके तो भीड है लेकिन अनियंतरित भीड आपको नहीं दिखाई देगी और जिस भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से पतिबंदित है और इसके अलावा जब आप जायोध्या नगर में प्रवेश के बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के साथ ही आपको एक जो रता चोक के बाद का शेत्र है वो आपको नो एंट्री यहां पर कहा जाता है वाणों की नो वेकिल जोन यहां पर कर दिया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहां मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाए देगा बिलकुल य्कीशम गटे रहेंगे आपके पास श्रीराम का उतसभ है श्रीराम के धाम से विए देवे मौका है लिहाजा इस तस्वीरे बहुत इखास देखिये जी निउस पर एक्स्ट्रूजिव तस्वीरे आपको इस वक दिख रहे हैं जिसमें आप न सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभु श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिलट है जो उनका मुकमंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सुर्य अभिशे कहते हैं और इसी पर जी निउस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुर्य अभिशे का अदबुत अलोकिक लगने जा रहे हैं बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम अयोध्याधाम से आती हुई है तो आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब स्री राम के सूरे वंशी के सूरे तिलक में चार घंटे के आसपास का मातर समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीरे आपके सामें पीले वसुधारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुबदब इशे की भव अध्याधाम से प्रभू श्री राम की जहां पीले वस्त्र प्रभू को धारन कराए गये हैं राम लला की सबसे भव्य और दिव्य तस्वीरे जी न्यूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लला की प्राण प्रतिश्ठा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभू के दिव्य जर्मोत्सव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभू श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी न्यूस लगतार राम की नगरी प्रभू श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लग लगतार पहुंचा रहा है और हम लगतार आयोध्याधाम जा रहे हैं ये बड़ी कवरेज हमारी जारी है मारे साथ नितीश चुड़े होएं नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभू को विधिवत तरीके से लगने हैं दूसरी तरह 50 कुइंटल फूलों से पूरा परिसा सुसजित है और तीसरी सबसे बड़ी बात कि वो 12 बजेंगे और 12 से 12 चार का वो समय होगा जब दुनिया भर की निगाहें आयोध्या धाम परोंगी इसके लावागर हम बात करें अलग-अलग सूरी मंदिर हैं देश में और 7-7 जैन मंदिरों में इस तरह से सूरी अभिशे यहां पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहां पर कुछ एक परिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुंचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुंचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्शन कर लिया जी दर्शन हो बात करने के वह पहुंच रहा है अगे यह भी संदेश की जिस तरह से राम नाम का संदेश राम राज की बात हो रही है वो भी बच्चों में अगर होगा तो क्या ये संस्कार से जोड़के अगर इसको देखे तो क्या बहुत अच्छा रहेगा अगर ऐसा हो मतलब धरम जागरित हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहाँ पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूँगा चपपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी ब्यवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई है आप देखें यहाँ पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यहाँ पर हर तरफ आपको सुरक्षा कर्मी मुस्तेद दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तेद है कि हर कोई भी यहाँ पर दिक्कत न होने पाए महिलाओं को आप देखें यहाँ पर सियार पियप और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षा बल है वो भी यहाँ पर लगाए गए हैं देखी जा रही हैं बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवाल राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए हैं और आज चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो भोग हैं वो राम लला को लगाए जाएंगे और फिलार ये श पुपसूरत जो सजावत है पूरे परिसर में की गई है दूर दराज से लोग पहुंचे और अकरम बात करें आपर एक तरह विधिवत पूजा हो रही है तो वही रामिया की प्रतिमाक्त को बनाने वाले अरुन योगी राजपी आयोध्या के आज सिभव ये कारिक्रम में होने के लिए यहां पर पहुंच गई है सुद्धार अस्तानां थे मलीयन ध्यरं शमर पयामे के आप पीशे बेतां है जो नेर ग्रेते स्रेतो ग्रेतम वसिया धामा नारायडम निर्मलम आजी देवं नकास्मिनित्यं जगदे गनाथम तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने हैं पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचोप पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद पूजापाच पुजारियों ने शिरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जादी है दोपहर 12 बच कर 16 मिनट तक यहां पर सूरे की जो किरने हैं वो प्रभूश्री राम का सूरे अत्यलक करेंगी बिल्कुल दोपहर बारा बचे का वो समय होगा जब चार से पांच मिनट के लिए प्रभु श्री राम के मस्तक पर उनके मुकमंडल पर जो सूर्य की किरने हैं वो पढ़ेंगी और उनका जो मुकमंडल है वो प्रकाश्मान होगा साथी साथ वो तस्वीर है बहुत खास होगी देशवर की तमाम सूर्य मंदिर है जो जैन मंदिर है वहाँ पर ये पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार ये तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्तान पर ये पर्वमन रहा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक प्रभु राम के धाम में मौझूद है नितीश आज प्राण प्रतिशा के बाद पहले जर्मोटसव की तस्वीरे आयोध्या से जो सामने आ रही हैं दर्शकों को दिखाईए क्या तैयारी विश्रेश तोर पे आज राम भक्तों के लिए आयोध्या में की गई है पुलो से सजा हुआ द्वार दिखा रहो हूँ देखिए पीछे ये पुलो से सजा हुआ जो द्वार है इसी द्वार से जो भक्त है वो रामलला के मंदिर में प्रवेश कर रहे है और भक्तों में उचतितरे का उच्शा अभी आप बोल रहे थे क्या गी राम नाम के ही रे मोती में बेच रहने वे ले लोरे कोई राम का प्यारा लेलोरे कोई राम का प्यारा सुरन चाऊं गली गली बोलो राम बोलो राम बोलो राम देश में राम नमी के दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी 12 बज़े के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेफ होगा कितना इंतजार उच्छण बहुत वह तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम लाला की दर्सन करेंगे और राम लाला की दर्सन करते हुए जो 500 साल तक हम जो लोग इंतजार करते थे आज माननी और प्रधान मंतरी नरेंदर मोधिजिक में प्रणाम करता हूँ और देश का जो अपना जो मुख्य मंतरी सीम है जो जो जी तरह से सब को प्रणाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए पहुच गये हैं और देखे ये फूलों की साथ सज्ज हुई है और जो भक्त है वो इस आकरशड को अपने नजरों में कहीं न कहीं बखाते हैं लिटीश राम उचसफ की भव्य और देव्य तस्वीरे जी नियूस प्रमुक्ता के साथ दिखा रहा है दिखाता रहेगा पीस बड़ी कवरेज के माध्यम से जानकारी तो यह भी सामने हैं इस अलौकिक दिव यह दर्शन को देखने के लिए अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं कुछ खास लोगों को भी आमंत्रन यहां पसे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुन योगी है यानि जब मस्तक को सूरी की किरिणे सपर्ष करेंगी तो जो सूरिया विशेख होगा तो उस दोरान ये सभी लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे और इसके साथ ये पूरे दिन यहाँ पर विशेष्ट परकार का अनुस्थान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूज आर्चन है वो सब कुछ यहाँ पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाह बनेंगे जो यहाँ आने वाले भक्त और वी आईपी हैं इसके साथ ही बात करें तो आज वी आईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोक है वी आईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहाँ पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी वी आईपी यहाँ पर दर्शन नहीं होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहाँ पर रेट कार्पेट बिचाए गया थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको इस अनॉंस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिचड़ जाए तो माइक पर आकर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याव की बेवस्था की गई है पानी क नितीश पिछली बार हमने देखा था प्रांग प्रतिशा के बाद जो आनुमानित भीड थी उससे कहीं जादा संख्या में लोग यहाँ पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देखा था भीड को काबू कर पाना यह सुचारू रूप से दर लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खास करके महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई अलग प्रवेश द्वार बनाया गया और कितने कुल प्र निर्धारित किया गया है जब आप गर्बग्री में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी निकलना होगा। नियंत्रण को खो सके तो भीड है लेकिन आपको नहीं दिखाई देगी और जिस तरह से वेवस्थाए की गई है तो अगर आपको बात कर ले तो एंट्री पॉइंट अगर कहें तो 10 से ज़्यादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साप तोर पर कह दिया के साथ ही आपको एक जो रता चोक के बाद का शेत्र है वो आपको नो एंट्री यहाँ पर कहा जाता है वानों की नो वेकिल जोन यहाँ पर कर दिया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहान मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा बिल्कुल ला इतीश हम लटते रहे जिसमें आप ना सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभू श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिंटर फूलों से पुरा परिसर भब नजरा रहा है सिर्फ चार गहंते कीस मिनट का समय बाकी है जब बारह बज़े से बारह बचकर चार मिनट तक न प्रभू श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुर्य अभिशे का अध्वुत अलोकिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकते हैं प्रभू को पीले वस्तों के साथ और खुबसूलों के साथ सजाया गया है और अलग-अलग किस्म के भोग प्रभू श्र तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभू को लगाए जाएंगे ये साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये परव मन रहा है और इसी के साथ जो गिवृता और भविता है इस परव की बढ़ जाती है क्योंकि आज प्रभु का सूर्य वंशी के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मात्र समय बाकी रहे गया है चार घंटे, अथारा मिनट और ये तस्वीर आपके सामें पीले वसुधारन की हुए रामलला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुग्दबिश्य की अभव्य तस्वीर दिखाई थी अलग अलग किसमे के चपन पकार के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से आज लगाए जाने है अधित वे सूर्य तिलक होना है जिसमे चार घंटे, सत्सों मिल्ट का समय बाकी है प्रभु श्री राम की जहां पीले वस्त्र प्रभु को धारण कराए गये है राम लला की सबसे फब्व्य और डिव्य तस्वीर जी डियूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जन्मरी को हुए राम लला की प्राण प्रतिश्चा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभु के दिव्य जर्मोटसव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभु श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर Zee News लगतार राम की नगरी प्रभु श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगतार पहुचा रहा है और हम लगतार आयोध्याधाम जा रहे हैं ये बड़ी कवरेज हमारी जारी है अमारे साथ नितीश चुड़े हो हैं नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से लगने हैं दूसरी तरफ 50 कुइंटल फूलों से पूरा परिसा सुसज्जित है और तीसरी सबसे बड़ी बात कि वो 12 बजेंगे और 12 से 12 चार का वो समय होगा जब दुनिया भर की निगाहें आयोध्या धाम परोंगी इसके लावागर हम बात करें अलग-अलग सूरी मंदिर हैं देश में और 37 जैन मंदिरों में इस तरह से सूरी अभिशेक होता है लेकिन प्रभू के मस्तक पर जब सूरी की करने पड़ेंगी आज और यह सूरी अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्वुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या-क्या आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताएए भी विशेश तस्वीर है यहां पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहां पर कुछ पर एक परिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्शन कर लिया जी दर्शन हो गए बहुत संदर बच्चे को इस रूप में लाने का मकसद क्या बताना चाहते हैं राम नमी का विसेस जोहार है आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम लला के दर्शन के लिए करने के लिए बहुत अच्छा लग रहे हैं यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपे चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी ब्यवस्थित करने के लिए बेरिकेटिंग की गई है आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुखे द्वार है यहा चारी तरना से ब्यवस्था चाक्चोबंध हों हर तरफ आपको सुरक्षा कर्मी मुस्टह दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानी महिला पॉलिस की बितेळाती राम दोमी के मौके पर श्रधालूओं का हुजूम उम्ड़ा है सुबा सही बड़ी संक्यावे भक्त राम लला के दर्शन के लिए कतार में खड़े नजर आ रही है इसके साथ ही जो सर्यूस्तान है उसको लेकर भी भक्तों का हुजूम देखते ही बन रहा है तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुगधाबिशेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी बलकी देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हैं आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर्शन हो रहे हैं सारे विभी आईपी फास जो पास हैं वो कैंसिल किये गया है सुबह साड़े तीन बजे से राम भक्त बिस्बरी से इंतिजार कर रहे हैं राम नला के दर्शन के लिए कतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभू श्री राम के धाम आयोध्या से बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवाल राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए हैं और आज चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो भोग हैं वो राम लला को लगाये जाएंगे और फिलाल यह श्री राम की नगरी अयोध्या से आती हुई भव्योत्सफ की दिव्य तस्वीरे पीले वस्त्रों को धारण की हुए प्रभु श्री अरुन योगी राजपी आयोध्या के आज सिभव्य कारिक्रम में शामिल होने के लिए यहां पर पहुँच गए हैं करिस्णान आंते सुद्धोरकस्णानम सुद्धोरकस्णान आंते पनियन्यरं शामरक्वयामि सभव चिश्था श्री हम्पीर से गाष्यानम जोब्ए ख्रेटे स्रेतो ग्रेदं वस्याध्याम शे भ्यमानम नारायदं यर्मलमाधिदेवं तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान ज्राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने हैं पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिशा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शुरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जा दी है दोपहर 12 बच कर 16 मिनट तक यहाँ पर सूरे की जो किरने हैं वो प्रभूश्री राम का सूरे अत्यलक करेंगी बिल्कुल दोपहर 12 बच कर वो समय होगा जब 4 से 5 मिनट के लिए प्रभूश्री राम के मस्तक पर उनके मुकुमंडल पर जो सूरे की किरने हैं वो पढ़ेंगी और उनका जो मुकुमंडल है वो प्रकाशमान होगा साती सातो तस्वीर है बहुत खास होंगी जो देश भर की तमाम सूरे मंदिर है जो जैन मंदिर है वहाँ पर ये पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार ये तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्तान पर ये पर्व मन रहा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक प्रभुश्री राम का होना है प्रवेश कर रहे हैं और हम चाओ के ही रम सी गली लेलो रही जान संस चाओं गली गली बोला राम बोलो राम बोलो राम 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 देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेप होगा कितना इंतजार उच्छण वह तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम लाला की दर्सन करेंगे और राम लाला की दर्सन करते हुए जो 500 साल तक हम जो लोग इंतजार करते थे आज करता हूं और अंदिर मदिज्ग में प्रणाम करता हूं तरक गॉलो की साथ सज्जा आपको दिखाई मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर और आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी आयोध्या इस समय फूलों से सजी हुई है और जो भक्त है वो इस आकर्षण को अपने नजरों में बिकल लिटेश राम उचसफ की भव्य और दिव ये तस्वीरे जी नियूस प्रमुक्ता के साथ दिखा रहा है दिखाता रहेगा पीस बड़ी कवरेज के माध्यम से जानकारी तो ये भी सामने आई है कि जो जिन्नोंने प्रतिमा का निर्मान किया है अरुन योगी राज वो खुद योधिया धाम पहुँचे हैं वो भी इस पूरे कारिक्रम में खुद को शामिल करेंगे तो नजारा बहुती दिव ये भाव योगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थाएं हैं और कौन-कौन पहुँच रहे हैं इस अलौकिक दिव ये दर्शन को देखने के लिए देखें अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंतरित किया है तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं कुछ खास लोगों को भी आमंतरण यहां पर दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है या जब मस्तक को सुरी की किरिणे सपर्श करेंगी तो जो सुरिया विशेख होगा तो उस दोरान ये सभी लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे और इसके साथ ये पूरे दिन यहाँ पर विशेष्ट परकार का अनुस्थान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहाँ पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाह बनेंगे जो यहाँ आने वाले भक्त और वियाईपी हैं इसके साथ ही बात करें तो आज वियाईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख है वियाईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहाँ पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी वियाईपी यहाँ पर दर्शन नहीं होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहाँ पर रेट कार्पेट बिचाए गये थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माईक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको अनूस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिचड़ जाए तो माईक परा कर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याओ की बेवस्था की गई है पानी की बेवस्था है जेड़ सो LED स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्ष का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिसर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो जेड़ सो जो LED लगे है उन्चे बारे ने पुरा टप्राइश प्राइश के बाद जो अनुबानित भीड थी उससे कहीं जादा संख्या में लोग यहां पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देखा था भीड पहले को काबू कर पाना ये सुचारो रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खास करके महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई कुल प्रवेश द्वार बनाए गए हैं जहां से लोग भीतर इंट्री लेंगे लाइन होगी प्रभू श्री राम के दर्शन करेंगे और बाकी तीर तस्तानों में हमने देखा है कि कुछ सेकेंड के लिए आप जा करके भीतर दर्शन कीजे और फिर आगे आप लाइन में चलत तो ऐसा कुछ वक्त यहां पर निर्धारित किया गया है जब आप गर्वग्री में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी निकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरें हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रहे हैं कि भीड बहुत जादा हो गई थी और प्रशासन को कही न कहीं भीड नियंतरित करने में दिक्कत हो रहे थी तो इस बार ऐसी ब्यवस्थाए की गई है कि भीड उस तरह की अनियंतरित नहों आप आपको भीड जरूर दिखाई देगी लेकिन उस तरह की भीड नहीं दिखाई देगी जो नियंतरण को खो सके तो भीड है लेकिन और नियंतरित भीड आपको नहीं दिखाई देगी और जिस तरह से ब्यवस्थाए की गई है तो अगर आपको बात कर ले तो एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साप तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से प्रति बंदित है और इसके अलावा जब आप जायोध्या नग पर नहीं दिखाई देगा सिर्फ पैसर चलने वाले आपके पास श्री राम का उत्सव है श्री राम के धाम से सबसे बड़ी कवरें जी नियूस की जारी है क्योंकि सूर्य वंशी के सूर्य तिलक का ये भव्य देव्य मौका है लिहाज़ा इस तस्वीरे बहुत ही खास है जी नियूस पर एक्स्क्लूजिव तस्वीरे आपको इस वक दिख रहे हैं जिसमें आप न सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभू श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिनटल फूलों से पुरा परिसर भव्य नजर आ रहा है सिर्फ चार घंट सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभू श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुय अभिशे का अदवुत अलोकिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकते हैं प्रभू को पीले वस्तों के साथ और खुबसूरत फूलों के साथ सजाया गया है और तो आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभू को लगाए जाएंगे इसाथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व बन रहा है और इसी के साथ जिविता और भविता है इस पर्व की बढ़ जाती है कि आज प्रभू का सूर्य वंशी के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मातल समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीर आपके सामें पीले वस्तुधारन की हुए रामलला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ अज इससे पहले हम आपको दुबदब शे की अभव्य तस्वीर दिखाई थी अलगलग किसमे के 56 बकार के भोग प्रभू को विधिवत तरीके से आज लगाये जाने हैं अधित में सूर्य तिलक होना है जिसमें चार घंटे 700 मिनट का समय बाकी है तो ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अधिया धाम से प्रभू श्री राम की जहां पीले वस्त्र प्रभू को धारन कराए गए हैं रामलला की सबसे फप्व्य और डिव्य तस्वीरे जी डियूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जन्मरी को हुए रामलला की प् राम की नगरी प्रभू श्री राम की आयोध्या धाम से आप तक लगातार पहुचा रहा है और हम लगातार आयोधिया धाम जा रहे हैं, ये बड़ी कवरेज हमारी जारी है, हमारे साथ नितीश चुड़े हो हैं, नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से लगने हैं, दूसरी तरफ 50 कुंटल फूलों से पूरा परिसा सुसजित है, और तीसर से सूर्य अभिशेक होता है, लेकिन प्रभु के मस्तक पर जब सूर्य की करने पढ़ेंगी आज और ये सूर्य अभिशेक होगा, वो नजारा बहुत अद्वुत और दुनिया भर से जुदा होगा, क्या-क्या आप देख बारें, दिखाईए और तस्वीरों के बार में बत सुरूप में लेकर पहुचे है अपने यहाँ पर बच्चे को दर्शन कर लिया आप, जी दर्शन हो गए, बहुत सुंदर, बच्चे को इस सुरूप में लाने का मकसद क्या, क्या बताना चाहते हैं, राम नम्मी का विसस दोहार है, आम मिल्दू आई होगा, इसलिए मैंने आप इनकी माता है, आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम नम्मी के दर्शन के लिए पहुच रहा है, बक्सद क्या, इतना बड़ा तिवार है रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, और सौभाग है जो हम इस दिन आई है, दर्शन करने के लिए बहुत अच्छा राज की बात हो रही है, वो भी बच्चों में अगर होगा, तो क्या यह संस्कार से जोड़के अगर इसको देखे तो क्या, बहुत अच्छा रहेगा, अगर ऐसा हो मलब धर्म जागरित हो रहा है, तो बहुत अच्छा है, और यहाँ पर सुरक्षा के इंतिसाम में आपको दिखाना चाहूंगा, चपे-चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे, और इसके साथ ही जो कतार है, वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है, अगर तो उसको भी ब्यवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई है, आप देखे, यहाँ पर आपको यह मंदि न होने पाए, पूरी तरह से ब्यवस्था चाक्चो बंधो, हर तरफ आपको सुरक्षा कर्मी मुस्तेद दिखाई देंगे, सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है, यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है, महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तेद है कि हर कोई भी यहाँ पर दिक्कत न होने पाए, महिलाओं को, आप देखे, यहाँ पर सियार पियाप और इसके साथ ही, जो अन्य सुरक्षा बल है, वो भी यहाँ पर लगाए गए है, इसके साथ ही जो सर्यूस दान है, उसको लेकर भी भक्तों का हुजूम देखते ही बन रहा है, के पराल जो रामलला को पीले वस पहनाए गए है, पूरा मंदिर पलसर खुबसूरती के साथ सजा हुआ है, भक्तों के लिए भी खास किस्म की विवस्था यहाँ पर देखी जा रही है, तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने, यहाँ दुगधाबिशेक एक तरीके से भ कैंसिल किये गए है, सुवसारे तीन बजे से राम भक्त बिस्बरित से इंतिजार कर रहे है, राम लला के दर्शन के लिए खतार में खड़े हैं, यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभूश्री राम के धाम आयोध्या से, बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है, भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए हैं, और आज चुकि दिन बहुत खास है, मौका बहुत खास है, चपन प्रकार की जो भोग हैं, वो राम लला को लगाये जाएंगे, और फिलाल यह श्री राम की नगरी आयोध्या से आत बात करें आपर, एक तदा विधिवत पूजा हो रही है, तो वही राम लिला की प्रतिमाक्त को बनाने वाले अरुन योगी राजपी, आयोध्या के आज सिभव या कारिप्रम में शामिल होने के नहीं हाँ पर पहुँच रही हैं आया महा धरिस्टानम शमर्पयामी धरिस्टानांते सद्धोरकस्टानम शद्धोरकस्टानांते पलियांगरं शमर्पयामी तो ऑनिमेशन के जरीह आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शुरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12.16 मिनट तक यहाँ पर सूरे की जो किड़ने हैं वो प्रभूश्री राम के धाम में मौझूद है नितीश आज प्राण प्रतिशा के बाद पहले जर्मोटसव की तस्वीरे आयोध्या से जो सामने आयोध्या से दर्शकों को दिखाएं क्या तैयारी विश्रेश त्वर पे आज राम भक्तो के लिए आयोध्या में की गई है पूलों से सजा हुआ द्वार दिखा रहर हो में और भक्तों में उच्छा किस तरह का तो एक भक्त हमारे साथ है किस तरह का उच्छा बहुत अननद उच्छा बाद्जिला गा रहा है अब ही आप बोल रहे थे क्या गीत है देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेफ होगा कितना इंतजार उच्छण बहुत बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम नाला की दर्सन करेंगे और राम नाला की दर्सन करते हुए जो 500 साल तक हम जो लोग जो इंतजार करते थे आज माने नियों प्रवथान मंतरी नौरेंदर मोधीजिक में प्रणाम करता हूँ और अपना जो मुख्य मंतरी SEM है जो गया दीतना अच्छा उनको भी प्रणाम करता हूँ यह पूरी तरह से सब को प्रणाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए प्रणाम करते हैं वो इस आकरशड को अपने नजरों में कहीं न कहीं प्रणाम करते हैं तो नजारा बहुत ही दिव्य भव्योगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थाएं हैं और कौन-कौन पहुंच रहे हैं इस अलौकिक दिव्य दर्शन को देखने के दिथे एुस खास लोगों को भी आमंत्रित किया है तब तक तस्वीर भी दिखाते रहते हैं कुछ खास लोगों को भी आमंत्र्ण यहां पिसे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुन-योगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामिल हैं संतो के साथ कई बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहां पर पहुंचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सूरी की किरिणे सपर्श करेंगी तो जो सूरिया भिशेख होगा तो उस दोरान यह सभी लोग यहां पर मौझूद रहेंगे और इस है वो सब कुछ यहां पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाव बनेंगे जो यहां आने वाले भक्त और वी आईपी है इसके साथ ही बात करें तो आज वी आईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख है वी आईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम पूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको इस अनूस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिछड़ जाए तो माइक पराकर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याव की बेवस्थ के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो डेड़ सो जो लेड़ लगे में उनके पुरा तप्राइगा प्राइगा जो आनुमानित भीड थी उससे कहीं जादा संक्या में लोग यहाँ पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो प्रवेश द्वार बनाया गया और कितने कुल प्रवेश द्वार बनाये गये हैं जहां से लोग भीतर इंट्री लेंगे लाइन होगी प्रभु शिराम के दर्शन करेंगे और बाकी तीर तस्थानों में हमने देखा है कि कुछ सेकेंड के लिए आप जा करके भीतर दर्शन नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहें अंदर और दर्शन करके खुदगों स्वता बाहर आ जा रहें लेकिन तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रही है कि भीड बहुत ज्यादा हो गय थी और प्रशासन को कई न कई भेण नियंत्रित करने तो दस से ज़ादा entry point है और उन entry point पर साप तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से पति बन दे थे और इसके अलवा जब आप अयोध्या नगर में प्रव किया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहां मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा सिर्फ पैदर चलने वाले आपके पास श्री राम का उत्सव है श्री राम के धाम से सबसे बड़ी कवरे जी नियूस की जारी है क्योंकि सूर्य वंशी के सूर्य तिलक का ये चास्विंटल फूलों से पूरा परिसर भबे नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते 21 मिनट का समय बाकी है जब 12 बज़े से 12 बचकर 4 मिनट तक निरंतर 4 मिनट तक प्रभू के ललाट पर सूर्य के किरने पड़ेंगी और उनका जो ललाट है जो उनका मुकमंडल है वो पूरी को सूर्य अभिशेक कहते हैं उसी पर जी न्यूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की लगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सूर्य अभिशेक का अदबुत अलोकिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकते हैं प्रभु को पीले वस्रें के साथ और खुबसूरत फूलों के साथ सजाया गया है और अलग-अलग किस्म के भोग प्रभु श्री राम को आज इस राम नौमी के परव पर लगने जा रहे हैं बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम आयोध्या धाम से आती हुई अब देख सकते हैं तो चपन प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे इस साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व मन रहा है और इसी के साथ जिविता और भविता है इस पर्व की बढ़ जा चार घंटे 18 मिनट और यह तस्वीर आपके सामें पीले वस्तर धारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमें आपको दुब्दब शे की भव्य तस्वीर दिखाई थी अलग अलग किस्वे के चपन प्रकार के भोग प्रभु को विधिवत तरीके जियार लगाए जाने हैं अदिद्वे सूर्य तिलक होना है जिसमें चार घंटे 700 मिनट का समयवा हुए तो यह तस्वीर को हुए रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभु के दिव्य जर्मोटसव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभु श्री राम का सूर्य तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी निउस लगतार रा की नगरी प्रभु श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगतार पहुचा रहा है और हम लगतार आयोध्याधाम जा रहे हैं ये बड़ी कवरेज हमारी जारी है मारे साथ नितीश चुड़े हो हैं नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से इसके लावा अगर हम बात करें अलग-अलग सूर्य मंदिर हैं देश में और साथी साथ जैन मंदिरों में इस तरह से सूर्य अभिशेख होता आया लेकिन प्रभु के मस्तक पर जब सूर्य की करने पड़ेंगी आज और ये सूर्य अभिशेख होगा वो नजारा बहुत पारिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल शुरूप में लेकर पहुंचा है तो बाल शुरूप में लेकर पहुंचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्शन कर लिया अब जी दर्शन हो गए बहुत संदर बच्चे को इस रूप में लाने का मकसद क्या क्या बताना चाहते हैं राम नम्हीं का विसेश तोहार है हम मिल्लू आई होगा इसलिए मैंने से राम का सुरूप दिया जैसरी राम बोल रहा है आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम लाला के दर्शन के लिए पहुंच रहा मकसद क्या मैं इतना बड़ा त्युहार है हम लोगों का तो मैं बहुत अच्छा लग रहा अब सभाग है जो हम इस दिन आई यहां दर्शन करने के लिए बहुत अच्छा लग रहे अगर ऐसा हो मतलब धरम जागृत हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कह अगर तो उसको भी व्यवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई है आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यहां पर प्रवेश करेंगे राम रला के दर्शन के लिए और किनारे किनारे पर आपको यह वैरिकेटिंग दिखाई देगी यह पर वैरिकेटिंग की गई है ताकि जो भी भक्त यहां 20 से आगे बढ़ें वो कहीं भी अवेवस्थित ना होने पाए पूरी तरह से ब्योस्था चाक्चोबंध हो हर तरफ आपको सुरक्षा कर्मी मुस्तेद दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि मह मौमी के मौके पर श्रधालूओं का हुजूम उमड़ा है सुबा सही बड़ी संक्यावे भक्त रामलला के दर्शन के लिए कतार में खड़े नजर आ रही है इसके साथ ही जो सर्यूस दान है उसको लेकर भी भक्तों का हुजूम देखते ही बन रहा है जनमोचसफ के सखास म मौके पराल जरामलला को पीले वस पहनाए गए है पूरा मंदिर पलसर खुपसूरती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किस्म की विवस्था यहां पर देखी जा रही है तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुगधाबिशेक एक तरीके से भगवा राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी पल की देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर्शन हो रहें सारे विवी आईपी पास हैं वो कैंसिल किये गया है सुवह साड़े तीन बजे स राम भक्त बिस्बरित से इंतिजार कर जहे हैं राम लला के दर्शन के लिए खतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभूश्री राम के धाम आयोध्या से बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए हैं और आग चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो भोग हैं वो राम लला को लगाए जाएंगे और फिलार ये श प्सूरत जो सजावत है पूरे परिसर में की गई है दूर दराज से लोग पहुंच रहे और अकरम बात करें आपर एक तरह विधिवत पूजा हो रही है तो वही राम लिला की प्रतिमाक्त को बनाने वाले अरुन योगी राज भी आयोध्या के आज स्भव ये कारिक्रम मे शामिल होने के लिए यहां पर पहुंच रही है पूर्ग स्थानांते पलै ऐंद्यरं शामर पयामे तो एनिमेशन के जरीए आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़े हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद पूजापाच पुजारियों ने शिरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12 बचकर 16 मिनट तक यहां पर सूरे की जो किड़ने हैं वो प्रभूश्री राम का सूरे त तस्वीर है बहुत खास होंगी जो देश भर की तमाम सूरे मंदिर है जो जैन मंदिर है वहाँ पर यह पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार यह तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्थान पर यह पर्व मन रहा है और साथ आज सूर्य तिलक प्रभुश्री राम का होना है एक गीत गा रहाँ है अभी आप बोल रहे थे क्या गीत है नाम के हीरे मोती में बेच रहाऊं गलि गुली ले लोड़े कोई राम का प्यारा शुर्न चाओं गली गली बोलो राम बोलो राम बोलो राम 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 देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेफ होगा कितना इंतिजार उष्चण बहुत बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम लाला की दर्सन करेंगे और राम लाला की दर्सन करते हुए जो 500 साल तक हम जो लोग इंतिजार करते थे अज माननीयों प्रधान मंतर नौरेंदर मोदीजिक में प्रणाम करता हूँ और देश का जो अपना जो मुख्य मंतरी सेम है जो गे दी तरह से सबको प्रणाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए पहुच गये है और देखिए ये फूलों की साथ सज् और जो भक्त है वो इस आकरशड़ को अपने नजरों में कही न कहीं बखाते हुए लिटेश राम उचसफ की भव्य और दिव्य तस्वीरे जी नियूस प्रमुक्ता के साथ दिखा रहा है दिखाता रहेगा आप इस बड़ी कवरेज के माध्यम से जानकारी तो ये भी सामने आई है कि जो जिन्होंने प्रतिमा का निर्मान किया है अरुन योगी राज वो खुद योध्या धाम पहुचे हैं वो भी इस पूरे कारिक्रम में खुद को शामिल करेंगे तो नजारा बहुत ही दिव्य भाव योगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थ आई है अगर बात करें तो उसमें अरुन योगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामिल हैं संतों के साथ कई बढ़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहां पर पहुचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सूरी की किरिणे पर्ष करेंगी तो जो सूरिया विशेक होगा तो उस दोरान ये सभी लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे और इसके साथ ये पूरे दिन यहाँ पर विशेष्ट परकार का अनुस्थान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन ह वो सब कुछ यहाँ पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाब बनेंगे जो यहाँ आने वाले भक्त और वी-आई-पी हैं इसके साथ ही बात करें तो आज वी-आई-पी के दर्शन पर पूरी तरह से रोक है वी-आई-पी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को य वी दिन चड़े तो उनके पाऊ न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको अनूस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिछड़ जाए तो माइक पराकर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याव की बेवस्था की गई है पानी की कहें बायोध्या के किसी कोने से वो डेड़ सो जो लेटी लगे है उनके प्राण कृतिशा के बाद जो आनुमानित भीड थी उससे कहीं जादा संक्या में लोग यहाँ पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देखा था भीड को काबू कर पा बनाए गए हैं जहां से लोग भीतर इंट्री लेंगे लाइन होगी प्रभू श्री राम के दर्शन करेंगे और बाकी तीस अस्थानों में हमने देखा है कि कुछ सेकेंड के लिए आप जा करके भीतर दर्शन कीजे और फिर आगे आप लाइन में चलते रहिए तो ऐसा कु दिखातें जिस तरह से आप जिक्र कर रही हैं कि भीड बहुत जादा हो गई था और प्रशासन को कहीं ना कहीं भीड नियंत्रित करने में दिक्कत हो रहे थी तो इस बार ऐसी व्यवस्ताय की गई है कि भीड उस तरह की अनियंत्रित नहों आपको भीड जरूर दिखाई द और साप तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से प्रति बन देथ हैं और इसके अलावा जब आप जायोध्या नगर में प्रवेश के बाद आगे बढ़त बढ़ते रहेंगे आपके पास श्री राम का उत्सव है श्री राम के धाम से सबसे बड़ी कवरे जी नियूस की जारी है क्योंकि सूरे वंशी के सूरे तिलक का ये भव्य दिव्य मौका है लिहाज़ा ये तस्वीरे बहुत ही खास है ने कि ये जी नियूस पर प्रभु के ललाट पर सूरे की किरने पढ़ेंगी और उनका जो ललाट है जो उनका मुकमंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सूरी अभिशे कहते हैं और इसी पर जी नियूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की नगरी से लग सजाया गया है और अलग-अलग किस्म के भोग प्रभु श्री राम को आज इस राम नौमी के पर्व पर लगने जा रहे हैं बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम अयोध्या धाम से आती हुए तो आप देख सकते हैं तो चपन प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे इसाथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है पहली बार है जब स्री राम के जंगसान पर ये पर्व बन रहा है और इसी के साथ जो धिव्विता और भविता है इस पर बढ़ जाती है क्योंकि आज प्रभु का सूर्य वंशी के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मातल समय बाकी रहे गया है चार घंटे अथारा मिनट और ये तस्वीर आपके सामें पीले वस्त धारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुग दब इश्य की भव ये तस्वीर दिखाई अलग अलग किस्वे के चपन पकार के भोग प्रभू को विधिवत तरीके से आड़ लगाये जाने हैं अधित वे सूर्य तिलक होना है इसमें चार घंटे सत्सों मिनट का समय बाकी है तो ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं योद्याधाम से प्रभू श्री राम की जहांपीले वस्त्र प्रभू को धारण कराये गये हैं राम लला की सबसे फब्व्य और दिव्य तस्वीरे जी डियूज पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लल प्रभु श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगातार पहुचा रहा है। इस तरह से सूर्य अभिशेक होता है लेकिन प्रभु के मस्तक पर जब सूर्य की करने पड़ेंगी आज और यह सूर्य अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्वुत और दुनिया भर से जुदा होगा। क्या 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 आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार दर्शन कर लिया जी दर्शन हो गए बहुत संदर बच्चे को इस वरूप में लाने का मकसद क्या बताना चाहते हैं राम नम्मी का विसेश जोहार है आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को तयार करके राम लला के दर्शन के लिए मकसद क्या मकसद इतना बड़ा तिवहार है हम लोगों का तो मैं बहुत अच्छा लग रहा है अगर ऐसा हो मतलब धरम जागरित हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपे चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी विवस्थित करने के लिए बेरिकेटिंग की गई है आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुखे द्वार है यहां तरह से बेवस्था चाक्चो बंधो हर तरफ आपको सुरक्षा कर्मी मुस्तेद दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तेद है कि हर कोई भी यहां पर दिक्कत न होने पा इसके साथ ही जो सर्यूस दान है उसको लेकर भी भक्तों का हुजूम देखते ही बन रहा है जनमोचसफ के सखास मौके पर आल जो रामलला को पीले वस पहनाए गए हैं पूरा मंदिर पलसर खुबसूरती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किस्म की विवस्था यहां पर देखी जा रही है तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुखधाबिशेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी पल की देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको के लिए कतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभू श्री राम के धाम आयोध्या से बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए है और आज चुकि दिन बहुत खा कारण की हुए प्रभु श्री राम इन भव्य तस्वीरों में नजर आ रहे हैं दुगदविशेक किया जा रहा है और फूलों की खुबसूरत जो सजावत है पूरे परसर में की गई है दूर दराज से लोग पहुंच रहे और अकरम बात करने आपर एक तरह विधिवत पू प्रीचुक रहे नजर इद् starchता Χुर्ट जूर के डहर नियर द्व्यापस पूरे दी के अटेने यार। तो एनिमेशन के जरिया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किर्डे हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शिरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जा दी है दोपहर 12 बचकर 16 मिनट तक यहां पर सूरे की जो किरने हैं वो प्रभूश्री राम का सूरे अत्यलक करेंगी बिल्कुल दोपहर 12 बचकर वो समय होगा जब 4-5 मिनट के लिए प्रभूश्री राम के मस्तक पर उनके मुकमंडल पर जो सूरे की किरने हैं पड़ेंगी और उनका जो मुकमंडल है वो प्रकाशमान होगा साती साथ तो तस्वीर बहुत खास होगी देश भर की तमाम सूरे मंदिर है जो जैन मंदिर है वहाँ पर यह पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार यह तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्तान पर ये पर्व मन रहा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक प्रभु श्री राम का होना है नितीश इस वक्त आयोध्या से हवारे साथ जुड़ चुके हैं सीधे उनका रुख कर लेते हैं प्रभुश्री राम के धाम में मौजूद है नितीश आज प्रान प्रतिशा के बाद पहले जर्मोटसव की तस्वीरे आयोध्या से जो सामने आ रही हैं दर्शकों को दिखाई ये क्या तैयारी विश्रेश तोर पे आज राब भक्तों के लिए आयोध्या में की गई है पूलों से सजा हुआ द्वार दिखा रहा हूँ देखिए पीछे ये पूलों से सजा हुआ जो द्वार है इसी द्वार से जो भक्त है वो रामलला के मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं और भक्तों में उच्छा किस तरह का तो एक भक्त हमारे साथ है किस तरह का उच्छा बहु लेलोरे कोई राम का प्यारा शुरन चाओं गली गली बोलो राम बोलो राम बोलो राम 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 देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी आरा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेफ होगा कितना इंतजार उच्छण वह तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम लाला की दर्सान करेंगे और राम लाला की दर्सान करते हुए जो 500 साल तक हम जो लोग इंतजार करते थे प्रडाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रडाम करने के लिए पहुच गए है और देखिए ये फूलों की साथ सज्जा आपको दिखाई दे रही है मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर और आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी अयु किया है अरुन योगी राज वो खुद योधिया धाम पहुंचे हैं वो भी इस पूरे कारिक्रम में खुद को शामिल करेंगे तो नजारा बहुत ही दिव्य भाव योगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थाएं हैं और कौन-कौन पहुंच रहे हैं इस अल कि बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहां पर पहुंचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सूरी की किरणे सपर्श करेंगी तो जो सूरिया विशेख होगा तो उस दोरान ये सभी लोग य वी आईपी है इसके साथ ही बात करें तो आज वी आईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख है वी आईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहां पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी वी आईपी यहां पर दर्शन वी आईपी दर्शन ही होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहां पर रेट कार्पेट बिचाए गया थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको इस अनॉंस् पर्ष का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदीर परिस्थर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो डेड़ सो जो लगे हुए उनके बार हमने देखा था प्रान कृतिश्चा के बाद जो आनुमानित भीड थी उसस कहीं जादा संक्या में लोग यहां पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देखा था भीड को काबू कर पाना ये सुचारो रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस बार व और फिर आगे आप लाइन में चलते रहिए तो ऐसा कुछ वक्त यहां पर निर्धारित किया गया है जब आप गर्पग्री में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी निकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरे हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रही हैं कि भीड बहुत जादा हो ग अगर कहें तो दस से जादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साफ तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से पतिबन लेत हैं और इ पर इतर है वो आपको नो एंट्री यहां पर कह जाता है वानों कि नो वेकिल जोन यहां पर कर दिया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहां मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा बिलकुल यकिश हम लॉट्टे रहेंगे आपके पास श्री राम का उतसव है श्र प्रभु श्री राम को जो अपीले वस्रों से सजाया गया है और पचास मिन्टल फूलों से पुरा परिसर भबे नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते कीस मिनट का समय बाकी है जब बारह बज़े से बारह बचकर चार मिनट तक निरंतर चार मिनट तक प्रभु के ललाट पर मंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सूर्य अभिशेक कहते हैं और इसी पर जी न्यूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सूर्य अभिशेक का अदबुत अलोकिक नजारा होगा फ आती हुई है तो आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे इसाथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व बन रहा है और इसी के साथ जिविता और भविता है इस पर की बढ़ जाती है क्योंकि आज प्रभु का सूर्य वंश्री के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मात्र समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीर आपके सामें पीले वस्तुधारन की हुए रामलला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुगदविश्री की भव्य तस्वीर दिखाई थी अलग अलग किसमे के 56 बकार के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से आज लगाये जाने हैं अधित वे सूर्य तिलक होना है जिसमे चार घंटे 17 मिनट का समय बाकी है तो ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं योद्याधाम से प्रभु श्री राम की जहां पीले वस्त्र प्रभु को धारन कराए गये हैं राम लला की सबसे फब्व्य और दिव्य तस्वीरे जी डियूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लला क की प्राण प्रतिश्टा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभु के दिव्य जर्मोटसव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभु श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी न्यूस लगतार राम की नगरी प्रभु को विधिवत तरीके से लगने हैं दूसरी तरह पचास कुइंटल फूलों से पूरा परिसर सुसजित है और तीसरी सबसे बड़ी बात की वो बारा बजेंगे और बारा से बारा चार का वो समय होगा जब दुनिया भर की निगाहें आयोधिया धाम परोंगी इसके इसके बारा बहुत अदभुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या-कया आप देक बारें दिखाईे और तस्वीरों के बार में बताये भी विशेश तस्वीर है यहां पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहां पर कुछ एक परिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्शन कर लि आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम लला के दर्शन के लिए पहुंच रहा मक्सद यह इतना बड़ा त्युहार है यहां पर सुरक्षा के इंतिसाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी ब्यवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई है आप देखे यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यहैंपर प्रवेश करेंगे रामरिला के दर्शन के लिए और किनारे किनारे पर आपको यह वेरिकेटिंग दिखाई देगी, यह देखें यहाँ पर वेरिकेटिंग की गई है, ताकि जो भी भक्त यहाँ 20 से आगे बढ़ें, वो कहीं भी अवेवस्थित न होने पाए, पूरी तरह से बेवस्था चाक्चोबंध हो, हर तरफ आपको और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षाबल है, वो भी यहाँ पर लगाए गए हैं। तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहाँ दुगधाबिशेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है, और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी बलकी देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है, यह तस्वीरे हैं आपको दिखा रहे हैं, 19 घंटे त राम आयोध्या से जो सजावत है, पूरे परिसर में की गई है, दूर दराज से लोग पहुंच रहे हैं और अकरम बात करें आपर, एक तरह विधिवत पूजा हो रही है, तो वही राम निला की प्रतिमाक्त को बनाने वाले अरुन योगी राजपी, आयोध्या के आज सिभव ये कारिक्रम मे शामिल होने के लिए यहाँ पर पहुंच रहे हैं. जाहरर ऑ्प जामिल हे लिए का आज सब्सद्रा स्व में आतके आज स माझे और से लिए वर्कल भावंच रहे हैं. तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान ज्राम का सूरे तिलक होना है ये तस्मीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिशा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शुरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जा दी है दोपहर 12 बच कर 16 मिनट तक यहाँ पर सूरे की जो किड़ने हैं वो प्रभूश्री राम का सूर्य तिलक करेंगी जो देश भर की तमाम सूरे मंदिर हैं जो जैन मंदिर हैं वहाँ पर यह पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार यह तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्तान पर यह पर्वमन रहा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक दर्शकों को दिखाईए क्या तैयारी विशेश तोर पे आज राब भक्तों के लिए आयोध्या में की गई है देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी बारा बज़े के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेव होगा कितना इंतजार वो शड़ बहुत वो तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम नाला की दर्सान करेंगे और राम नाला की दर्सान करते हुए जो पांसो साल तक हम जो लोग इंतजार करते थे आज माने नियों प्रभवान श्री राम को प्रड़ाम करने के लिए पहुँच गए हैं और देखे ये फूलो की साथ सज्जा आपको दिखाई दे रही है मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर और आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी आयोध्या इस समय पूलों से सज्जी हुई है और जो भक्त है वो इस आकर्षण को अपने नजरों में कहीं न कहीं पर खाते हैं राम उचसव की भव्य और दिव्य तस्वीरे जीनियूस प्रमुक्ता के साथ दिखा रहा है दिखाता रहेगा अपी इस बड़ी कवरेज के माध्य हम से जानकारी तो ये भी सामने आई है कि जो जिन्होंने प्रतिमा का निर्मान किया है अरुन योगी राज वो खुद योध्या धाम पहुंचे हैं वो भी इस पूरे कारिक्रम में खुद को शामिल करेंगे तो नजारा बहुती दिव्य भव योगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थाएं हैं और कौन-कौन पहुंच रहे हैं इस अलौकिक दिव ये दर्शन को देखने के लिए देखें अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं कुछ खास लोगों को भी आमंत्रन यहां पसे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुणयोगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामिल है संतों के साथ कई बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहां पर पहुँचेंगे रामलला के दर्शन करने के तो जो सुरिया विशेख होगा तो उस दोरान यह सभी लोग यहां पर मौजूद रहेंगे और इसके साथ यह पूरे दिन यहां पर विशेष्ट परकार का अनुस्थान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहां पर जारी रहेगा तो उ दर्शन वी आईपी दर्शन नहीं होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहां पर रेट कार्पेट बिछाए गये थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया प हुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिस्थर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो डेड़ सो जो एलेटी लगे हैं उनके पुरा तक प्रतिश्चा के बाद जो आनुबानित भीड थी उससे कहीं जादा संक्या में लोग यहा करके महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई अलग प्रवेश द्वार बनाया गया और कितने कुल प्रवेश द्वार बनाये गये हैं जहां से लोग भीतर इंट्री लेंगे लाइन होगी प्रभु शिराम के दर्शन करेंगे और ब जो भीभक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गुश्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रही है कि भीड बहुत जादा हो गई थी और प्रशासन को कही न कहीं भीड नियंत्रित करने में हैं तो दस से जादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साप तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से पतिबन देथ हैं और इसके अ बाहन मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा सिर्फ पैदर चलने वाले आपके पास श्री राम का उत्सव है श्री राम के धाम से सबसे बड़ी कवरें जी नियूस की जारी है क्योंकि सूरे वंशी के सूरे तिलक का ये भव्य देव्य मौका है लिहाजा इस तस्वी तस्वीर है आपको इस वक्त दिख रहे हैं जिसमें आप न सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभू श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिंटर फूलों से पुरा परिसर भव नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते कीस मिनट का समय बाकी है जब बार बजे से बारा बच कर चार मिनट तक निरंटर चार मिनट तक प्रभू के ललाट पर सूर्य की किरने पड़ेंगी और उनका जो ललाट है जो उनका मुकमंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सूर्य अभिशे कहते हैं और इसी पर जीनियूस की सबसे उप्सूरत फूलों के साथ सजाया गया है और अलग-अलग किस्म के भोग प्रभु श्री राम को आज इस राम नौमी के पर्व पर लगने जा रहे हैं बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम आयोध्या धाम से आती हुई तो आप वेख सकते हैं तो चपन प्रकार की भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे इस साथ ही मंदिर निर्मार के बाद यह पहला मौका है यह पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर यह पर्व मन रहा है और इसी के साथ जिव्विता और भविता है इस पर्व की बढ़ जाती है क्योंकि आज प्रभु का सूर्य वंशी के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मात्र समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और यह तस्वीर है आपके सामें पीले वसुधारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुबदब इशे की अभव यह तस्वीर दिखाई थी अलग अलग किस्वे के चपन प्रकार के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से आज लगाए जाने है अधित वे सूर्य तिलक होना है इसमें चार घंटे 70 मिनट का समय बाकी है तो यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं योधिया धाम से प्रभु श्री राम की जहां पीले वस्त्र प्रभु को धारन कराए गए हैं राम लला की सबसे फप्व्य और डिव्य तस्वीरे जी डियूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लला क प्राण प्रतिष्ठा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभु के दिव्य जर्मोत्सव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभु श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी निउस लगतार राम की नगरी प्रभु श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगतार पहुचा रहा है और हम लगतार आयोध्याधाम जा रहे हैं ये बड़ी कवरेज हमारी जारी है मारे साथ नितीश चुड़े होएं नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से लगने हैं दूसरी तर अलग अलग सूरी मंदिर हैं देश में और साथी साथ जैन मंदिरों में इस तरह से सूरी अभिशेक होता है लेकिन प्रभु के मस्तक पर जब सूरी की करने पड़ेंगी आज और ये सूरी अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्वुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या क्या आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताएए भी विशेश तस्वीर है यहां पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहां पर कुछ एक परिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुँचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुँचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्श बोल रहा है आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को तयार करके राम लाला के दर्शन के लिए बहुत अच्छा लग रहा है अगर ऐसा हो मतलब धर्म जागरित हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपे चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी व्यवस्थित करने के लिए बेरिकेटिंग की गई है आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यह पुरी तरह से बेवस्था चाक्चोबंध हो हर तरफ आपको सुरक्षा कर्मी मुस्तेद दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तेद है कि हर कोई भी यहां पर दिक्कत न रामलला के दर्शन के लिए कतार में खड़े नजर आ रही है इसके साथ ही जो सर्यूस दान है उसको लेकर भी भक्तों का हुजूम देखते ही बन रहा है जनमोचसफ के सखास मौके पर आलज रामलला को पीले वस पहनाए गए है पूरा मंदिर पलसर खुपसूरती के साथ स की देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर्शन हो रहे हैं सारे विभी आईपी पल जो पास हैं वो कैंसिल किये गया है सुबह साड़े तीन बज़े से राम भक्त बिससबरि से इंतिजार कर रहे हैं र चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो भोग है वो राम लला को लगाये जाएंगे और फिलाल ये श्यांदार तस्वीरे सी थे श्री राम की नगरी आयोधिया से आती हुई भव्योत्सव की दिव्य तस्वीरे पीले वस्त्रों को धारन की हु और ये तो वही रामिया की प्रतिमाग को बनाने वाले अरुन योगी राजपी आयोध्या के आज सिभव्य कारिक्रम में शामिल होने के नहीं यहां पर पहुंच गई है भंधिर्ड शोन्ट की नहीं संत्राइ थार्य सक गई भंधिर्ण प्रम्न को धानम पैर्द मों अनों जए नहीं खेनि आपर नों तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान ड्राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने हैं पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री जाम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवत, पूजापाच, पुजारियों ने शुरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जारी हैं दोपहर 12 बचकर 16 मिनट तक यहां पर सूरे की जो किड़ने हैं वो प्रभूश्री राम का सूर्य तिलक करेंगी बिल्कुल दोप पीरे बहुत खास होंगी जो देश भर की तमाम सूरे मंदिर हैं जो जैन मंदिर हैं वहाँ पर यह पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार यह तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्थान पर यह पर्व मन रहा है और साहती सा आयोध्या से हबारे साथ जुर चुके हैं सीधे उनका रुख कर लेते हैं प्रभुश्री राम के धाम में मौझूद है नितीश आज प्रान प्रतिशा के बाद पहले जर्मोटसव की तस्वीरे आयोध्या से जो सामने आ रही हैं दर्शकों को दिखाई है क्या तैयारी विश राम नाम के ही रहे मोती मैं बेच रहूं गली-गली ले लोरे कोई राम का प्यारा शुरन चाहओं गली-गली बोलो राम देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेप होगा कितना इंतजार वो श्ण प्रदेश का जो अपना जो मुख्यमंत्री एसी है मैं जोग्यादी तनात्यूं को भी प्रणाम करता हूं पूरी तरह से सब चक को प्रणाम करते हुए ब्कवान शुरी राम को प्रणाम करने के लिए पहुंच गया है और देखी ये फूलों की सास्जा आपको दिखाई दे रही है मंदिर परिस्तर हो या फिर मुख्यद्वार हो ततारू हर और आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी, पूरी आयोध्या इस समय फूलों से सजी हुई है, और जो भक्त है, वो इस आकर्षण को अपने नजरों में कहीं न कहीं पेखाते हैं। कौन-कौन पहुंच रहे हैं इस अलौकिक दिव्य दर्शन को देखने के लिए। करेंगी, तो जो सुरिया विशेख होगा, तो उस दोरान यह सभी लोग यहां पर मौझूद रहेंगे। और इसके साथ यह पूरे दिन यहां पर विशेष्ट परकार का अनुस्थान और इसके साथ अगर बात करें, तो जो पूजा अर्चन है, वो सब कुछ यहां पर जार रहा है, और यह कह दिया गया है कि कोई भी वी आईपी यहां पर दर्शन, वी आईपी दर्शन नहीं होगा, ब्यवस्थाओं की बात कर लें, तो भक्तों के आगमन को देखते हुए, यहां पर रेट कार्पेट बिचाए गया थे, ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन है, जेड़ सो LED स्क्रीन लगाई गई है, पूरे आयोध्या नगर में, जब सूर्य स्पर्श का जो विशेश मुहुर्थ है, जब वो हो रहा हो, तो जो अगर मंदिर परिस्थर के भीतर नहीं जा सका, वो कहीं न कहीं, बायोध्या के किसी कोने से, वो जेड़ सो जो LED लगी थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए, तो क्या इस बार विवस्था की गई है, और खास करके महिलाओं वच्चों के लिए, क्या कोई अलग से, लाइन दश्रन करने के लिए, कोई अलग प्रवेश द्वार बनाया गया है, जहां से लोग भीतर इंट्री ल फिरी कलना होगा। और जिस तरह से ब्यवस्थाई की गई है तो अगर आपको बात कर ले तो एंट्री पॉइंट अगर कहें तो दस से जादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साफ तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर दर आने में पूरी तरह से प्तिबंदित है और इसके अलावा जब आप जायोध्या नगर में प्रवेश के बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के साथ ही आपको एक जो रता चोक के बाद का शेत्र है वो आपको नो एंट्री यहां पर कहा जाता है वानों की नो व देख रहे हैं जिसमें आप न सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभु श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिल्टल फूलों से पुरा परिसर भवे नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते 21 मिनट का समय बाकी है जब 12 बजए से 12 बचकर 4 मिनट तक नि तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सुर्य अभिशेक कहते हैं और इसी पर जी नियूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुर्य अभिशेक का अदबुत अलोकिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकत अधिरे श्री राम के धाम अयोध्याधाम से आती हुई है तो आप देख सकते हैं तो चपन प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है पहली बार है जब श्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व बन रहा है और इसी के साथ जिविता और भविता है इस पर्व की बढ़ जाती है क्योंकि आज प्रभु का सूर्य वंशी के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मात्र समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीर है आपके सामें पीले वसुधारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुब्दबिशे की अभव ये तस्वीर दिखाई थी अलग अलग किसम के चपन प्रकार के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से आज लगाए जाने है अधित में सूर्य तिलक होना है इसमें चार गंते सत्वे मिल्ट का समय बाकी है तो ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं योधिया धाम से प्रभु श्री राम की जहापीले वस्त्र प्रभु को धारन कराए गये हैं राम लला की सबसे फब्व्य और दिव्य तस्वीरे जी डियूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जन्मरी को हुए राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद बुद्वार को पहली राम नौमी पर प्रभु के दिव्य जर्मोटसव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभु श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से लगने हैं दूसरी तरफ 50 कुंटल फूलों से पूरा परिसर सुसजित है और तीसरी सबसे बड़ी बात कि वो 12 बजेंगे और 12 से 12 चार का वो समय होगा जब दुनिया भर की निगाहें आयोधिया धाम परोंगी इ जारा बहुत अधवुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या कि आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताएए भी विशेश तस्वीर है विशेश तस्वीर है यहाँ पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहाँ पर कुछ एक परिवार है और जो यहाँ पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुँचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुँचे है अपने यह आगे ये भी संदेश की जिस तरह से राम नाम का संदेश राम राज की बात हो रही है यहां पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी व्यवस्थित करने के लिए वेरिकेटिंग की गई आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यहां पर जब आप प्रवेश करेंगे राम्रला के दर्शन के लिए और किनारे किनारे पर आपको यह वेरिकेटिंग दिखाई देगी यहां पर वेरिकेटिंग की गई है ताकि जो भी भक्त यहां 20 से आगे बढ़ें वो कहीं भी अवेवस्थित न होने पाए पूरी तरह स होने पाए महिलाओं को आप देखें यहां पर सियार्पिय अप और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षाबल है वो भी यहां पर लगाए गए हैं इसके साथ ही जो सर्यूस दान है उसको लेकर भी भक्तों का हुजूम देखते ही बन रहा है जन्मोजसफ के सखास मौके पर आलज रामलला को पीले वस पहनाए गए हैं पूरा मंदिर पलसर खुपसूर्ती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किसम की विवस्था यहां पर देखी जा रही है तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुखधाबिशेक एक तरीके से भगवान ड्राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी बलकि देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको के लिए कतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभू श्री राम के धाम आयोध्या से बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए है और आज चुकि दिन बहुत खा कारण की हुए प्रभू श्री राम इन भव या तस्वीरों में नजर आ रहे हैं दुगदविशेक किया जा रहा है और फूलों की खुबसूरत जो सजावत है पूरे परसर में की गई है दूर दराज से लोग पहुंचे और अकरम बात करने आपर एक तरह विधिवत पूज अर्णके शब्रभां दद्ध्यानी तंवयादेवस्टानारतं प्षिक्रियताम। गवधिये प्रणापन नायन अमㅋㅋㅋㅋ तरिस्टानम् समर्पयामी तरिस्टानांते सुद्धोरकस्टानांते पनियन्यरं समर्पयामी तो आनिमेशन के जरी आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोसो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले अयोध्या में मंत्रो चारण के साथ विदिवद पूजापाच पुजारियों ने शिरू किया भक्तों की भारी भीड अयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12 बचकर 16 मिनट तक यहाँ पर सूरे की जो किड़ने हैं वो प्रभूश्री राम का सूरे तिलक करेंगी बिल्कुल दोपहर 12 बचे का वो समय होगा जब 4-5 मिनट के लिए प्रभूश्री राम के मस्तक पर उनके मुकुमंडल पर जो सूरे की किरने हैं वो पढ़ेंगी और उनका जो मुकुमंडल है वो प्रकाश्मान होगा साथी साथ वो तस्वीर है बहुत खास ह और साथी साथ आज सूर्य तिलक प्रभूश्री राम का होना है नितीश इस वक्त आयोध्या से हवारे साथ जुर चुके हैं सीधे उनका रुख कर लेते हैं प्रभूश्री राम के धाम में मौझूद है नितीश आज प्रान प्रतिशा के बाद पहले जर्मोदसव की जा हुआ जो द्वार है इसी द्वार से जो भक्त है वो रामलला के मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं और भक्तों में उच्छा किस तरह का तो एक भक्त हमारे साथ है उडिस तरह का उच्छा बहुत आनंद उच्छा वाद जलागरा एक गीत गा रहा है अभी आप बोल रहे देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी 12 बजे के बाद वो सुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेप होगा कितना इंतजार उच्छण का बहुत वो तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम नाला की दर्सन करेंगे और राम नाला की दर्सन करते हुए जो पांसो साल तक हम जो लोग जो इंतजार करते थे आज माने नियों प्रभवान श्री राम करने के लिए पहुच गया है और देखिए ये पूलों की दे रही है मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर और आपको ये पूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी आयोध्या इस समय पूलों से सजी हुई है और जो भक्त है वो इस आकर्षण को अपने नजरों में कहीं न कहीं पर खाते हुए बिल्कुल लिटेश दिव्य भावयोगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थाएं हैं और कौन-कौन पहुँच रहे हैं इस अलौकिक दिव्य दर्शन को देखने के लिए देखें अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित यहां पसे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुन योगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामिल है संतों के साथ कई बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहाँ पर पहुँचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सूरी की किरिने पर्श करेंगी तो जो सुरिया विशेख होगा तो उस दोरान ये सभी लोग यहाँ पर मौझूद रहेंगे और इसके साथ ये पूरे दिन यहाँ पर विशेष्ट परकार का अनुष्ठान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहाँ पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाह बनेंगे जो यहाँ आने वाले भक्त और वियाईपी है इसके साथ ही बात करें तो आज वियाईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख है वियाईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहाँ पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी वियाईपी यहाँ पर दर्शन वियाईपी दर्शन नहीं होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहां पर रेट कार्पेट बिछाए गया थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाऊ न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको इसे अनौसमेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिछड़ जाए तो माइक पराकर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याव की बेवस्था की गई है पानी की बेवस्था है जेड़ सो LED स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्ष का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रह जानित भीड थी उससे कही जादा संक्या में लोग यहां पर पहुंचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देखा था भीड को काबू कर पाना ये सुचारो रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के गया है और खासकर के महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई अलग प्रवेश द्वार बनाया गया और कितने कुल प्रवेश द्वार बनाये तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी निकलना होगा। आपको नहीं दिखाई देगी और जिस तरह से बेवस्थाई की गई है तो अगर आपको बात कर ले तो एंट्री पॉइंट अगर कहें तो दस से जादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साफ तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से प्रतिबंदित है और इसके अलावा जब आप जायोध्या नगर में प्रवेश के बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के साथ ही आपको एक जो रता चोक के बाद का शे प्रभु श्री राम के धाम से सबसे बड़ी कवरें जी नियूस की जारी है क्योंकि सूर्य वन्षी के सूर्य तिलक का ये भव्य दिव्य मौका है लिहाजा इस तस्वीरे बहुत ही खास देखिये जी नियूस पर एक्स्क्यूजिव तस्वीरे आपको इस वक दिख रहे है जिसमें आप ना सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभु श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिन्टल फूलों से पुरा परिसर भव नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते कीस मिनट का समय बाकी है जब बारहा बज़े से बारहा बचकर चार मिनट त अवरेज सीधे प्रभु श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुय अभिशे का अद्वुत अलोकिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकते हैं प्रभु को पीले वस्तों के साथ और खुबसूरत फूलों के साथ सजाया गया है और अलग-अलग किस्म के भोग प्रभु श्री राम को आज इस राम नौमी के पर्व पर लगने जा रहे हैं बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम अयोध्या धाम से आती हुई आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व बन रहा है और इसी के साथ जो दिविता और भविता है इस पर्व की बढ़ जाती है क्योंकि आज प्रभु का सूरिवंशी के सूरि तिलक में चार घंटे के आसपास का मात समय बाकी रहे गया है चार घंटे अथारा मिनट और ये तस्वीर आपके सामें पीले वस्त्र धारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुबदब इशे की अभव ये तस्वीर दिखाई थी अलग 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 राम लला की सबसे भव्य और दिव्य तस्वीर जी न्यूज पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लला की प्राण प्रतिश्टा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभू के दिव्य जर्मोत्सव की तैयारियां और अब महस कुछ जिसके बाद प्रभू श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी न्यूज लगतार राम की नगरी प्रभू श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगतार पहुचा रहा है और हम लगतार आयोध्याधाम जा रहे हैं ये बड़ी कवरेज हमारी जारी है नितीश चुड़े होएं नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभू को विधिवत तरीके से लगने हैं दूसरी तरफ 50 कुइंटल फूलों से पूरा परिसर सुसजित है और तीसरी सबसे बात की वो बारा बजेंगे और बारा से बारा चार का वो समय होगा जब दुनिया भर की निगाहें आयोध्या धाम परोंगी इसके लावार करें अलग-अलग सूरी मंदिर हैं देश में और साथी साथ जैन मंदिरों में इस तरह से सूरी अभिशेक होता है लेकिन प्रभू विशेश तस्वीर है यहां पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहां पर कुछ एक परिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुंचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुंचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्शन क बच्चे को इस रूप में लाने का मकसद क्या बताना चाहते हैं राम नम्मी का विसेस जोहर है आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को तयार करके राम लाला के दर्शन के लिए सब्सक्राइब करने के लिए बहुत अच्छा रहेगा अगर ऐसा हो मतलब धर्म जागरित हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहाँ पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपे चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी ब्यवस्थित करने के लिए बेरिकेटिंग की गई है आप देखें यहाँ पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है य पूरी तरह से ब्यवस्था चाक्चो बंदो हर तरफ आपको सुरक्षा कर्मी मुस्तेद दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तेद है कि हर कोई भी यहाँ पर दिक्कत होने पाए महिलाओं को आप देखें यहाँ पर सियार पिय पॉर इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षा बल है वो भी यहाँ पर लगाए गए हैं इसके साथ ही जो सर्यूस दान है उसको लेकर भी भक्तों का हुजूम देखते ही बन रहा है जन्मोचसफ के सखास मौके पर आर्ज रामलला को पीले वस पहनाए गए हैं पूरा मंदिर पलसर खुपसूरती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किसम की विवस्था यहां पर देखी जा रही है तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुखधाबिशेक एक तरीके से भगवान राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आ योध्या नगरी पल की देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको दिख पारे हैं 19 घंटे तक दर्शन हो रहे सारे विद्वी आईपी पल जो पास हैं वो कैंसिल किये गया है सुबह साड़े तीन दजे से राम भक्त बिस्बरे से इंतिजार कर रहे हैं राम लला के दर्शन के लिए कतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्र राम लला को लगाए जाएंगे और फिलाल यह शांदार तस्वीरे सी दे श्री राम के नगरी आयोध्या से आती हुई भवयोत्सव की दिव्य तस्वीरे पीले वस्त्रों को धारन की हुए प्रभु श्री राम इन भवय तस्वीरों में नजर आ रहे हैं दुबदब शेक क दिया जा रहा है और फूलों की खुबसूरत जो सजावत है पूरे परिसर में की गई है दूर दराज से लोग पहुंचे और अकरम बात करें आपर एक तरह विधिवत पूजा हो रही है तो वही राम लिला की प्रतिमाक्त को बनाने वाले अरुन योगी राजपी आयोध्य कि आज सुभव्य कारिक्रम में शामिल होने के नहीं हाँ पर पहुंच गई है सुद्धा कस्ओन, सुद्धा कस्थन आْंठे,प़ियांन यले व्ग्रूप्या में स्थिवियां स्थिपर्यांि स्थिव पुद्धा आप नियर्मलमाधि देव rear rhetoric प्ःतिव प्थित्यां altura, प्षित्यज चैम् ahora android तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान ड्राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने हैं पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिशा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले अयोध्या में मंत्रो चारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शिरू किया भक्तों की भारी भीड अयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12 बच कर 16 मिनट तक यहाँ पर सूरी की जो किरने हैं वो प्रभूश्री राम का सूर्य अतिलक करेंगी बिलकुल दोपहर 12 बच का वो समय होगा जब 4-5 मिनट के लिए प्रभूश्री राम के मस्तक पर उनके मुकमंदल पर जो सूरी की किरने हैं पढ़ेंगी और उनका जो मुकमंडल है फ्रकाशमान होगा, साथि साथ तसवीर बहुत खास होंगी, जो देश भर की तमाम सूर्य मंदिर है, जो जमेंच मंदिर है, वहाँपर ये पूरा जो मेकानिस्जम होता है, लेकिन इस बार ये तसवीर बहुत खासे क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्थान पर ये पर्व मन रहा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक प्रभु श्री राम का होना है। पीछे ये फुलों से सजा हुआ जो द्वार है इसी द्वार से जो भक्त है वो राम लला के मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं और भक्तों में उच्छा किस तरह का तो एक भक्त हमारे साथ है। देश में राम लॉमी की दूम है लेकिन आयोध्या भग्वान श्री राम की जन्म भूमी थी। बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेफ होगा। प्रणाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए पहुंच गया है। और देखें ये फूलों की साथ सज्जा आपको दिखाई दे रही है। मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर और आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी। पूरी आयोध्या इस समय पूलों से सजी हुई है और जो भक्त है वो इस आकर्षण को अपने नजरों में कहीं न कहीं बेखाते हैं। दिव ये दर्शन को देखने के लिए। तो उस दोरान ये सभी लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे। और इसके साथ ये पूरे दिन यहाँ पर विशेष्ट परकार का अनुष्ठान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहाँ पर जारी रहेगा। तो उन सारी चीजों के गवा बनेंगे जो यहाँ आने वाले भक्त और विएपी हैं। इसके साथ ही बात करें तो आज विएपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख हैं। विएपी दर्शन नहीं हो रहा है। हर आम भक्त को यहाँ पर दर्शन दिया जा रहा है। और यह कह दिया गया है कि कोई भी विएपी यहाँ पर दर्शन विएपी दर्शन नहीं होगा। ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहाँ पर रेट कार्पेट बिचाए गये थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलावा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको अनूस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिचड़ जाए तो माइक पराकर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याओ की बेवस्था की गई है पानी की बेवस्था है जेड़ सो LED स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्ष का जो विशेश मुह जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिस्था के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो डेड़ सो जो LED लगे है उनके बार प्राण कृतिश्चा के बाद जो आनुमानित भीड थी उससे कहीं जादा संक्या में लोग यहाँ पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देखा था भीड को काबू कर पाना ये सुचारो रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खास करके महिलाओं बच्च के लिए आप जा करके भीतर दर्शन कीजिए और फिर आगे आप लाइन में चलते रहिए तो ऐसा कुछ वक्त यहाँ पर निर्धारित किया गया है जब आप गर्बगरी में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी निकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरे हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रही है कि भीड बहुत जादा हो जेकिन अनियंत्रित भेड आपको नहीं दिखाई देगी और जिस तरह से बेवस्थाय की गई है तो अगर आपको बात कर ले तो ऐंट्री पॉइंट अगर कहें तो दस से जादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर सापत और पर कह दिया गया है कि जो भ रता चोक के बाद का शेत्र है वो आपको नो एंट्री यहाँ पर कहा जाता है वानों कि नो वेकिल जोन यहाँ पर कर दिया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहान मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा सिर्फ पैदर चलने वाले आपके दिखाई है बारा बचकर चार मिनट तक निरंतर चार मिनट तक प्रभु के ललाट पर सूर्य की किरिने पड़ेंगी और उनका जो ललाट है जो उनका मुकमंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सुर्य अभी शेक कहते हैं और इसी पर जी नियूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की लगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुर्य अभी शेक का अधवुत अलौकिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकते हैं प्रभु को पीले वस्रों के साथ और खुबसूरत फूलों के साथ सजाया गया है और अलग-अलग किस्म के भोग प्रभु श्री राम को आज इस राम नौमी के पर पर लगने जा रहे है बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम अयोध्या धाम से आती हुई है तो आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है पहली बार है जब श्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व मन रहा है और इसी के साथ जो दिव्यता और भविता है इस पर की बढ़ जाती है कि आज प्रभु का सूर्य वंशी के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मात्र समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीरे आपके सामें पीले वसुधारन की हुए रा जाने है अधित वे सूर्य तिलक होना है जिसमे चार घंटे 700 मिनट का समय बाकी है तो ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं आयोध्या धाम से प्रभु श्री राम की जहां पीले वस्त्र प्रभु को धारन कराए गये हैं राम लला की सबसे भव्य और डिव्य तस्वीरे जी न्यूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लला की प्राण प्रतिश्टा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभु के दिव्य जर्मोटसव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभु श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी न्यूस लगतार राम की नगरी प्रभु श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगतार पहुचा रहा है अलग-अलग सूरी मंदिर हैं देश में और साथी साथ जैन मंदिरों में इस तरह से सूरी अभिशेक होता आया लेकिन प्रभु के मस्तक पर जब सूरी की करने पड़ेंगी आज और यह सूरी अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्भुत और दुनिया भर से जुदा हो क्या क्या आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताएए भी विशेश तस्वीर है यहां पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहां पर कुछ एक परिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुंचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुंचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्शन कर लिया आप जी दर्शन हो गए बहुत संदर बच्चे को इस सुरूप में लाने का मकसद क्या बताना चाहते हैं राम नम्यमी का विसेश तोहार है आम में लुदू आई होगा इसलिए मैंने को त्यार करके रामलला के दर्शन के लिए पहुंच रहा है मक्सद क्या मैं इतना बड़ा तिवहार है हम लोगों का तो मैं बहुत अच्छा लग रहा है अगर ऐसा हो मलब धरम जागृत हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम मैं आपको दिखाना चाहूंगा चप्पे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी ब्यवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई है आप देखे यहां पर आपको य सुरक्षा कर्मी मुस्ताइद दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्ताइद है कि हर्थ कोई भी यहां पर दिक्कत न होने पाए महिलाओं को आप देखे यहां पर सी आर और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षा बल है वो भी यहां पर लगाए गए हैं तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुगधाबिशेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी पल की देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर् तो बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए है और आज चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो भोग है वो राम लला को लगाए जाएंगे और फिलार यह नगरी आयोध्या से आती हुई भव्योत्सफ की दिव्य तस्वीरे पीले वस्त्रों को धारन की हुए प्रभु श्री राम इन भव्य तस्वीरों में नजर आ रहे हैं दुगदविशेक किया जा रहा है और फूलों की खुबसूरत जो सजावत है पूरे परसर में की गई ह दूर दराज से लोग पहुँचे और अगरम बात करें आपर एक तरह विधिवत पूजा हो रही है तो वहीं रामिला की प्रतिमाक को बनाने वाले अरुन योगी राजपी आयोध्या के आज सभव्य कारिक्रम में शामिल होने के लिए यहां पर पहुँच गई है श्री नाम चंड्रायन महा तरस्तानम शमर्पयामी तरस्तानांते सुद्धोरकस्तानांते पलियांगरं शमर्पयामी तो आनिमेशन के जरी आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल चप किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शुरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12 बचे कर 16 मिनट तक यहाँ पर सूरे की जो किरने हैं वो प्रभूश्री राम का सूरे अतिलक करेंगी बिल्कुल दोपहर 12 बचे का वो समय होगा जब 4 से 5 मिनट के लिए प्रभूश्री राम के मस्तक पर उनके मुकमंडल पर जो सूरे की किरने हैं वो पढ़ेंगी और उनका जो मुकमंडल है वो प्रकाश्मान होगा साथी साथ वो तस्वीर है बहुत खास होगी जो देश भर की तमाम सूरे मंदिर है जो जैन मंदिर है वहाँ पर ये पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार ये तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्तान पर ये पर्वमन रहा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक श्री राम के धाम में मौझूद है नितीश आज प्राण प्रतिशा के बाद पहले जर्मोटसव की तस्वीरे आयोध्या से जो सामने आ रही है दर्शकों को दिखाईए क्या तैयारी विश्रेश तोर पे आज राम भक्तों के लिए आयोध्या में की गई है फूलों से सजा हुआ द्वार दिखा रहा हूँ देखे पीछे ये फूलों से सजा हुआ जो द्वार है इसी द्वार से जो भक्त है वो राम लला के मंदिर में प्रवेश कर रहे है और भक्तों में उच्छा किस तरे का उच्छा तो एक भक्त हमारे साथ है किस तरे का उच् देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेफ होगा अज प्रणाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए पहुच गये है और देखे ये पूलों की साथ सज्जा आपको दिखाई दे रही है मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर ओर आपको ये पूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी आयोध्या इस समय पूलों से सजी हुई है और जो भक्त है वो इस आकरशड को अपने नजरों में कहीं न कहीं बखाते हैं लितेश राम उचसफ की भव्य और देव्य तस्वीरे जीनियूस प्रमुक्ता के साथ दिखा रहे हैं दिखाता रहेगा आपी इस बड़ी कवरेज के माध्यम से जानकारी तो ये भी सामने आई है कि जो जिन्होंने प्रतिमा का निर्मान किया है अरुन योगी राज वो खुद योध्या धाम पहुचे हैं वो भी इस पूरे कारिक्रम में खुद को शामिल करेंगे तो नजारा बहुत ही दिव्य भाव्योगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थाएं हैं और कौन-कौन पहुँच रहे हैं इस अलौकिक दिव्य दर्शन को देखने के लिए देखें अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं कुछ खास लोगों को भी आमंत्रन यहां पूसे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुणयोगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामिल है संतों के साथ कई बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहां पर पहुँचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सूरी की किर्णे सपर्श करेंगी तो जो सुरिया विशेक होगा तो उस दोरान ये सभी लोग यहां पर मौझूद रहेंगे और इसके साथ ये पूरे दिन यहां पर विशेष्ट परकार का अनुष्ठान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहां पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवा बनेंगे जो यहां आने वाले भक्त और वियाईपी हैं इसके साथ ये बात करें तो आज वियाईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख है वियाईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहां पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी वी आईपी यहां पर दर्शन नहीं होगा ब्यवस्ताओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहां पर रेट कार्पेट बिछाए गये थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको अनूस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिछड़ जाए तो माइक परा कर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याव की बेवस्ता की गई है पानी की बेवस्ता है जब सूर्य स्पर्ष का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिस्तर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो जगाए जगा नितीश पिछली बार हमने देखा था थोड़ा सा मुष्किल हो गया था प्रिशहसन के लिए तो क्या इस बार विवस्ता की गई है और खास करके महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग सेவர बनाया गया और कितने कुल परवेश द्वार बनाये गया है जहां से लोग भीतर इंट्री लें है लाइन होगी प् करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी रिकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरें हम आपको दिखाते देगी जो नियंत्रन को खो सके तो भीड है लेकिन नियंत्री भीड आपको नहीं दिखाई देगी और जिस तरह से ब्यवस्ताइब की गई है तो अगर आपको बात कर ले तो entry point गर कहे तो दस से जादा एंट्रि पॉइंट है और उन एंट्रि पॉइंट पर साफ तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा करमी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से पतिबंदित है और इसके अला तरह से यानि कोई भी वाहन मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा। पर नहीं दिखाई पर नहीं दिखाई देगा। पर नहीं दिखाई देगा। पर नहीं दिखाई देगा। पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व मन रहा है। पर नहीं दिखाई देगा। पर नहीं दिखाई देगा। और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभू श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी न्यूज लगतार राम की नगरी प्रभू श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगतार पहुचा रहा है। और हम लगतार आयोध्याधाम जा रहे हैं ये बड़ी कवरिज हमारी जारी है हमारे साथ नितीश चुड़े होएं नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभू को विधिवत तरीके से लगने हैं दूसरी तरफ 50 कुइंटल फूलों से पूरा परिसा सुसजित है और तीसरी स से सूरी अभिशेक होता है लेकिन प्रभू के मस्तक पर जब सूरी की करने पड़ेंगी आज और ये सूरी अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्वुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या-क्या आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताएए भ जी दर्सन हो गए बहुत संदर बच्चे को इस सुरूप में लाने का मकसद क्या क्या बताना चाहते है राम नम्मी का विशेस जोहार है आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम लला के दर्शन के लिए पहुँच रहा है इतना बड़ा त्युवार है हम लोगों का तो में बहुत अच्छा लग रहा अगर ऐसा हो मतलब दर्म जागरित हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिशाम में आपको दिखाना चाहूँगा चपे चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई द और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी ब्यवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई है आप देखे यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यहां पर जब आप प्रवेश करेंगे राम रला के दर्शन के लिए और किनारे किनारे पर आपको यह वेरिकेटिंग दिखाई देगी यहां पर वेरिकेटिंग की गई है ताकि जो भी भक्त यहां 20 से आगे बढ़ें वो कहीं भी अब यवस्थित न होने पाए पूरी तरह से ब्योस्था चाक्चोबंध हो हर तरफ आपको सुरक्षा कर सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्था है कि हर्थ कोई भी यहां पर दिक्कत न होने पाए महिलाओं को आप देखे यहां पर सी आर पिय और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षा बल है वो मोचसफ के सखास मौके पर आर्ज रामलला को पीले वस पहनाए गए हैं पूरा मंदिर पलसर खुपसूर्ती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किस्म की विवस्था यहां पर देखी जा रही है तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुगधाबिशेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी पल की देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर् बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए है और आज चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो भोग है वो राम लला को लगाए जाएंगे और फिलार यह श्य पूरे परसर में की गई है दूर दराज से लोग पहुंचे और अगरम बात करें आपर एक तरह विधिवत पूजा हो रही है तो वही राम लिला की प्रतिमाक को बनाने वाले अरुन योगी राज भी आयोध्या के आज सुभव्य कारिक्रम में शामिल होने के नहीं हाँ पर भगवते स्री नाम कंट्रायर महा तरस्थानम् समर्पयामी तरस्थानांते सुद्दो रकस्थानांते प्लियंगरं समर्पयामी तो आनिमेशन के जरिया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल चप किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़े हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले अयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद पूजापाच पुजारियों ने शुरू किया भक्तों की भारी भीड अयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12 बच कर 16 मिनट तक यहाँ पर सूरे की जो किड़ने हैं वो प्रभूश्री राम का सूर् तस्वीर बहुत खास होंगी जो देश भर की तमाम सूरे मंदिर हैं जो जैन मंदिर है वहाँ पर यह पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार यह तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्तान पर यह पर्वमन रहा है और साती सा आयोध्या से हवारे साथ जुड़ चुके हैं सीधे उनका रुख कर लेते हैं प्रहुश्री राम के धाम में मौझूद है नितीश आज प्राण प्रतिशा के बाद पहले जर्मोधसव की तस्वीरे आयोध्या से जो सामने आ रही हैं दर्शकों को दिखाई है क्या तैयारी व भक्त और राम लदा के मंदिर में प्रवेश्ट कर रहे रहे हैं ऊत्षा किस तरह का जु एक भक्त हमारे साथ है मन गार रहा है अब ही आप बोल रहे ते क्या गीत है राम नाम के हीले मचीरा में बेच रहों गली गली लेलो रे कोई राम का प्यारा लेलो रे कोई राम का प्यारा शुरन चाओं गली गली बोलो राम बोलो राम बोलो राम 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 देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी आरा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेफ होगा कितना इंतजार उच्छण बहुत वो तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम लाला की दर्सन करेंगे और राम लाला की दर्सन करते हुए जो 500 साल तक हम जो लोग इंतजार करते थ प्रदेश का जो अपना जो मुख्यमंत्री एसीम है जोग्यादी तना उनको भी प्रणाम करता हूँ पूरी तरह से सबको प्रणाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए पहुच गये हैं और देखिए ये फूलों की साथ सज्जा आपको दिखाई दे ही है मंदिर परिस्तर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर और आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी अयोध्या इस समय पूलों से सजी हुई है और जो भक्त है वो इस आकर्षड को अपने नजरों में कहीं न कहीं बखाते हैं लिटेश राम उचसव की भ ये भावयोगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थाएं हैं और कौन-कौन पहुंच रहे हैं इस अलौकिक दिव ये दर्शन को देखने के लिए देखें अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं कुछ खास लोगों को भी आमंत्रण यहां पसे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुन योगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामिल है संतों के साथ कई बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहाँ पर पहुँचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सूरी की किरिणे सपर्श करेंगी तो जो सुरिया विशेख होगा तो उस दोरान ये सभी लोग यहाँ पर मौझूद रहेंगे और इसके साथ ये पूरे दिन यहाँ पर विशेष्ट परकार का अनुस्थान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहाँ पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाह बनेंगे जो यहाँ आने वाले भक्त और वियाईपी है इसके साथ ही बात करें तो आज वियाईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख है वियाईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहाँ पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी वियाईपी यहाँ पर दर्शन वियाईपी दर्शन नहीं होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहाँ पर रेट कार्पेट बिछाए गये थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाऊ न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको अनूस्मेंट किया ज चड़ जाए तो माइक पर आकर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याव की बेवस्था की गई है पानी की बेवस्था है जेड़ सो LED स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्श का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो ज उससे कही जादा संख्या में लोग यहाँ पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देखा था भीड को काबू कर पाना ये सुचारो रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस कीजिए और फिर आगे आप लाइन में चलते रहिए तो ऐसा कुछ वक्त यहाँ पर निर्धारित किया गया है जब आप गर्पग्री में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी निकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरे हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रही हैं कि भीड बहुत जादा हो ग आपको नहीं दिखाई देगी और जिस तरह से ब्यवस्थाए की गई है तो अगर आपको बात कर लें तो एंट्री पॉइंट अगर कहें तो दस से जादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साप तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी कोई भी फोर्विलर अंदर आने ना दे यानि चार पहिया वहान अंदर आने में पूरी तरह से प्रति बन देथ हैं और इसके अलावा जब आप जायोध्या नगर में प्रवेश के बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के साथ ही आपको एक जो रता चोक के बाद का शेतर हैं वो आपको नो एंट्री यहाँ पर कहा जाता है वानों की नो वेकिल जोन यहाँ पर कर दिया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहान मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा बिल्कुल निकीश हम लोटे रहेंगे आपके पास श्री राम का उत्सव है श् प्रभु श्री राम को जो अपीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिल्टल फूलों से पुरा परिसर भबे नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते कीस मिनट का समय बाकी है जब बारह बज़े से बारह बचकर चार मिनट तक निरंतर चार मिनट तक प्रभु के ललाट पर कुमंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सुर्य अभिशेक कहते हैं और इसी पर जी न्यूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुर्य अभिशेक का अदबुत अलोकिक नजारा होग है बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम की धाम अयोध्या धाम से आती होई है तो आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे इसाथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब श्री राम के जंगस्तान पर ये सूर्य वंश्री के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मात्र समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीरे आपके सामें पीले वसुधारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुग दब इश्र राम से प्रभू श्री राम की जहां पीले वस्त्र प्रभू को धारन कराए गये हैं राम लला की सबसे भव्य और दिव्य तस्वीरे जी न्यूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लला की प्राण प्रतिश्ठा के बाद बुदवार को पहली रा कुश्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगातार पहुचा रहा है और हम लगातार आयोध्याधाम जा रहे हैं ये बड़ी कवरेज हमारी जारी है मारे साथ नितीश चुड़े हो हैं नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभू को विधिवत तरीके से लगने हैं दूस साथ जैन मंदिरों में इस तरह से सूर्य अभिशेक होता है लेकिन प्रभू के मस्तक पर जब सूर्य की करने पड़ेंगी आज और ये सूर्य अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्भुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या-क्या आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताएए भी अच्छा इससे भी बात कर लेते हैं कैसे आप लोग राम कैसे जैश्री राम बोल रहा है आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को तयार करके राम लला के दर्शन के लिए पहुँच रहा मक्सद क्या इतना बड़ा तिवहार है हम लोगों का तो मैं बहुत अच्छा लग रहा है अगर ऐसा हो मतलब धर्म जागरित हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपे-चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई द और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी विवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई है आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यहां पर जब आप प्रवेश करेंगे राम रला के दर्शन के और किनारे किनारे पर आपको यह वेरिकेटिंग दिखाई देगी यह देखें यहां पर वेरिकेटिंग की गई है ताकि जो भी भक्त यहां 20 से आगे बढ़ें वो कहीं भी अभेवस्थित न होने पाए पूरी तरह से ब्योस्था चाक्चोबंध हो हर तरफ आपको और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षाबल है वो भी यहां पर लगाए गए हैं तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुगधाबिशेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी पलकी देश भर में राम नौमी की धूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हैं आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर के लिए कतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभू श्री राम के धाम आयोध्या से बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए हैं और आज चुकि दिन बहुत ख सभव्य तस्वीरों में नजर आ रहे हैं दुगदविशेक किया जा रहा है और फूलों की खुबसूरत जो सजावत है पूरे परिसर में की गई है दूर दराज से लोग पहुंच रहे हैं और अकरम बात करने आपर एक तरह विधिवत पूजा हो रही है तो वही रामिला की प्रतिमाक को बनाने वाले अरुन योगी राज भी आयोध्या के आज सिभव्य कारिक्रम में शामिल होने के लिए यहां पर पहुंच गई है आप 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 तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान ज्राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने हैं पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किर्डे हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रो चारण के साथ विदिवद पूजापाच पुजारियों ने शिरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12 बच कर 16 मिनट त पर जो सूरे की किरने हैं वो पढ़ेंगी और उनका जो मुकमंडल है वो प्रकाश्मान होगा साथी साथ हो तस्वीर है बहुत खास होंगी जो देश भर की तमाम सूरे मंदिर है जो जैन मंदिर है वहाँ पर ये पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार ये तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्तान पर ये पर्व मनगरा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक प्रभु श्री राम का होना है। पीछे ये फुलों से सजा हुआ जो द्वार है इसी द्वार से जो भक्त है वो रामलला के मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं और भक्तों में उच्छा किस तरह का तो एक भक्त हमारे साथ है। देश में राम नौमी की दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी। कितना इंतिजार उच्छड़ बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम नाला की दर्शन करेंगे और राम नाला की दर्शन करते हुए जो 500 साल तक लोग इंतिजार करते थे आज माननीयों प्रवधान मंतृ मोधी जीक में प्रवान प्रवान श्री राम करने लिए पहुच पूलों की साथ सज्जा आपको दिखाई दे रही है, मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो, हर और आपको ये पूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी, पूरी आयोध्या इस समय पूलों से सजी हुई है, और जो भक्त है, वो इस आकरशड को अपने नजरों में कही बिकुल लितीश राम उचसफ की भव्य और दिव ये तस्वीरे जीनियूस प्रमुक्ता के साथ दिखा रहा है, दिखाता रहेगा पीस बड़ी कवरेज के माध्यम से, जानकारी तो ये भी सामने आई है कि जो जिन्नोंने प्रतिमा का निर्मान किया है, अरुन योगी देखें, अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है, तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं, कुछ खास लोगों को भी आमंत्रन यहां पसे मिला है, अगर बात करें तो उसमें अरुन योगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामि वो सभी यहां पर पहुँचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सुरी की किरिणे पर्श करेंगी तो जो सुरिया विशेख होगा तो उस दोरान ये सभी लोग यहां पर मौजूद रहेंगे और इसके साथ ये पू पूरी तरह से रोख है विए पी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहां पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी विए पी यहां पर दर्शन विए पी दर्शन नहीं होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहाँ पर रेट कार्पेट बिचाए गये थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको अनूस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिचड़ जाए तो माइक परा कर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याव की बेवस्था की गई है पानी की बेवस्था है जेड़ सो LED स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्श का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिसर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोले से वो डेड़ सो जो LED लगे हैं उचे दौरा प्रशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खास करके महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई अलग प्रवेश द्वार बनाया गया और कितने कुल प्रवेश द्वार बनाये गए हैं जहां से लोग भीतर इंट्री लेंगे लाइन होगी प्रभू श्री राम के दर्शन कर करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी रिकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरें हम आपको दिखाते देगी जो नियंत्रण को खो सके तो भीड है लेकिन और नियंत्री भीड आपको नहीं दिखाई देगी और जिस तरह से ब्यवस्थाए की गई है तो अगर आपको बात कर ले तो एंट्री पॉइंट अगर कहें तो दस से जादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री करते हैं तो आगे बढ़ने के साथ ही आपको एक जो रता चौक के बाद का शेत्र है वो आपको नो एंट्री यहां पर कहा जाता है वानों की नो वेकिल जोन यहां पर कर दिया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहान मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा बिल्क को इस वक्त दिख रहे हैं जिसमें आप ना सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभू श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिन्टल फूलों से पुरा परिसर भब नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते कीस मिनट का समय बाकी है जब बारह बजे से बार नियूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभू श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुर्य अबिशे का अदबुत अलोकिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकते हैं प्रभू को पीले वस्तों के साथ और खुबसूरत फूलों के साथ सजाया ग आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभू को लगाए जाएंगे इसाथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व बन रहा है और इसी के साथ जिविता और भविता है इस पर्व की बढ़ जात है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीर आपके सामें पीले वस्तर धारन की हुए राम लला नजल आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुग दब इश्य की भव ये तस्वीर दिखाई थी अलग अलग किसम के 56 पकार के भोग प्रभू को विध कराये गये हैं राम लला की सबसे भव्य और दिव्य तस्वीर जी न्यूज पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लला की प्राण प्रतिश्चा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभू के दिव्य जर्मोटसव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभू श्री राम का सूरे तिलक होना है जिसकी तस्वीर जी न्यूज लगतार राम की नगरी प्रभू श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगतार पहुचा रहा है वो समय होगा जब दुनिया भर की निगाहें आयोध्याधाम परोंगी इसके लावागर हम बात करें अलग-अलग सूरी मंदिर हैं देश में और साथी साथ जैन मंदिरों में इस तरह से सूरी अभिशेक होता है लेकिन प्रभू के मस्तक पर जब सूरी की करने पड़ेंगी कि आज और यो सूरी अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्वुत और दुनिया भर से जुदा होगा अग्या क्या कि आप देख बारें दिखाए और तस्वीरों के बार में बताये भी विशेश तस्वीर है यहां पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहां पर कुछ एक परिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्शन कर लि आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम लाला के दर्शन के लिए अगर अगर ऐसा हो मतलब धरम जागरित हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिसाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपे चपे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी वेवस्थित करने के लिए वेरिकेटिंग की गई है आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्षे द्वार है यहा पुरी तरह से वेवस्था चाक्चो बंधो हर तरफ आपको सुरक्षा कर्मी मुस्तेद दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तेद है कि हर्थ कोई भी यहां पर दिक्कत पुरा मंदिर पलसर खुबसूरती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किस्म की विवस्था यहां पर देखी जा रही है यह तस्वीर हैं आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर्शन हो रहे हैं सारे विवी आईपी पास हैं वो कैंसिल किये गया हैं सुबह साड़े तीन बज़े से राम भक्त बिस्बरि से इंतिजार कर रहे हैं राम लला के दर्शन के लिए कतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभू श्री राम के धाम आयोध्या से बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जारी है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए हैं और आज चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो बोग हैं वो राम लला को लगाए जाएंगे और फिलाव ये शांदार तस्वीरे सी थे श्री राम के नगरी आयोध्या से आती हुई भवित्सफ की दिविय तस्वीरे पीले वस्त्रों को धारन की हुए प्रभू श्री राम इन भविय तस्वीरों में नजर आ रहे हैं भव्य कारिक्रम में शामिल होने के नहीं यहां पर पहुँच गए हैं बातकस्तानं, में स्व्ध fuego जड़कस्तान आन आने क्मलियंत्य राम््श वरक्वяж में हैं ले घंट की में अरौ श्री पर पहां निर्मानों मदी़्यास्वीरे पार्करम में हैं तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किर्डे हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के पहले जनमोचो पर सूर्य अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रोचारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शिरू किया भगतों की भारी भीड आयोध्या में देखी जा दी है दोपहर 12.16 मिनट तक यहाँ पर सूर्य की जो किरने हैं वो प्रभूश्री राम का सूर्य अतिलक करेंगी। प्रभु श्री राम के जन्मस्तान पर ये पर्व मन रहा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक प्रभु श्री राम का होना है। इसी द्वार से जो भक्त है वो राम लला के मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं और भक्तों में उच्छा किस तरे का जो एक भक्त हमारे साथ है। देश में राम लॉमी के दूम है लेकिन आयोध्या भग्वान श्री राम की जन्म भूमी थी। बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेप होगा। कितना इंतिजार उच्छण तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम लाला की दर्सन करेंगे। और राम लाला की दर्सन करते हुए जो 500 साल तक हम जो लोग जो इंतिजार करते थे। आज माने नियों प्रवधान मंतिर नरेंदर मोधीजिक में प्रणाम करता हूं। भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए पहुच गये हैं और देखें ये फूलों की साथ सज्जा आपको दिखाई दे रही है। मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर और आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी आयोध्या इस समय पूलों से सज्जी हुई है और जो भक्त है वो इस आकरशण को अपने नजरों में कहीं न कहीं पर खाते हूं। और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थाएं हैं और कौन-कौन पहुँच रहे हैं इस अलौकिक दिव ये दर्शन को देखने के लिए। देखें अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है तब तक तस्वीरे भी दिखाते रहते हैं। कुछ खास लोगों को भी आमंत्रण यहां पसे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुण योगी राज और इसके साथ कई संत उसमें शामिल हैं। कुछ आर्चन है वो सब कुछ यहां पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाह बनेंगे जो यहां आने वाले भक्त और वी आईपी हैं। के साथ ही बात करें तो आज वी आईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख है वी आईपी दर्शन नहीं हो रहा है हर आम भक्त को यहां पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई वी आईपी यहां पर दर्शन वी आईपी दर्शन नहीं होगा ब्यवस्ताओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहां पर रेट कार्पेट बिछाए गया थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्श का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिस्तर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो डेड़ सो जो एलेटी लगी नितीश पिछली कर पाना ये सुचारू रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खासकर के महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई अलग बनाये गए हैं जहां से लोग भीतर इंट्री लेंगे लाइन होगी प्रभु श्री राम के दर्शन करेंगे और बाकी तीस अस्तानों में हमने देखा है कि कुछ सेकेंड के लिए आप जा करके भीतर दर्शन कीजिए और फिर आगे आप लाइन में चलते रहिए तो ऐसा जब आप गर्भग्री में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी रिकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरे हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रहे हैं कि भीड बहुत जादा हो गई थी और प्रशासन को कही न कहीं भीड नियंतरित करने में दिक्कत हो रहे थी तो इस बार ऐसी ब्यवस्थाए की गई है कि भीड उस तरह की अनियंतरित नहों आपक पॉइंट अगर कहें तो दस से जादा एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साप तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से पतिबन दे है और इसके अलावा जब आप जायोध्या नगर में प्रवेश के बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के साथ ही आपको एक जो रता चोक के बाद का शेत्र है वो आपको नो एंट्री यहां पर कहा जाता है वानों की नो वेकिल जोन यहां पर कर दिया गया है पूर वेवंशी के सुर्य तिलक का यह भव्य देव्य मौका है लिहाजा यह तस्वीरे बहुत ही खास लेगे जी न्यूस पर एक्स्क्लूजिव तस्वीरे आपको इस वक्त दिख रहे हैं जिसमें आप न सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभु श्री राम को जो पीले वस् और पचास मिंटल फूलों से पुरा परिसर भवे नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते एकीस मिनट का समय बाकी है जब बारह बज़े से बारह बचकर चार मिनट तक निरंतर चार मिनट तक प्रभु के ललाट पर सुर्य के किरने पड़ेंगी और उनका जो ललाट है जो उनका मुकमंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सुर्य अभिशे कहते हैं और इसी पर जी नियूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुर्य अभिशे का अदबुत अलौकिक नजारा होग हैं बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम अयोध्या धाम से आती हुई है तो आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर् जाती है क्योंकि आज प्रभु का सूर्यवंशी के सूर्य तिलक में चार घंटे के आसपास का मात्र समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीरे आपके सामें पीले वसुधारन की हुए रामलला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ अज इससे प तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं आयोध्याधाम से प्रभु श्री राम की जहां पीले वस्त्र प्रभु को धारन कराए गये हैं रामलला की सबसे फप्व्य और डिव्य तस्वीरे जी डियूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए रामलला की राम की नगरी प्रभु श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगातार पहुचा रहा है और 37 जैन मंदिरों में इस तरह से सूर्य अभिशेक होता है लेकिन प्रभु के मस्तक पर जब सूर्य की करने पढ़ेंगी आज और यह सूर्य अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्भुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या क्या आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताएए भी विशेश तस्वीर है विशेश तस्वीर है यहाँ पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहाँ पर कुछ एक परिवार है और जो यहाँ पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुँचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुँचे है अपने यह का शुरूब दिया आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम लाला के दर्शन के लिए पहुच रहा है यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूंगा चप्पे पर आपको सुरक्षा कर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी व्यवस्थित करने के लिए बेरिकेटिंग की गई है आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यहां पर प्रवेश करेंगे राम लाला के दर्शन के लिए और क सुरक्षा कर्मी मुस्ताइद दिखाई देंगे सुरक्षा के जो अन्य पॉइंट है यानि महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्ताइद है कि हर्त कोई भी यहां पर दिक्कत न होने पाए महिलाओं को आप देखें यहां पर सी आर और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षाबल है वो भी यहां पर लगाए गए हैं तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुगधाबिशेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है और आज शिनास सिर्फ आयोध्या नगरी बलकी देश भर में राम नौमी की दूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं उननस घंटे त तो बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए है और आज चुकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो भोग है वो राम लला को लगाए जाएंगे और फिलार ये श्री राम के नगरी आयोध्या से आती हुई भवयोत्सफ की दिव्य तस्वीरे पीले वस्त्रों को धारन की हुए प्रभु श्री राम इन भवय तस्वीरों में नजर आ रहे हैं दुगदबिशेक किया जा रहा है और फूलों की खुबसूरत जो सजावत है पूरे परसर म की गई है दूर दराज से लोग पहुंचे और अकरम बात करें आपर एक तड़ा विधिवत पूजा हो रही है तो वही रामिया की प्रतिमाक्त को बनाने वाले अरुन योगी राज भी आयोध्या के आज सभव्य कारिक्रम में शामिल होने के लिए यहां पर पहुंच गई ह फीक्रम बनाने को बनाने के लिए यहां पर प करतोफंदै रहां झाह को रुद्त को राजर क्राम प्रतिम से बनावित खोच्ता गई हो रुद्त क्रता मूंथ excuse है どल को राजर क्रता तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान ड्राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले अयोध्या में मंत्रो चारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शिरू किया भक्तों की भारी भीड अयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12.16 मिनट तक यहाँ पर सूरे की जो किरने हैं वो प्रभूश्री राम का सूरे अतिलक करेंगी बिल्कुल दोपहर 12.16 मिनट के लिए प्रभूश्री राम के मस्तक पर उनके मुकमंडल पर जो सूरे की किरने हैं वो पढ़ेंगी और उनका जो मुकमंडल है वो प्रकाशमान होगा साथी साथ तस्वीर है बहुत खास होगी जो देश भर के तमाम सूर्य मंदिर है, जो जैन मंदिर है वहाँ पर यह पूरा जो mechanism होता है लेकिन इस बार यह तस्वीर बहुत खास है नितीश आज प्रान प्रतिशा के बाद पहले जर्मोटसव की तस्वीरे आयोध्या से जो सामने आ रही हैं दर्शकों को दिखाईए क्या तैयारी विश्रेश तोर पे आज राम भक्तों के लिए आयोध्या में की गई है पूलों से सजा हुआ द्वार दिखा रहा हूँ देखे पीछे ये पूलों से सजा हुआ जो द्वार है इसी द्वार से जो भक्त है वो राम लला के मंदिर में प्रवेश कर रहे है और भक्तों में उच्छा किस तरह का जो एक भक्त हमारे साथ है इस तरह का उच्छा बहुत अप्छा गीत गा रहा है अभी आप बोल रहे थे क्या गीत हैं ? देश में राम नौमी के दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी 12 बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेथ होगा कितना इंतजार वो शण बहुत वो तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम लाला की दर्सन करेंगे और राम लाला की दर्सन करते हुए जो 500 साल तक हम जो लोग जो इंतजार करते थे आज माने नियों प्रधान मंतरी नरेंदर मोदीजिक में प्रणाम करता हूँ और देश का प्रदेश का जो अपना जो मुख्य मंतरी एसी है में प्रणाम करता हूँ पूरी तरह से सब को प्रणाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए पहुच गए है और देखे ये फूलों की साथ सज्जा आपको दिखाई दे रही है मंदिर परिसर हो या फिर मुख्य द्वार हो हर और आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी आयोध्या इस समय फूलों से सजी हुई है और जो भक्त है वो इस आकर्षण को अपने नजरों में बिल्कुल लिटेश राम उचसव की भव्य और देव्य तस्वीरे जीनियूस प्रमुक्ता के साथ दिखा रहा है दिखाता रहेगा पीस बड़ी कवरेज के माध्यम से जानकारी तो ये भी सामने आई है कि जो जिन्होंने प्रतिमा का निर्मान किया है अरुन योगी राज वो खुद योध्या धाम पहुंचे हैं कुछ खास लोगों को भी आमंत्रन यहां पासे मिला है अगर बात करें तो उसमें अरुन योगी राज और इसके साथ कई संत उसमें संतों के साथ कई बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है और इसके साथ ये पूरे दिन यहां पर विशेष्ट परकार का अनुष्ठान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहां पर जारी रहेगा तो उन सारी चीजों के गवाह बनेंगे जो यहां आने वाले भक्त और विई आईपी हैं इसके प्याओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहां पर रेट कार्पेट बिछाए गया थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको इस अनूस्मेंट किया जा रहा हो तो जो अगर मंदिर परिस्थर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो डेड़ सो जो लेटी लगी नितेश पिछली बार हमने देखा था प्राण प्रतिशा के बाद जो आनुबानित भीड थी उससे कहीं जादा संक्या में लोग यहां पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देखा था भीड को काबू कर पाना ये सुचारो रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खास करके मह हमने देखा है कि कुछ सेकेंड के लिए आप जा करके भीतर दर्शन कीजिए और फिर आगे आप लाइन में चलते रहिए तो ऐसा कुछ वक्त यहां पर निर्धारित किया गया है जब आप गर्पगरी में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी नि देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरें हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रही हैं कि भीड बहुत जादा हो गई थी और प्रशासन को कही भीड नियंत्रित करने में दिक्कत हो रही थी तो इस बार ऐसी ब्यवस्थाए की गई है कि भीड उस तरह की अनियंत्रित नहों आपको भीड जरूर दिखाई देगी लेकिन उस तरह की भीड नहीं दिखाई देगी जो नियंत्रण को खो सके तो भीड है लेकिन अनियंत्र कर्मी मौझूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से पतिबंदित है और इसके अलावा जब आप जायोध्या नगर में प्रवेश के बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के साथ ही आपको एक जो रता चोक के बाद का शेत्र है वो आपको नो एंट्री यहां पर कहा जाता है वानों की नो वेकिल जोन यहां पर कर दिया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहां मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा बिल्कुल एकी शम गौटे रहेंगे आपके पास श्री राम का रहें बलकि प्रभु श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिल्टल फूलों से पुरा परिसर भब नजर आ रहा है सिर्फ चार घंते कीस मिनट का समय बाकी है जब बारह बज़े से बारह बचकर चार मिनट तक निरंतर चार मिनट तक प्रभु के लला है जो उनका मुकमंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सुर्य अभिशेक कहते हैं और इसी पर जी न्यूस की सबसे खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभु श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुर्य अभिशेक का अद्वुत अलौक अधिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकते हैं प्रभु को पीले वस्रेयों के साथ और खुबसूरत फूलों के साथ सजाया गया है और अलग-अलग किस्म के भोग प्रभु श्री राम को आज इस राम नौमी के परव पर लगने जा रहे हैं बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम अयोध्याधाम से आती होई है। तो आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे ये साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व मन रहा है और इसी के साथ जो जिव्यता और भविता है इस पर्व की बढ़ जाती है क्योंकि आज प्रभु का सूरेवंशी के सूरे तिलक में चार घंटे के आसपास का मात्र समय बाकी रहे गया है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीर है आपके सामें पीले वस्त धारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुब्दबिशे की भव्य तस्वीर दिखाई थी अलग अलग किस्वे के चपन पकार के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से आद लगाये जाने है अधित वे सूर्य तिलक होना है इसमें चार घंटे 700 मिनट का समय बाकी है तो ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभु के दिव्य जर्मोटसव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिसके बाद प्रभु श्री राम का सूर्य तिलक होना है जिसकी तस्वीर Zee News लगतार राम की नगरी प्रभु श्री राम के आयोध्याधाम से आप तक लगतार पहुचा रहा है और हम लगतार आयोध्याधाम जा रहे हैं ये बड़ी कवरेज हमारी जारी है हमारे साथ नितीश चुड़े हुए है नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभु को विधिवत तरीके से लगने है दूसरी तरफ 50 कुइंटल फूलों से पूरा परिसर सुसजित है और तीसरी सबसे बड़ी बात कि वो बारा बजेंगे और बारा से बारा चार का वो समय होगा जब दुनिया भर की निगाहें आयोध्या धाम परोंगी इसके लावा अगर हम बात करें अलग-अलग सूरी मंदिर है देश में और साथी साथ जैन मंदिरों में इस तरह से सूरी अभिशेक होता है लेकिन प्रभू के मस्तक पर जब सूरी की करने पड़ेंगी आज और यह सूरी अभिशेक होगा वो नजारा बहुत अद्भुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या क्या आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताएए भी विशेश तस्वीर है यहाँ पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहाँ पर कुछ एक परिवार है और जो यहाँ पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुचे है अपने यहाँ पर बच्चे को दर्शन कर लिया आप जी दर्शन हो गए बहुत संदर बच्चे को इस सुरूप में लाने का मकसद क्या क्या बत आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम लाला के दर्शन के लिए पहुंच रहा है इतना बड़ा त्युहार है हम लोगों का तो मैं बहुत अच्छा लग रहा है अगे ये भी संदेश की जिस तरह से राम नाम का संदेश राम राज की बात हो रही है वह भी बच्चों में अगर होगा तो क्या यह संस्कार से जोड़के अगर इसको देखे तो क्या बहुत अच्छा रहेगा अगर ऐसा हो मतलब धरम जागृत हो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखाना चाहूंगा चपे-च इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी व्यवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई है आप देखें यहां पर आपको यह मंदिर का यह मुख्य द्वार है यहां पर प्रवेश करेंगे राम्रला के दर्शन के लिए और किन सर्क्शा कर्मी मुस्तैद दिखाई देंगे, सुरक्शा के जो अन्यThis PO pointed है यहांनी महिला पुलिस की वितेयनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तैदğ है कि हरत कोई भी यहां पर दिक्कत न को महिलाओं को आप देखे यहां पर CRP और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षा बल है वो भी यहां पर लगाए गए है इसके साथ ही जो सर्यूस दान है उसको लेकर भक्तों का हुजूम देखते ही बन रहा है जन्मोट सफ के सखास मौके पर आलज रामलला को पीले वस पहनाए गए हैं पूरा मंदिर पलसर खुपसूर्ती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किस्म की विवस्था यहां पर देखी जा रही है तो यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने यहां दुखधाबी शेक एक तरीके से भगवान ज्राम का किया गया है और आज ना सिर्फ आयोध्या नगरी बलकी देश भर में राम नौमी की धूम देखते ही बन रही है यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं 19 घंटे तक दर्शन हो रहे हैं सारे विवी आईपी फाल जो पास हैं वो कैंसिल किये गया है सुबह साड़े तीन बज़े से राम भक्त बिस्बरी से इंतिजार कर रहे हैं राम लला के दर्शन के लिए कतार में खड़े हैं यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभू श्री राम के धाम आयोध्या से बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जारी है भगवान राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए है और आज क्योंकि दिन बहुत खास है मौका बहुत खास है चपन प्रकार की जो भोग है वो राम लला को लगाए जाएंगे और फिलाल यह श्री राम के नगरी आयोध्या से आती हुई भविताफ की दिव्य तस्वीरे पीले वस्रों को धारन की हुए प्रभु श्री राम इन भव्य तस्वीरों में नजर आ रहे हैं दुगदविशेक किया जा रहा है और फूलों की खुबसूरत जो सजावत है पूरे परिसर में की गई है दूर दराज से लोग पहुँचे और अगरम बात करने आपर एक तरह विधिवत पूजा हो रही है तो वही रामियाती प्रतिमाक को बनाने वाले अरुन योगी राजपी आयोध्या के आज सिभव्य कारिक्रम में शामिल होने के नहीं हाँ पर पहुँच गई है तरिस्टानम शमर्पयामी तरिस्टानांते सुद्धोरकस्टानम शुद्धोरकस्टानांते पलियांगरं शमर्पयामी पलियाती प्रतिमाक के नहीं है तो आनिमेशन के जरियां आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोसो पर सूरे अभिशेक आज ह यहाँ पर सूरे की जो किड़ने हैं वो प्रभुश्री राम का सूरे तिलक करेंगी। आज श्री राम के जन्मस्तान पर ये पर्व मन रहा है और साथी साथ आज सूर्य तिलक प्रभु श्री राम का होना है। इसी द्वार से जो भक्त है वो रामलला के मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं और भक्तों में उच्छा किस तरह का जो एक भक्त हमारे साथ है। देश में राम नौमी के दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी। बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेप होगा। प्रणाम करते हुए भगवान श्री राम को प्रणाम करने के लिए पहुच गया है। बलुकी की साथ सज्ज्य आपको दिखाई दे रही है। मंदिर परिसर हो या फिर मुख्य द्वार हो। हर और आपको यह फूल की साथ सज्ज्य दिखाई देगी पूरी अयोध्या इस समय फूलों से सजी हुई है। और जो भक्त है वो इस आकरशड को अपने नजरों में कही न कहीं बखाते हैं। अगर बात करें तो ट्रस्ट ने कुछ खास लोगों को भी आमंत्रित किया है। और इसके साथ ये पूरे दिन यहाँ पर विशेष्ट परकार का अनुष्ठान और इसके साथ अगर बात करें तो जो पूजा अर्चन है वो सब कुछ यहाँ पर जारी रहेगा। तो उन सारी चीजों के गवाह बनेंगे जो यहाँ आने वाले भक्त और विआईपी हैं। इसके साथ ये बात करें तो आज विआईपी के दर्शन पर पूरी तरह से रोख हैं। विआईपी दर्शन नहीं हो रहा है। आम भक्त को यहां पर दर्शन दिया जा रहा है और यह कह दिया गया है कि कोई भी वियाइपी यहां पर दर्शन नहीं होगा ब्यवस्ताओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहां पर रेट कार्पेट बिचाए गया थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो माइक है उसमें खोया पाया जो लोग है उनको अनूस्मेंट किया जा रहा है कि अगर कोई किसी से बिचड़ जाए तो माइक परा कर बोले वो उसे मिल जाएगा जगा जगा प्याओ की बेवस्था की गई है पानी की बेवस्था है जेड़ सो LED स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्श का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिसर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो जेड़ सो जो LED लगे है उन्टेश पिछली बार हमने रेखा था प्रांग प्रतिशा के बाद जो अनुबानित भीड थी उससे कहीं जादा संख्या में लोग यहां पर पहुँचे थे दर्शन के लिए पहले दिन की वो तस्वीरे हमने देख भीड को काबू कर पाना ये सुचारो रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खास करके महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई अ आगे आप लाइन में चलते रहिए तो ऐसा कुछ वक्त यहाँ पर निर्धारित किया गया है जब आप गर्वग्री में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी निकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्वीरे हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रही हैं कि भीड बहुत जादा हो देखिए और प्रशासन को कही न कहीं नियंत्रित करने में दिखकत हो रहे थी तो इस बार ऐसी वैवस्थाई की गई हैं कि भीड उस तरह की अनियंत्रित नहो आपको भीड जरूर दिखाई देगी लेकिन उस तरह की भीड नहीं दिखाई देगी जो नियंत्रण को खोड perfectly प्रवेश के बाद आगे बढ़ते हैं बढ़ने के साथ ही आपको एक जो रता चोक के बाद का शेत्र है वो आपको नो एंट्री यहां पर कहा जाता है वानों की नो वेकिल जोन यहां पर कर दिया गया है पूरी तरह से यानि कोई भी वहान मंदिर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा बिल्कुल ला नितीश हम आपको इस वक दिख रहे हैं जिसमें आप न सिर्फ भीड देख रहे हैं बलकि प्रभू श्री राम को जो पीले वस्तों से सजाया गया है और पचास मिनटल फूलों से पुरा परिसर भब नजर आ रहा है सिर्फ चार घंटे कीस मिनट का समय बाकी है जब बारह बजए से ब से खुबसूरत कवरेज सीधे प्रभू श्री राम की नगरी से लगातार जारी रहने वाली है और सुय अभिशे का अदबुत अलोकिक नजारा होगा फिलाल आप देख सकते हैं प्रभू को पीले वस्तों के साथ और खुबसूरत फूलों के साथ सजाया गया है और अलग- इसम के भोग प्रभू श्री राम को आज इस राम नौमी के परव पर लगने जा रहे हैं बहुत भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम आयोध्या धाम से आती हुई आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभू को लगाए जाएंगे इसाथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व बन रहा है और इसी के साथ जिविता और भविता है इस पर्व की बढ़ जात है चार घंटे 18 मिनट और ये तस्वीर आपके सामें पीले वस्तर धारन की हुए राम लला नजर आते हुए विधिवत पूजन होता हुआ इससे पहले हमने आपको दुबदब शे की अभव ये तस्वीर दिखाई थी अलग अलग किसमें के 56 पकार के भोग प्रभू को से फव्य और दिव्य तस्वीर जी न्यूस पर इस वक्त आप देख रहे हैं और 25 जैन्मरी को हुए राम लला की प्राण प्रतिश्चा के बाद बुदवार को पहली राम नौमी पर प्रभू के दिव्य जर्मोटसव की तैयारियां और अब महस कुछ घंटे बाकी हैं जिस नितीश चुड़े होएं नितीश एक तरफ 56 किस्म के भोग प्रभू को विधिवत तरीके से लगने हैं दूसरी तरफ 50 कुइंटल फूलों से पूरा परिसा सुसजित है और तीसरी सबसे बड़ी बात कि वो 12 बजेंगे और 12 से 12 चार का वो समय होगा जब दुनिया भर की न बजारा बहुत अधवुत और दुनिया भर से जुदा होगा क्या कि आप देख बारें दिखाईए और तस्वीरों के बार में बताए भी विशेश तस्वीर है यहां पर आपको दिखाई देंगी यह देखिए यहां पर कुछ एक परिवार है और जो यहां पर अपने बच्चे को राम लला के बाल सुरूप में लेकर पहुचा है तो बाल सुरूप में लेकर पहुचे है अपने यहां पर बच्चे को दर्शन कर जी दर्शन हो गए बहुत संदर बच्चे को इस रूप में लाने का मकसद क्या बताना चाहते हैं राम नमी का विसेस जोहार है आम में लुग आई होगा इसलिए मैंने से राम का सुरूप दिया अच्छा इसने भी बात कर लेते हैं बात कर लोग कैसे जैश्री राम बोल रहा जैश्री राम बोला है आप इनकी माता है आज के दिन इस बच्चे को त्यार करके राम लला के दर्शन के लिए पहुंच रहा है वह बच्चों में अगर होगा तो क्या यह संस्कार से जोड़के अगर इसको देखे तो क्या बहुत अच्छा रहे अगर ऐसा हो मतलब दर्म जागरी थो रहा है तो बहुत अच्छा है और यहां पर सुरक्षा के इंतिजाम में आपको दिखानाा चाहूँगा चपे-चपे पर आपको सुरक्षाकर्मी दिखाई देंगे और इसके साथ ही जो कतार है वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रही है अगर तो उसको भी ब्यवस्थित करने के लिए बैरिकेटिंग की गई हैं आप देखें यहाँ पर आपको यह मंदिर का मुखे द्वार है यहाँ पर प्रवेश करेंगे रामदला के दर्शन के लिए और किनारे किनारे पर आपको यह बैरिकेटिंग दिखाई देगी यह पैनाती की गई है महिला पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तहद है कि हर्थ कोई भी यहां पर दिक्कत न होने पाए महिलाओं को आप देखे यहां पर सी आर पिया पर और इसके साथ ही जो अन्य सुरक्षा बल है वो भी यहां पर लगाए गए है। पूरा मंदिर पलसर खुपसूरती के साथ सजा हुआ है भक्तों के लिए भी खास किस्म की विवस्ता यहां पर देखी जा रही है। वक्त बिस सबरी से इंतिजार कर जहे हैं राम लला के दर्शन के लिए कतार में खड़े हैं। यह तस्वीरे इस वक्त आपके सामने प्रभूश्री राम के धाम आयोध्या से। बड़ी भविता और दिविता के साथ राम नौमी बनाई जा रही है भगवाल राम अपने नए भवन में जो स्थापित हो गए हैं। और आज कुकि दिन बहुत खास है, मौका बहुत खास है, 56 प्रकार की जो भोग हैं वो राम लला को लगाए जाएंगे। और फिलाल ये शांदार तस्वीरे सी थे, श्री राम के नगरी आयोध्या से आती हुई भव्योतसफ की दिव्य तस्वीरे, पीले वस्त्रों को धारन की हुए, प्रभु श्री राम इन भव्य तस्वीरों में नजर आ रहे हैं, दुग दबिशेक किया जा रहा है, और फू आध्या रुकिदा रिकाता म सस्तोसमत भोताम, मधुराम नंशवेप्रभाम रध्या नेतं मयादेव स्थानार्थं प्रति घ्रियताम भगवते स्री राम शन्रायन महा रष्थ्थान्यानं शमर्पयामि तारिस्थानांते सुद्ध्योर्गस्णानं सुद्धोरकस्तानांते पनियन्यरं शवरपयामे जो निर्ग्रेते स्रेतो ग्रेतं वस्याधामा शेप्यमानं नारायडं निर्मलमादी देवं तो आनिमेशन के जरीया आपको दिखा रहे हैं कि आज किस तरीके से भगवान ज्राम का सूरे तिलक होना है ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने हैं पहला ट्राल जब किया गया था और पांच मिनट तक ललाट पर सूरे की जो किड़ने हैं वो ठहरेंगी प्रान प्रतिश्चा के बाद पहले जनमोचो पर सूरे अभिशेक आज होगा प्रभूश्री राम का और उससे पहले आयोध्या में मंत्रो चारण के साथ विदिवद, पूजापाच, पुजारियों ने शुरू किया भक्तों की भारी भीड आयोध्या में देखी जारी है दोपहर 12 बच कर 16 मिनट तक यहाँ पर सूरे की जो किरने हैं वो प्रभूश्री राम का सूरे अत्यलक करेंगी बिलकुल दोपहर 12 बचे कर वो समय होगा जब 4 से 5 मिनट के लिए प्रभूश्री राम के मस्तक पर उनके मुकमंडल पर जो सूरे की किरने हैं वो पढ़ेंगी और उनका जो मुकमंडल है वो प्रकाश्मान होगा साथी साथ वो तस्वीर है बहुत खास होगी जो देश भर की तमाम सूरे मंदिर है जो जैन मंदिर है वहाँ पर ये पूरा जो मेकानिजम होता है लेकिन इस बार ये तस्वीर बहुत खास है क्योंकि मंदिर निर्मान के बाद श्री राम के जन्मस्तान पर ये पर्व मन रहा है और साथी साथ आज सूरे तिलक प्रभू श्री राम के धाम में मौझूद है नितीश आज प्राण प्रतिशा के बाद पहले जर्मोटसव की तस्वीरे आयोध्या से जो सामने आ रही हैं दर्शकों को दिखाईए क्या तैयारी विश्रेश तोर पे आज राम भक्तों के लिए आयोध्या में की गई है पूलों से सजा हुआ द्वार दिखा रहा हूँ देखे पीछे ये पूलों से सजा हुआ जो द्वार है इसी द्वार से जो भक्त है वो राम लला के मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं और भक्तों में उच्छा किस तरे का उच्छा जो एक भक्त हमारे साथ है किस तरे का गीत गा रहा है अभी आप बोल रहे थे क्या गीत है राम नाम के हीरे मोती राम नाम के हीरे मोती में बेच राओं गली गली लेलोरे कोई राम का प्यारा लेलोरे कोई राम का प्यारा शुर्न चाओं गली गली बोलो राम बोलो राम बोलो राम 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 देश में राम नौमी के दूम है लेकिन आयोध्या भगवान श्री राम की जन्म भूमी थी बारा बजे के बाद वो शुब मुर्थ कहा जा रहा है जिसमें सूर्य अभिशेप होगा कितना इंतजार उच्छण बहुत वो तो बहुत इतना उच्छाव आता है कब राम लाला की दर्सन करेंगे और र मयित्这 मंतरी है मैं प्रणाम करता हूँ पूरी तरह से सबको प्रणाम करते हुए भगवान श्री Billboard को प्रणाम करने के लिए पहुच गया है और देखें ये फूलों की साथ सज्जा आपको दिखाई दे रही है मंदिर परिसर हो या फिर मुख्यद्वार हो हर ओर आपको ये फूलों की साथ सज्जा दिखाई देगी पूरी ऐयोध्या इस समय फूलों से सजी हुई है और जो भक्त है वो इस आकरशड को अपने नजरों में कही न कहीं बढ़ाते हुए लितीश राम उचसफ की भव्य और दिव्य तस्वीरे जी नियूस प्रमुक्ता के साथ दिखा रहे हैं दिखाता रहेगा आप इस बड़ी कवरेज के माध्यम से जानकारी तो ये भी सामने आई है कि जो जिन्होंने प्रतिमा का निर्मान किया है अरुन योगी राज वो खुद योध्या धाम पहुंचे हैं वो भी इस पूरे कारिक्रम में खुद को शामिल करेंगे तो नजारा बहुती दिव्य भाव योगा और दुनिया से अलग होगा तो किस तरह से विवस्थ संतों के साथ कई बड़े अगर बात करें तो नेता भी शामिल है वो सभी यहां पर पहुँचेंगे रामलला के दर्शन करने के लिए और जिस वक्त वो शुब घड़ी है यानि जब मस्तक को सूरी की किरने पर्श करेंगी तो जो सूरिया विशेख होगा तो उस दोरान ये खट और वी आइपी है इसके साथ बात करें तो आज विएपी के दर्शन प् next से रोख है agers नहीं हो रहा है अर आम भक्त को यहां पर दर्शन दिया जा रहा है और ये कह दिया गया है कि कई भी वी आईपी यहां पर दर्शन वी आईपी दर्शन नहीं होगा ब्यवस्थाओं की बात कर ले तो भक्तों के आगमन को देखते हुए यहां पर रेट कार्पेट बिचाए गये थे ताकि अगर जब धूप हो अभी दिन चड़े तो उनके पाउं न जले इसके अलाबा जो म स्क्रीन लगाई गई है पूरे आयोध्या नगर में जब सूर्य स्पर्श का जो विशेश मुहुर्थ है जब वो हो रहा हो तो जो अगर मंदिर परिसर के भीतर नहीं जा सका वो कहीं न कहीं बायोध्या के किसी कोने से वो डेड़ सो जो एलेटी लगे हुए उनके देखा भीड को काबू कर पाना ये सुचारू रूप से दर्शन लोगों को करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था प्रिशासन के लिए तो क्या इस बार विवस्था की गई है और खास करके महिलाओं बच्चों के लिए क्या कोई अलग से लाइन दर्शन करने के लिए कोई प्रवेश द्वार बनाए गए हैं जहां से लोग भीतर इंट्री लेंगे लाइन होगी प्रभू श्री राम के दर्शन करेंगे और बाकी तीर तस्तानों में हमने देखा है कि कुछ सेकेंड के लिए आप जा करके भीतर दर्शन कीजे और फिर आगे आप लाइन में चलते तो ऐसा कुछ वक्त यहां पर निर्धारित किया गया है जब आप गर्वग्री में प्रवेश करेंगे तो इतने सेकेंड के बाद आपको बाहर भी निकलना होगा देखिए वक्त देखिए ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं है जो भी भक्त है वो अपना जा रहे हैं अंदर और दर्शन करके खुद गोई स्वता बाहर आ जा रहे हैं लेकिन तस्मीरें हम आपको दिखाते हैं जिस तरह से आप जिक्र कर रहे हैं कि भीड बहुत जादा हो गई थी और प्रशासन को कही न कहीं भीड नियंतरित करने में दिक्कत हो रहे थी तो इस बार ऐसी ब्यवस्थाए की गई है कि भीड उस तरह की अनियंतरित नहों आप आपको भीड जरूर दिखाई देगी लेकिन उस तरह की भीड नहीं दिखाई देगी जो नियंतरण को खो सके तो भीड है लेकिन और नियंतरित भीड आपको नहीं दिखाई देगी और जिस तरह से ब्यवस्थाए की गई है तो अगर आपको बात कर ले तो एंट्री पॉइंट है और उन एंट्री पॉइंट पर साप तोर पर कह दिया गया है कि जो भी सुरक्षा कर्मी मौजूद हो कोई भी फोर्विलर अंदर आने न दे यानि चार पहिया वहां अंदर आने में पूरी तरह से प्रति बंदित है और इसके अलावा जब आप अयोध्या नगर के रास्ते पर नहीं दिखाई देगा सिर्फ पैदर चलने वाले आपके पास श्री राम का उत्सव है श्री राम के धाम से सबसे बड़ी कवरे जी नियूस की जारी है क्योंकि सूरे वंशी के सूरे तिलक का ये भव्य दिव्य मौका है लिहाजा इस तस्वीरे बहुत ही ख गहंते 21 मिनट का समय बाकी है जब 12 बजे से 12 बचकर 4 मिनट तक निरंतर 4 मिनट तक प्रभू के ललाट पर सूरे की किरने पढ़ेंगी और उनका जो ललाट है जो उनका मुकमंडल है वो पूरी तरह से प्रकाश मान होगा और इसी को सूरिय अभिशे कहते हैं और इसी पर ज खुबसुरत फूलों के साथ सजाया गया है और अलग-अलग किस्म के भोग प्रभु श्री राम को आज इस राम नौमी के परव पर लगने जा रहे हैं बहुत ही भव्य तस्वीरे श्री राम के धाम अयोध्या धाम से आती हुई तो आप देख सकते हैं तो 56 प्रकार के भोग आज प्रभु को लगाए जाएंगे ये साथ ही मंदिर निर्मार के बाद ये पहला मौका है ये पहली बार है जब स्री राम के जंगस्तान पर ये पर्व बन रहा है हुआ है झाल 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 वाट झाल सुनेल जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे आयोधिया तो हर किसी के मूँ से मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर राम लला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गए बाइस जनवरी के बाद और आज तो उच्छा की तस्वीरे सामने आ रही हैं क्या कहेंगे आप सुनेल जी मैंने भी वो कस्ट दुखता है और वो दुख मैंने भी देखा है मेरी पे आखे नम हो गए थी जब मैं लास्ट टाइम मदब के हो गया एक उमर्खा से ज़ाद ही हो गया है जब मैंने उनको टेंट में देखा था मुझे बहुत दुख होता था कि भारत देश चो हमारा राम चंद्र के सियावर राम चंद्र के साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोषणाय की है आपका बिदली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का अईतिहासिक अउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखिर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोत्सव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र बोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधबुद रिश्य था ये वग्यानिक लिहास से इंजीनिनिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आ अक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके समुक है ये अधबुत है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविश्यती तो कई बार है लेकिन भूतो तो नहीं थी इससे पहले भूतो ना भविश्यती कहते हैं लेकिन भविश्य में तो आप कई बार देखे ये जो तेज है भगवान के बाते का और अब देखिए सोहर गीत गाय जा रहे है जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाय जाते है बदाई गाय जाते है और अब भगवान के प्राकट्य पर भी सोहर गाय जा रहे है प्रभु श्री राम लला का प्राकट हो चुका है प्रभु श्री राम लला का प्राकट हो चुका है प्रभु श्री राम लला का प्राकट हो चुका है अपने नव्य रूप में दिव्य रूप में जिनको कहते हैं आदी अनादी अनन्त अखंड और उनके मस्तक पर साक्षात मारतंड इस वक्त आप विभूशित होते हुए देख रहे हैं और ये अद्भुत द्रिश्य है राम डला का सूर्य तिलक किस तरह से संपन्न हुआ उसको आप इस वक्त देख सकते हैं और राम ये बहुत जरूरी है द्रश्य को ये जानकारी देना भी कि सूर्य तिलक आखिर क्यों जरूरी क्यों महत पुण और ये इसलिए क्योंकि भगवान राम खुद भी सूर्य के उपास ना करते रहे हैं और महर्शी अगस्तिर जी ने भी उन्हें ये कहा था कि अगर आपको लंका पती रावन पर विजय पानी हैं तो आपको सूर्य के उपास ना करनी होगी और उसका एक उधारन आज देखिए आप और यहीं वज़ाए कि सूर्य तिलक का महत्व आज पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं बिलकुल और मैं चाहता हूँ पवन सिना जी आप वरलन जो है मुझे माफ कीज़ा सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सूर्य तिलक और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं तो लक्षमन जी को प्रणाम सुनील जी बहुत-बहुत स्वागत आपका जीनियूस पर और ये दिर्श्य जब आप देख रहे हैं वैसे तो हम देखते रहें सीरियल में धारवाहिक में कि माथे पर जो सूर्य वंशी है वो सूर्य का चिन्न लगाते थे जो चंदर वंशी है वो चंदर का चिन्न लगाते थे वो टीका होता था लेकिन जब आप साक्षात बगवान सूर्य को औराम डला के माथे पर देख रहे हैं तो कैसी अनुभूती हो रही है इसका वर्णन में शब्दों मैं नहीं कर सकता पर मैं कहूँगा कि ये बहुत ही अच्छी सी जिस्थन से ये सूर्य इतलक लगाया जा रहा है सुनेल जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे आयोध्या तो हर किसी के मूँसे मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर रामलला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गए बाइस जन्वरी के बाद और आज तो अच्साह की तस्वीर सामने आरही है क्या कहेंगे अप सुनेल जी मैंने भी वो कस्ष्टा है और वो दुख मैंने भी देखा है मेरी पर आखें नम हो गए थी जब मैं लास्ट ताइम कि उन्होंने इतना भवी मंद्र बनाया और मैं प्रांट रपिस्था का हिसा भी था तो मेरे बहुत अच्छा लगा और एक बहुत बड़ा उस सब्सक्राइब आई थी एक बहुत अच्छा विश्वास जागा है देश्वासियों में और मैं उसके लिए इस सरकार को जो मु बड़ी चेतना और उर्जा के साथ उनसे कहा था कि हम सूर्यवन्ष के लोग हैं और ऐसे ऐसे चोटे धनुशों को तोड़ने में घवराते नहीं हैं तो सूर्यवन्ष से जो श्री राम चंद्र जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सकें सूर्यवन्ष का जो कनेक्शन बहुत पुराना है कई मेरे खाल से कुछ राम जी के या मत्रद दिखा है उससे मेरे खाल से 15, 20, 25, 30 पीडियां से कनेक्शन जला आ रहा है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्व रखता है प्योर्टी का सिंबल है और जहां पर कहा जाता कि जिसमें सब गुराईयां का दहन हो जाता है तो मेरे खाल से इससे पड़ा सूर्य वंशी होने का क्या हो सकता कि राम जी का जो चरित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की जुटी नहीं रही है कमी नहीं रही है और वो हम आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंच रहे थे मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं अगर इसके वग्यानिक महत्व की बात करें तो यह बहुत जादा है आज सूर्य तिलाक उसी की बलबूते हो पाया है और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे मंदिर के निर्मान को लेकर अभी कुछी टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द अगर आप कहना चाहें कि इतना अच्छा इतना अजबुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है वो आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत डेफिनेटली बहुत लगई है पर ये कहा जाता है कि अजार साल तक बड़े से बड़े भुकम बाएंगे आंधी आएगी या तुपान आएंगे तो भी इस मंदिर को हिवा नहीं पाएंगे और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोगे का मतलब कि जरा सा भी यूज नहीं हुआ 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 जी जी बहुत बहुत धनिवाद बहुत बहुत शुक्रिया सुनी जी हमारे साथ जुडने के लिए आपका बहुत बहुत आभार हमारे साथ सरजन पाल जी ये भी इस वक्त है और सरजन जी जब आप देख रहे हैं हमने ऐसा सोचा था लेकिन इतना बड़ी अगर हम देखें तो ये एक आसान काम नहीं था और इसके कुछ कारण है इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में दो चीजे समझनी आवशा के फिर आप सब समझ जाएंगे पहला तो यह कि धरती जो है सूरज को सीधा फेस करती है तो उसका जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं होता वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाग किलोमीटर का अंतर आता है हाइस पॉंट यानि फार्दिस्ट पॉंट और जो सबसे नजदीक पॉंट है उसके बीच में इसका मतलब सूर्य आकाश में इस्ट वेस्ट भी मूव कर अब यह सोचिए कि जो हमारी राम नव्मी आती है वो चंद्रमा के कालेंडर पर बेस्ट है और सूर्य चलता है अपने कालेंडर से सोलर कालेंडर से इसका मतलब कि राम नव्मी जो इस साल आज पढ़ रही है और अपनी बात पूरी करें आप जी सूर्य जो है इस साल जो राम नव्मी आज पढ़ रही है पिछले साल 30 मार्च को पढ़ी थी इसका मतलब जो सूर्य का पॉजिशन है वो हर राम नव्मी में बदलता रहेगा और इसलिए जो उपकरण है इसकी जो चुनोती है वो और बढ़ जाती है क्योंकि एक चद्रमा साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोशनाय की है आपका बिजली बिल जीरो आए इसके लिए कमदाम पर सोलर आज राम नव्मी का एकिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भग्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोत्सव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बनिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर केले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधुद रिश्य था ये वग्यानिक लिहास से इंजीनरिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप कह सकते हैं और आध्यात्मिक लिहास से भी बहुत ही महतुपूर पल और इसको जरा देखिए किस तरह से राम लला का आदित्या अभिशेक हुआ कैसे आप देख रहे हैं ये मनमोहक चवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके सम्मुक है ये अद्भुत है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविशेती तो कई बार है लेकिन भूतो तो नहीं थी इससे पहले भूतो ना भविशेती कहते हैं लेकिन भविशे में तो आप कई बार देखेंगे लेकिन इससे पहले पात सो वर्षों का इंतजार और उस वक्त भी जब भगवान का मंदिर था ये विवस्था थी की नहीं थी ये नहीं कहा जा सकता मंदिर अवशे इसी जगा पे था लेकिन ये देखिए ज़र ये जो तेज है भगवान के माथे का और अब देखिए सोहर गीत गाय जा रहे है जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाय जाते है बधाई गाय जाते है और अब भगवान के प्राकटे पर भी सोहर गाय जा रहे है प्रभु श्री राम लला का प्राकटे हो चुका है प्रभु श्री ले इस वकत आप देख रहे हैं अपने नवी रूप में दिब्वे रूप में जिनको कहते हैं आदी अनादी अनन्त अखंड और उनके मस्तक पर साक्षात मारतंड इस वकत आप विभूशत होते हुए देख सकते हैं तो यह बहुँत जरूरी है कि सूरे तिलक आखिर क्यों जरूरी क्यों है और यह इसलिए क्योंकि भाब्वान राम खुद भी सूरे की उपासक रहे हैं प्रति दिन वह सुरे की उपासना करते रहे और महर्शी अगस्ति जी ने भी उनहें यह कहा था कि अगर आपको लंका पती रावन पर विजय पानी है तो आपको सूरे के उपास ना करनी होगी और उसका एक उधारन आज देखिए आप और यही वज़ाए कि सूरे तिलक का महत्व आज पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी रामभक्त देख रहे हैं तस पूरे के उपासक रहे हैं सुबह सुबह राम हम बात भी कर रहे हैं इसको लेकर बिलकुल और मैं चाहता हूँ पवन सिना जी आप वरलन जो है मुझे माफ कीजिका सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जोड़ गये हैं और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सूर्य तिलक और उनके साथ परचाय की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं तो लक्षमन जी को प्रनाम सुनील जी बहुत-बहुत स्वागत आपका जीनी उस पर और ये दृष्टिज़ जब आप देख रहे हैं वैसे तो हम देखते रहें सीरियल में धारवाहिक में कि माथे पर जो सूड्य वनशी हैं वो सूड्य का चिन्दन लगाते थे जो चंडर वनशी हैं वो चंडर का चिन्दन लगा सुनेल जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे आयोधिया तो हर किसी के मूह से मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर राम लला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गए बाइस जन्वरी के बाद और आज तो अच्छा की तस्वीरे सामने आ रही है क्या कहेंगे आप सुनेल जी मैंने भी वो कस्ष्ट है और दूख मैंने भी देखा है मेरी पर आँकें नम हो गए ती जब मैं लास्ट टाइम मदब्दी हो गया है गज़ बारा साल हो गए इस बात को, ज्यादा ही हो गए हो गए, जब मैंने उनको टेंट में देखा था, मुझे बहुत दुख होता था कि भारत देश जो हमारा अपना देश है, हमारी अपनी संस्कृत ही है, यहीं पे हमारे भगवान को, हमारे आजर, जो आजर्णी है, उनक इतना भवी मंदर बनाया और मैं प्रांट करतिस्ठा का हिसा भी था, तो मेरे बहुत अच्छा लगा और एक बहुत बड़ा उस सब की फीलिंग आई थी, एक बहुत अच्छा विश्वास जगा है देश वाक्सियों में, और मैं उसके लिए इस सरकार को, जो मुझे जी की स सरकार, उसको बहुत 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 बन्यवाद से था, थोड़ा सा मुश्किल सवाल है सुनिल जी और थोड़ी याददाष्ट का भी, क्यूंकि आप जब परशुराम जी से समबात कर रहे थे, तो उस वक्त भी आपने बड़ी चेतना और उरजा के साथ उनसे कहा था कि हम स सूर्य वंश का जो कनेक्शन बहुत पुराना है, मेरे खाल से कुछ राम जी के या जब मतलब दिखा है उसे, मेरे खाल से 15, 25, 30 पीडियां से उसे कनेक्शन जला आ रहा है, और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्वर रखता है, प्योर्टी का सिंबल है, और जहां पर कहा जात है कि जिसमें सब गुराईयों का दहन हो जाता है, तो मेरे खाल से इससे पुड़ा सूर्य वंशी होने का, क्या हो सकता है कि राम जी का जो चरित रहा है, उनमें कोई भी, किसी भी तरह की तुटी नहीं रही है, कमी नहीं रही है, और वो हमारे एक आदर्श है, मेरे खाल से हर भार्ती के लिए भार्ती क्या मैं करते हो कि पूरी दुनिया पूरा जो इंसानी समाज है उसके लिए वो आधर्श होने चाहिए तो कि हर इंसान चाहता है कि राम जैसा पुत्र हो राम जैसा पत्ती हो राम जैसा भाई हो राम जैसा साथी हो तो पूरी वंशीयों का मेरे ख असुनियल जी मेरा या आखरी सवाल होगा क्योंकि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रा में शामिल होने के लिए पहुंचे थे मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के कागई पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं अगर इसके वेग्यानिक महत्व की बात करें तो यह बहुत जादा है आज सूर्य तिलाक उसी की बल्बूते हो पाया है और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे मंदिर के निर्मान को लेकर अभी कुछी टाइम बात पूरा भी हो जाएगा ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द अगर आप कहना चाहें या पुपान आएंगे तो भी इस मंदिर को हिवा नहीं पाएंगे और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोवे खा मतलब कि जरा सा भी यूज नहीं हुआ हो जी जी बहुत बहुत धनिवाद बहुत बहुत शुक्रेया सुनी जी हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत आभार तो ये एक आसान काम नहीं था और इसके कुछ कारण है इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में दो चीजें समझनी आवशा के फिर आप सब समझ जाएंगे पहला तो ये कि धर्ती जो है सूर्य को सीधा फेस नहीं करती वो अपनी धुरी पे साड़े तेईस डिग्री जुकी होती है और इसकी वज़े से आकाश में जो सूर्य होता है वो नौर्ट साउथ मूव करता है साल के तीन सो पैसेट दिन को अगर हम आकरण करें तो दूसरा ये कि धर्ती जब सूर्य की परिक्रमा करती है तो उसका जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं होता है वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाख किलोमीटर का अंतर आता है हाइस पॉइंट यानि फार्देस्ट पॉइंट और जो सबसे नजदीक पॉइंट है उसके बीच में इसका मतलब सूर्य आकाश में इस्ट वेस्ट भी मूव करता है साल के अगर 365 दिन देखे तो अगर हम साल में कैमरा लगा दें और सूर्य की पोजिशन ट्रैक करें हर रोज एकी समय पर तो सूर्य आठ का आकार बनाता है आठ का आकार आठ नंबर जो अंग्रेजी में होता है उसका आकार बनाता है इस फिनॉमना को हम एनालेमा बोलते हैं जो एनालेमा का फिनॉमना है इसकी वज़े से सूर्य आकाश में आठ का आकार बनाता है अब यह सोचिए कि जो हमारी राम नवमी आती है वो चंद्रमा के कलेंडर पर बेस्ट है और सूर्य चलता है अपने कालेंडर से इस साल आज पड़ रही है अपना माई के एक बार तीक कर लीजेगा और अपनी बात पूरी करें आप जी सूर्य जो है इस साल जो राम नवमी आज पड़ रही है पिछले साल 30 मार्च को पड़ी थी इसका मतब जो सूर्य का पॉजिशन है वो हर राम नवमी में बदलता रहेगा और इसलिए यह जो उपकरण है इसकी जो चुनोती है वो और बढ़ जाती है विल्कुर्ट कि एक चद पर तिलख लगेगा वो अलग अलग समय पर लगेगा सियावर राम चंद्र के सियावर राम चंद्र के साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोशनाय की है आपका बिदली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का अईतिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलक करके उनका जन्मोचव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर केले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी इस्रेयली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधुद रुष्य था ये वग्यानिक लिहास से इंजीनरिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप कह सकते हैं और आध्यात्मिक लिहास से भी बहुत ही महतुकूर पल और इसको जरा देखिए किस तरह से राम लला का आदित्य अभिशेक हुआ कैसे आप देख रहे हैं ये मनमोहक चवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके सम्मुक है ये अद्बुत है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविशेती तो कई बार है लेकिन भूतो तो नहीं थी इससे पहले भूतो ना भविशेती कहते हैं लेकिन भविशे में तो आप कई बार देखेंगे लेकिन इससे पहले पात्सो वर्षों का इंतजार और उस वक्त भी जब भगवान का मंदिर था ये विवस्ता थी की नहीं थी ये नहीं कहा जा सकता मंदिर अवशे इसी जगा पह था लेकिन ये देखेंगे ज़र ये जो तेज है भगवान के माथे का और अब देखेंगे सोहर गीत गाय जा रहे है जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाय जाते है बधाई गाय जाते है और अब भगवान के प्राकटे पर भी सोहर गाय जा रहे है प्रभुश्री राम लला का प्राकट हो चुका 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 है प्रभुश्री रा और राम ये बहुत जरूरी है दर्शकों को ये जानकारी देना भी कि सूरे तिलक आखिर क्यों जरूरी, क्यों महत्वपूर्ण, और ये इसलिए क्योंकि भगवान राम खुद भी सूरे की उपासक रहे हैं, प्रते दिन वो सूरे की उपासना करते रहे, और महर्शी अगस्ते जी ने भी उन्हें ये कहा था कि अगर आपको लंका पती रावन पर विजय पानी हैं, तो आपको सूरे की उपासना करनी होगी, और उसका एक उधारन आज देखिए आप, और यही वज़ाए कि सूरे तिलक का महत्व, आज पूरे दुनिया इस वक्त, पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं, तस्वीरे आपके सामने, और यह जो आप चमकता हुआ तिलक देख रहे हैं, हीरा जड़त यह तिलक है, जो कि रामेश्वरम से आया है, और भोले नात और भगवान राम का भी एक बहर अच्छा कनेक्शन रहा है, एक दूसरे राम लला का हम देख रहे हैं, इस वक्त सूर्य तिलक और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं, तो लक्षमन जी को प्रणाम सुनील जी बहुत-बहुत स्वागत आपका जीनी उस पर, और ये दृश्ची जब आप देख रह है, सीरियल में, धारवाहिक में, कि माथे पर जो सूर्य वंशी है, वो सूर्य का चिन्न लगाते थे, जो चंदर वंशी है, वो चंदर का चिन्न लगाते थे, वो टीका होता था, लेकिन जब आप साक्षात, भगवान सूर्य को राम लला के माथे पर देख रहे हैं, तो कैस इसके लिए मैं जिसने भी ये सोचा है उसको बहुत-बहुत धन्यवाद पहुंगा कि ये सूरी वंशी कहला थे तो सूरी उतलक से अगर उनका वाशिरवाद है आज जनमुस्व पर इससे बड़ी बाद पुरिश्च और हो नी सुनिया जी इसके पहले जब राम नवमी पर र कि अधार की तस्वीरे सामने आ रही है क्या कहेंगे आप सुनियल जी इसके अधारत देश जो हमारा अपना देश हमारी अपनी संस्कृति है यहीं पर हमारे भवान को हमारे आजर जो आजर्णी है उनको इस तरह से रहना पर लागा है और जो करेंट सरकार है मैं उसका बहुत बहुत धिन्यवाद करूँगा कि उन्होंने इतना भवी मंदर बनाया और मैं प्रांट करतिस्ठा का हसा भी था तो मेरे बहुत अच्छा लगा और एक बहुत बढ़ा उससर की फिलिंग आई थी एक बहुत अच्छा मिश्वास जागा अच्छा है देश वासियों में और मैं उसके लिए इस सरकार को जो मुदी जी की सरकार उसको बहुत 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 भी थोड़ा सा मुश्किल सवाल है सुनील जी और थोड़ी याददाश्त का भी क्यूंकि आप जब परश्वराम जी से संबात कर रहे थे तो उस व वंश से जो श्री राम चंद्र जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सकें कि सूर वंश का जो कनेक्शन बहुत पुराना है मेरे खाल से कुछ राम जी के या मतरत दिखाया उसे मेरे खाल से 15, 25, 30 पीडियां से कनेक्शन जला आ रहा है और सूर जो है वैसे भी काफी महतुर रखता है प्योर्टी का सिंबल है और जहां पर कहा जाता है कि जिसमें सब बुराईयां का धहन हो जाता है तो मेरे खाल से इससे पड़ा सूर्व अंशी होने का क्या हो सकता है कि राम जी का जो चरित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की जुटी नहीं रही है तमी नहीं रही है और वो हमारे एक आदर्श है अब मेरे खाल से हर भारती के लिए भारती क्या मैं करते हो समझता हूं कि पूरी दुनिया पूरा जो इंसानी समाज है उसके लिए वो आदर्श होने चाहिए तो कि हर इंसान चाहता है कि राम जैसा पुत्र हो राम जैसा पत्ती हो राम जैसा भाई हो राम जैसा साथी हो त मेरे ख्याल से इससे बड़ी महत्व कोई और हो नहीं सब्सक्राइब असुनील जी मेरा यह आखरी सवाल होगा क्योंकि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे थे मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के मंदिर को लेकर कुछी टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द आप कहना चाहें कि इतना अच्छा इतना अद्भुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है वो आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत डेफिनेटली बहुत लगई है पर यह कहा जाता है कि अजार साल तक बड़े से बड़े भुकम पाएंगे आंधी आएगी यह पुपान आएंगे तो भी इस मंदिर को हिवा नहीं पाएंगे और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोगे का मतलब की जरा सा भी यूज नहीं हुआ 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 जी जी बहुत बहुत धनिवाद बहुत शुक्रिया आसुनी जी हमारे साथ जुडने के लिए आपका बहुत बहुत आभार हमारे साथ सरजन पाल जी अभी इस मक्त है और सरजन जी जब आप देख रहे हैं हमने ऐसा सोचा था लेकिन इतना बड़े एक्जेक्यूशन होगा इसके पीछे की साइंस क्या है ये जो आज हमने देखा ये भारत की संस्कृती इतिहास आस्था आध्यात्न और विज्ञान एक साथ मिलकर क्या हासिल कर सकते हैं इसका एक और नमूना था ये जो एक विज्ञानिक दिश्टिकोंड से अगर हम देखें तो ये एक आसान काम नहीं था और इसके कुछ कारण इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में दो चीजन समझनी आवशा के फिर आप सब समझ जाएंगे पहला तो ये कि धरती जो है सूरज को सीधा फेस नहीं करती वो अपनी धुरी पे साड नहीं होता है वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाग किलोमेटर का अंतर आता है हाइस पॉइंट यानि फार्देस्ट पॉइंट और जो सबसे नजदीक पॉइंट है उसके बीच में इसका मतलब सूर्य आकाश में इस्ट वेस्ट भी मूव करता है साल के अगर 365 दिन देखें तो अगर हम साल में कैमरा लगा दें और सूर्य की पोजिशन ट्रैक करें हर रोज एकी समय पर तो सूर्य आठ का आकार बनाता है आठ का आकार आठ नंबर जो अंग्रेजी में होता है इस इस फिनॉमना को हम एनालेमा बोलते हैं कि जो एनालेमा का फिनॉमना है इसकी से सोलर कैलेंडर से इसका मतलब कि राम नवमी जो इस साल आज पड़ रही है इसका मतलब जो सूर्य का पोजिशन है वो हर राम नवमी में बदलता रहेगा और इसलिए जो उपकरण है इसकी जो चुनोती है वो और बन जाती है क्योंकि चद्रमा पे अधारत इवेंट राम मुश्किल काम है तो पहली कठनाई हमारी लिए चुनोती यह है अफकोस हमने उसको आज देखा और हर साल हमें इसको हर साल अलग-अलग समय पर इसलिए हम बात कर रहे थे कि जो मस्तक पर तिलक लगेगा वो अलग-अलग समय पर लाएगा सियावर राम चंडर के सियावर राम चंडर के साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोष्णाय की है आपका बिजली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का अईतिहासिक अउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखिर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोत्सव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र बोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इस पर्तम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूलिय तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधबुद रिश्य था ये वग्यानिक लिहास से इंजीनिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप कह सकते हैं और आध्यात्मिक लिहास से भी बहुत ही महत्वपूर पल और इसको जरा देखिए किस तरह से राम लला का आधित्या अभिशेक हुआ कैसे आप देख रहे हैं ये मनमोहक छवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आध्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात् सके निया जो तेज़ है भगवान के माते का अब देखिए तोहर गीत गाय जारे है जब आपके गर पे बच्चा ओओ तो सोहर गाय जाते है बढाई गाय जाते है अब भगवान के प्राकटे पर भी सोहर गाय जारे है में धूम मची है, सारी अयुद्या में धूम मची है, भारी है भीड अंग नया, अवध पुर बाजे पधैया हो, प्रभु श्री राम लडा का प्राकट हो चुका है, प्रभु श्री राम लडा का प्राकट हो चुका है, प्रभु श्री राम लडा का प्राकट हो चुका है, और उनके मस्तक पर साक्षात मार्तंड इस वक्त आप विभूशित होते हुए देख रहे हैं और ये अद्भुत द्रिश्य हैं। राम डला का सूर्य तिलक किस तरह से संपन हुआ उसको आप इस वक्त देख सकते हैं। और राम ये बहुत जरूरी है द्रिश्य को ये जानकारी देना भी कि सूर्य तिलक आखिर क्यों जरूरी हैं। ये पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं। तस्वीरे आपके सामने और ये जो आप चमकता हुआ तिलक देख रहे हैं। हीरा जड़त ये तिलक है जो कि रामेश्वरम से आया है। और भोले नात और भगवान राम का भी एक बहुर अच्छा कनेक्शन रहा है। एक दूसरे के उपासक रहे हैं सुबह सुबह राम हम बात भी कर रहे हैं। बिलकुल और मैं चाहता हूँ पवन सिना जी आप वरलन जो है मुझे माफ कीज़ा सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं। और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सुड्य तिलक और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं। तो लक्षमन जी को प्रणाम सुनील जी बहुत-बहुत स्वागत आपका जीनियूस पर और ये दिर्श्य जब आप देख रहे हैं। वैसे तो हम देखते रहें सीरियल में धारवाहिक में कि माथे पर जो सूर्य वंशी हैं वो सूर्य का चिन्न लगाते थे जो चंदर वंशी हैं वो चंदर का चिन्न लगाते थे वो टीका होता था। लेकिन जब आप साक्षात भगवान सूर्य को औराम डला के माथे पर देख रहे हैं तो कैसी अनुभूती हो रही है। सुनील जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे आयोध्या तो हर किसी के मूँ से मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर रामलला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गये 22 जनवरी के बाद और आज तो अच्सहा की त हो गयी थी जब मैं लास्ट ताइम मतलबे की हो गया एक उमरे घजबारा साल हो गया इस बात को जादा ही हो गया हुए तो मैंने उनको टेंट में देखा था मुझे बहुत दुख होता था कि भारत देश जो हमारा अपना देश से हमारी अपनी संस्कृत है यहीं पर हमारे को हमारे आजर जो आजर्णी हैं उनको इस तरह से रहना पड़ा है और जो करेंट सरकार है मैं उसका बहुत बहुत धिन्यवाद करूंगा कि उन्होंने इतना भवी मंदर बनाया और मैं प्रांट करतिस्था का हिसा भी था तो मेरे बहुत अच्छा लगा और एक बहुत सुनील जी और थोड़ी यादाश्त का भी क्यूंकि आप जब परश्राम जी से संबाद कर रहे थे तो उस वक्त भी आपने बड़ी चेतना और उर्जा के साथ उनसे कहा था कि हम सूर्यवंश के लोग हैं और ऐसे ऐसे चोटे धनुशों को तोड़ने में घबराते नहीं है तो सूर्यवंश से जो श्री राम चंदुर जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सकें सूर्यवंश का जो कनेक्शन बहुत पुराना है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्वर रखता है सबसंगर, और जहाँ पर कहा जाता है कि जिसमें सब गुराइया का धेन्धोर ही तो मेरे खेल से इससे पुड़ा सूर्य वंशी होने का क्या हो सकता कि राम जी का जो चलित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की जूटी नहीं रही है, कमी नहीं रही है और वो हमारे एक आदर्श है और मेरे खाल से हर भारती के लिए भारती क्या मैं कर तो समझता हूँ कि पूरी दुनिया पूरा जो इंसानी समाज है उसके लिए वो आदर्श होने चाहिए तो कि हर इंसान चाहता है कि राम जैसा फुत्र हो राम जैसा पत्ती हो राम जैसा कि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंच रहे थे मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं अगर इसके विज्ञानिक महत्व की बात करें तो यह बहुत जादा है आज सूर् अगर आप कहना चाहें कि इतना अच्छा इतना अजबुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है वह आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत लगई है पर यह कहा जाता है कि अजार साल तक बड़े से बड़े भूकम बाएंगे आंधी आएगी तुपान एंगे तो भी इस मंदिर को ह देखा मतलब की जरा सभी यूज नहीं हुआ हो जी जी बहुत बहुत धनिवाद बहुत बहुत शुक्रिया आसुनी जी हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत आभार हमारे साथ सरजन पाल जी यह भी इस वक्त है और सरजन जी जब आप देख रहे हैं हमने ऐसा सोचा था लेकिन इतना बड़े एक्जेक्यूशन होगा इसके पीछे की साइन्स क्या है यह जो आज हमने देखा यह भारत की संस्कृती इतिहास आस्था आध्यात्न और विज्ञान एक साथ मिलकर क्या हासिल कर सकते हैं इसका एक और नमूना था यह जो एक विज्ञानिक दिश्टिकोंड से अगर हम देखें तो यह एक आसान काम नहीं था और इसके कुछ कारण है इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में दो चीज़े समझनी आवशा के फिर आप सब समझ जाएंग दूसरा यह कि धरती जब सूर्य की परिक्रमा करती है तो उसका जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं होता वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाग किलोमीटर का अंतर आता है हाइस पॉइंट यानि फार्दिस्ट पॉइंट और जो सबसे नजदीक पॉइंट है उसके बीच में इसक आठ नंबर जो अंग्रेजी में होता है इस इस फिनॉमना को हम एना मेला अना लेमा बोलते हैं इसके वज़े से सूर्य आकाश में आठ आठ आपार बनाता है अब यह सोचिए कि जो हमारी राम नव्मी आती है वो चंद्रमा के कालेंडर पे बेस्ट है हिंदू कालेंडर प आठ पड़ रही है अपना माई के एक बार ठीक कर लीजगा और अपनी बात पूरी करें आप जी सूर्य जो है इस साल जो राम नव्मी आज पड़ रही है पिछले साल 30 मार्च को पड़ी थी इसका मतलब जो सूर्य का पोजिशन है वो हर राम नव्मी में बदलता रहेगा और इसलिए यह जो उपकरण है इसकी जो जो चुनोती है वो और बन जाती है क्योंकि एक चद्रमा पर अधारत इवेंट राम नव्मी को हमें सूर्य को ट्रैक करक करके बनाना है तो यह बड़ा मुश्किल काम है तो पहली कठनाई हमारे लिए चुनोती यह है अफकॉस हमन राम चंद्र की साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोषणाय की है आपका बिदली बिल जीरो आये इसके लिए कमदाम पर सोलर आज राम नव्मी का एटिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोच्षव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बनिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर केले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इसको हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधबुद रिश्य था ये वग्यानिक लिहास से इंजीनरिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप कह सकते हैं और आध्यात्मिक लिहास से भी बहुत ही महत्वपूर पल और इसको जरा देखिए किस तरह से राम लला का आदित्य अभिशेक हुआ कैसे आप देख रहे हैं ये मनमोहक चवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके समुक है ये अद्भुत है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविश्यती तो कई बार है लेकिन भूतो तो नहीं थी इससे पहले भूतो ना भविश्य अथी कहते हैं लेकिन भविश्य में तो आप कई बार देखेंगे लेकिन इस से पहले पात सो वर्षों का इंतजार और उस वक्त भी जब भगवान का मंदिर था ये विवस्ता थी की नहीं थी ये नहीं कहा जा सकता मंदिर अवश्य इसी जगापे था लेकिन ये देखिए ज़र ये जो तेज है भगवान के माते का और अब देखिए सोहर गीत गाय जा रहे है जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाय जाते है बधाई गाय जाते है और अब भगवान के प्राकट्य पर भी सोहर गाय जा रहे है प्रभुश्री राम लला का प्राकट्य हो चुका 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 है प्रभु और राम ये बहुत जरूरी है दर्शकों को ये जानकारी देना भी कि सूरे तलक आखिर क्यों जरूरी है क्यों महत्वपूर्ण और ये इसलिए क्योंकि भगवान राम खुद भी सूरे के उपास ना करते रहे और महर्शी अगस्ते जी ने भी उन्हें ये कहा था कि अगर तलक का महत्व आज ये पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम खुद देख रहे हैं तस्वीरे आपके सामने और ये जो आप चमकता हुआ तलक देख रहे हैं हीरा जड़त ये तिलक है जो कि रामेश्वरम से आया है और भोले नात और भगवान राम का भी एक अबर अच्छा कनेक्शन रहा है एक दूसरे के उपासक रहे हैं सुबह सुबह राम हम बात भी कर रहे हैं इसको लेकर बिलकुल और मैं चाहता हूँ पवन सिना जी आप वरलन जो है मुझे माफ कीजिए का सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं और भग उस पर और ये द्रिश्य जब आब देख रहे हैं वैसे तो हम देखते रहें सीरियल में धारा भाहिक में कि मात्य पर जो सुडियवन शी वो सूड्य का चिन्नि लगाते थे जो चंदर का चिन्नि लगाते थे वो टीका होता था लेकिन जब आप साक्शात भगवान सूडिय को राम डला के माथे पर देख रहे हैं तो कैसी अनुभूती हो रही है? सुनील जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे योध्या तो हर किसी के मूँ से मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर राम लला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गये 22 जनवरी के बाद और आज तो उच्सहा की त सब्सक्राइब करते हैं यहीं पर हमारे भगवान को हमारे आजर जो आजड़नी है उनको इस तरह से रहना पड़ा है और जो करेंट सरकार है मैं उसका बहुत-बहुत धिन्यवाद करूंगा कि उन्होंने इतना भवी मंदिर बनाया और मैं प्रांट रकिस्ठा का हिसा भी मैं बहुत अच्छा लगा और एक बहुत बड़ा उस सब्सक्राइब की फिलिंग आई थी एक बहुत अच्छा विश्वास जगा है देश वाक्सियों में और मैं उसके लिए इस सरकार को जो मुदी जी की सरकार है उसको बहुत-बहुत पहुत थोड़ा सा मुश्किल सवाल सुनील जी और थोड़ी याददाश्त का भी क्यूंकि आप जब परश्राम जी से संबाद कर रहे थे तो उस वक्त भी आपने बड़ी चेतना और उर्जा के साथ उनसे कहा था कि हम सूर्यवंश के लोग हैं और ऐसे ऐसे चोटे धनुशों को तोड़ने में घवराते नहीं हैं तो सूर्यवंश से जो श्री राम चंद्र जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सके हैं कि सूर्यवंश का जो कनेक्शन बहुत पुराना है मेरे खाल से कुछ राम जी के या जब मतवर दिखाया है उसे मेरे खाल से 15, 25, 30 पीडियां से कनेक्शन जला आ रहा है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महतुर रखता है प्योर्टी का सिंबल है और जहां पर कहा जाता है कि जिसमें सब बुराईयां का दहन हो जाता है तो मेरे खाल से इससे पड़ा सूर्य वंशी होने का क्या हो सकता है कि राम जी का जो चरित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की तुटी नहीं रही है कमी नहीं रही है और वो हमारे एक आदर्श है मेरे खाल से हर भारती के लिए भारती क्या मैंको च्मगांगता हो कि मेरे एक है मेरे खाल से मेरे चहल सहां करने सिरित्म है भारती लिए करनकर्म की और बीज़क्र आहपद कर स्वारियी है क्योंकि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रा में शामिल होने के लिए पहुंचे थे, मंदिर आपने करीब से देखा, और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं, अगर इसके वग्यानिक महत्व की बात करें तो ये बहुत जादा है, आज सूर्य तिलाक उसी की बल्बूते हो पाया है, और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे, मंदिर के निर्मान को लेकर अभी कुछी टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा, ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है, तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द अगर आप कहना चाहें? मैं कहूंगा कि इतना अच्छा इतना अध्भूत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है, वो आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत डेफिनेटली बहुत लगई है, पर ये कहा जाता है कि हजार साल तक बड़े से बड़े भूकम बाएंगे, आंधी आएगी या पुफान आएंगे तो भी इस मंदिर को हिवानी पाएंगे, और सुना है कि इसमें कोई सिमेंट का कोई लोगे खा, मतलब कि जरा सा भी यूज नहीं गुआ हो, जी जी बहुत बहुत धनिवाद, बहुत बहुत शुक्रिया सुनी जी हमारे साथ जुडने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, हमारे साथ सरजन पाल जी ये भी इसमक्त है, और सरजन जी जब आप देख रहे हैं, हमने ऐसा सोचा था, लेकिन इतना बड़े एक्जेक्यूशन होगा, इसके पीछे की साइन्स क्या है? ये जो आज हमने देखा, ये भारत की संस्कृती, इतिहास, आस्था, आध्यात्न और विज्ञान, एक साथ मिलकर क्या हासिल कर सकते हैं, इसका एक और नमूना था, ये जो एक विज्ञानिक दिश्टिकोर्ण से अगर हम देखें, तो ये एक आसान काम नहीं था, और इसके कुछ कारण है, इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है, उसके बारे में दो चीज़ें समझनी आवश्चा के, फिर आप सब समझ जाएंगे, पहला तो ये है कि धर्ती जो है सूरज को सीधा फेस नहीं करती, वो अपनी धुरी पे साड़े तेज़ डिग्री जुकी होती है, और इसकी वज़े से आकाश में जो सूर्य होता है, वो नौर्ट साउथ मूव करता है, साल के 356 दिन को अगर हम आकरण करें तो, दूसरा ये कि धर्ती जब सूर्य की परिक्रमा करती है, तो उसका जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं होता, वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाख किलोमीटर का अंतर आता है, इसका मतलब सूर्य आकाश में इस्ट वेस्ट भी मूव करता है, साल के अगर 365 दिन, देखें, तो अगर हम साल में कैमरा लगा दें और सूर्य की पोजिशन ट्रैक करें हर रोज एकी समय पर, तो सूर्य आठ का आकार बनाता है, आठ का आकार, आठ नंबर जो अंग्रेजी में होता है, उसका आकार बनाता है, इस फिनॉमना को हम एनालेमा बोलते हैं, जो एनालेमा का फिनॉमना है, इसकी वज़े से सूर्य आकाश में आठ का आकार बनाता है, अब यह सोचिए कि जो हमारी राम नव्मी आती है वो चंदरमा के कैलेंडर पे बेस्ट है हिंदू कैलेंडर पे बेस्ट है और सूर्य चलता है अपने सोलर कैलेंडर से इसका मतलब कि राम नव्मी जो इस साल आज पड़ रही है अपना माईक एक बार ठीक कर लिजगा और अपनी बात पूरी करें आप जी सूर्य जो है इस साल जो राम नगमी आज पड़ रही है पिछले साल 30 मार्च को पड़ी थी इसका मतलब जो सूर्य का पोजिशन है वो हर राम नगमी में बदलता रहेगा और इसलिए यह जो उपकरण है इसकी जो जो चुनोती है वो और बढ़ जाती है क्योंकि एक चद्रमा पर अधारत इवेंट राम नगमी को हमें सूर्य को ट्रैक करके बनाना है तो यह बड़ा मुश्किल काम है तो पहली कठनाई हमारे लिए चुनोती यह है अफकॉस हमने उसको आज देखा और हर साल हमें इसको हर साल अलग-अलग समय पर इसलिए हम बात कर रहे थे कि जो मस्तक पर तिलक लगेगा वो अलग-अलग समय पर लगेगा सियावर राम चंद्र के साथियो बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोशनाय की है आपका बिदली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का अइतिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में विराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलक करके उनका जन्मोच्षव अयोध्या के पवित्र नगरे में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधुद रिश्य था ये वग्यानिक लिहास से इंजीनरिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप कह सकते हैं और आध्यात्मिक लिहास से भी बहुत ही महतुकूर पल और इसको जरा देखिए किस तरह से राम लला का आदित्य अभिशेक हुआ कैसे आप देख रहे हैं ये मनमोहक चवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके समुक है ये अद्बुत है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविशेती तो कई बार है लेकिन भूतो तो नहीं थी इससे पहले भूतो ना भविशेती कहते हैं लेकिन भविशे में तो आप कई बार देखेंगे लेकिन इससे पहले पाथसो वर्शों का इंतिजार और उस वक्त भी जब भवान का मंदिर था ये विवस्ता थी कि नई थी ये नहीं कहा जा सकता मंदिर अवशे इसी जगापे था लेकिन ये देखिये ज़रा है ये जो तेज है भगवान के माते का और अब देखिए सोहर गीत गाय जा रहे है जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाय जाते है बधाई गाय जाते है और अब भगवान के प्राकटे पर भी सोहर गाय जा रहे है प्रभुश्री राम लला का प्राकट हो चुका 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 है प्रभुश्री राम और राम ये बहुत जरूरी है दर्शकों को ये जानकारी देना भी कि सूरे तलक आखिर क्यों जरूरी क्यों महत्वपूर्ण और ये इसलिए क्योंकि भगवान राम खुद भी सूरे के उपासक रहे हैं प्रते दिन वो सूरे के उपासना करते रहे और महर्शी अगस्ते जी ने भी उन्हें ये कहा था कि अगर आपको लंका पती रावन पर विजय पानी है तो आपको सूरे के उपासना करनी होगी और उसका एक उधारन आज देखिए आप और यहीं वज़ाए कि सूर्य तिलक का महत्व आज पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं तस्वीरे आपके सामने और ये जो आप चमकता हुआ तिलक देख रहे हैं हीरा जड़त ये तिलक है जो क वरलन जो है मुझे माफ कीज़ा सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सूर्य तिलक और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं तो लक्षमन जी को सूर्य का चिन्ने लगाते थे जो चंदरवन्शी हैं वो चंदर का चिन्ने लगाते थे वो टीका होता था लेकिन जब आप साक्षात भगवान सूर्य को राम लला के माथे पर देख रहे हैं तो कैसी अनुभूती हो रही है यह अद्बुत है यह मैं बतारों उन्हें कि इसका वर्णन में शब्दों मैं नहीं कर सकता पर मैं कहूंगा कि यह बहुत ही अच्छी सी जिस्थन से यह सूर्य इतलक लगाया जा रहा है और इसके लिए मैं जिसने भी यह सोचा है उसको बहुत-बहुत धन्यवाद सुनेल जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे आयोध्या तो हर किसी के मुझसे मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर रामलला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गए 22 जनवरी के बाद और आज तो उत्सहा की अधर तस्वीरे सामने आ रही है क्या कहेंगे आप सुनील जी इस अधर बहुत दूख होता था कि भारत देश जो हमारा अपना देश से हमारी अपनी संस्कृती है यहीं पर हमारे भवान को हमारे आजर जो आजर नी है उनको इस तरह से रहना पर लागा है और जो करेंट सरकार है मैं उसका बहुत बहुत धिन्यवाद को हूँगा कि उन्होंने इतना भवी मंदिर बनाया और मैं प्रांट कर्किस्ठा का हिसा भी था तो मेरे बहुत अच्छा लगा और एक बहुत बढ़ा उससर की फिलिंग आई थी एक बहुत अच्छा मिश्वा जागा है देश वासियों में और मैं उसके लिए इस सरकार को जो मुदी जी की सरकार उसको बहुत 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 था थोड़ा सा मुश्किल सवाल है सुनील जी और थोड़ी याददाश्त का भी क्यूंकि आप जब परश्वराम जी से समवाद कर रहे हैं तो सूर्य वंश से जो श्री राम चंदर जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सकें हैं और सूर्य जो है वैसे भी काभी महत्व रखता है। पयोड़ी का सिंबल है और जहा पर कहा जाता है कि जिसमें सब बुराइयां का धहन हो जाता है तो मेरे खाओ से इससे पुड़ा सूर्य वंशी होने का क्या हो सकता है कि कि राम जी का जो चरत रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की ढूटी नहीं रही है कमी नहीं रही है और वो हमारे आधर्ष है अब मेरे जहार से हर भारती के Lei भारती किया मैं करके को स alliancesता हूँ कि पूरी दुनिया पोरा जो इंसानी समाज है उसके लिए वो आदश होने चाहिए, तो कि हर इंसान चाहता है कि राम जैसा पुत्र हो, राम जैसा पत्ती हो, राम जैसा भाई हो, राम जैसा साथी हो, तो उभी वंचियों का मेरे खाल से इससे बड़ी इंपोर्टन से इससे बड़ी नहीं है कोई और हो नहीं सकते है असुनील जी मेरा ये आखरी सवाल होगा क्योंकि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे थे, मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं, अगर इसके वग्यानिक महत्वकी अज सूर्य तिलाक उसी की बल्बूते हो पाया है और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे, मंदिर के निर्मान को लेकर अभी कुछी टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा, ऐसे में अब अब बहुत करीब से देखा है, तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द आगर आप कहना मैं कहुंगा कि इतना अच्छा इतना अद्भुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है, वो आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत डेफिनेटली बहुत लगी है, पर ये कहा जाता है कि हजार साल तक बड़े से बड़े भुकम बाएंगे, आंधी आएगे, ये तुपान आएंगे तो भी इस मंदिर को हिला नहीं पाएंगे, और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोवे खा, मतलब कि जर्णा सा भी यूज नहीं हुआ हो, जी जी, बहुत बहुत धनिवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आसुनी जी हमारे साथ जुडने के लिए आपका बहुत बहु जातन और विज्ञान, एक साथ मिलकर क्या हासिल कर सकते हैं, इसका एक और नमूना था, ये जो एक विज्ञानिक दिश्टिकोंड से अगर हम देखें, तो ये एक आसान काम नहीं था, और इसके कुछ कारण है, इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है, उसके बारे में दो चीजन समझनी आवशा के, फिर आप सब समझ जाएंगे, पहला तो ये कि धर्ती जो है सूर्य को सीधा फेस नहीं करती, वो अपनी धुरी पे साड़े तेईस डिग्री जुकी होती है, और इसकी वज़े से आकाश में जो सूर्य होता है वो नौर्ट साउथ मूव करता है, साल के 365 दिन को अगर हम आकटन करें तो, दूसरा ये कि धर्ती जब सूर्य की परिक्रमा करती है, तो उसका जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं होता, वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाग किलोमेटर का अंतर आता है, हाइस पॉइंट यानि फ सूर आठ का आकार बनाता है, आठ का आकार, आठ नंबर जो अंग्रेजी में होता है, उसका आकार बनाता है, इस फिनॉमना को हम एनालेमा बोलते हैं, जो एनालेमा का फिनॉमना है, इसके वज़े से सूर आकाश में आठ का आकार बनाता है, अब ये सोचिए कि जो हमारी र कर लिजएगा और अपनी बात पूरी करें आप जी सूर्य जो है इस साल जो राम नगमी आज पड़ रही है पिछले साल 30 मार्च को पड़ी थी इसका मतब जो सूर्य का पॉजिशन है वो हर राम नगमी में बदलता रहेगा और इसलिए यह जो उपकरण है इसकी जो जो चुन अलग-अलग समय पर इसलिए हम बात कर रहे थे कि जो मस्तक पर तिलक लगेगा वो अलग-अलग समय पर लएगा सियावर राम चंडर के साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोषणाय की है आपका बिदली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का अइतिहासिक अउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखिर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोत्सव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र बोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दौरान और ये देखिए तस्वीरें जो इसकर हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूलिय तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधबुद रिश्य था ये वेग्यानिक लिहास से इंजीनिनिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप देख रहे हैं ये मनमूहग चवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके समुक है ये अधबुद है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविश्यती तो कई बार है लेकिन भूतों तो नहीं थी इससे पहले भूतों न वश्य इसी जगा पे था लेकिन ये देखिए ज़र ये जो तेज है भगवान के बाते का और अब देखिए सोहर गीत गाय जा रहे हैं जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाय जाते हैं बधाई गाय जाते हैं और अब भगवान के प्राकट्य पर भी सोहर गाय जा रह पुरबाजे पधाया हो उसको आप इस वक्त देख सकते हैं पुरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं तस्वीरे आपके सामने और ये जो आप चमकता हुआ तिलक देख रहे हैं हीरा जड़त ये तिलक है जो कि रामेश्वरम से आया है और भोले नात और भगवान राम का भी एक बहुर अच्छा कनेक्शन रहा है एक दूसरे के उपासक रहे हैं सुबह सुबह राम हम बात भी कर रहे हैं इसको लेकर बिलकुल और मैं चाहता हूँ पवन सिना जी आप वरलन जो है मुझे माफ कीज़ा सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं और भगवान राम लला का हम देख र और ये दिर्श्य जब आप देख रहे हैं वैसे तो हम देखते रहें सीरियल में धारवाहिक में कि माथे पर जो सूर्य वंशी है वो सूर्य का चिन्न लगाते थे जो चंदर वंशी है वो चंदर का चिन्न लगाते थे वो टीका होता था लेकिन जब आप साक्षात बगवा सुनेल जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे आयोध्या तो हर किसी के मूँसे मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर राम लला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गए बाइस जनवरी के बाद और आज तो अच्सहा की तस्वीर सामने आ रही है क्या कहेंगे अप सुनेल जी मैंने भी वो कस्ष्टा है और वो दुख मैंने भी देखा है मेरी पर आखें नम हो गए थी जब मैं लास्ट ताइम मदबगी हो गया एक मेरे घस बारा साल हो गया इस बात को ज्यादा ही हो गया है तो मैंने उनको टेंट में देखा था मुझे बहुत होगा कि उन्होंने इतना भवी मंदर बनाया और मैं प्रांट रपिस्था का हिसा भी था तो मेरे बहुत अच्छा लगा और एक बहुत बड़ा उस सब्सक्राइब की फीलिंग आई थी एक बहुत अच्छा विश्वास जागा है देश्वासियों में और मैं उसके लिए इ आपने बड़ी चेतना और उर्जा के साथ उनसे कहा था कि हम सूर्यवन्ष के लोग हैं और ऐसे चोटे धनुशों को तोड़ने में घवराते नहीं हैं तो सूर्यवन्ष से जो श्री राम चंद्र जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सकें सूर्यवन्ष का जो कनेक्शन बहुत पुराना है कई मेरे खाल से कुछ राम जी के या मतरत दिखा है उससे मेरे खाल से 15, 20, 25, 30 पीडियां से कनेक्शन जला आ रहा है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्व रखता है प्योर्टी का सिंबल है और जहां पर कहा जाता है कि जिसमें सब बुराईयां का दहन हो जाता है तो मेरे खाल से इससे पड़ा सूर्य वन्शी होने का क्या हो सकता कि राम जी का जो चरित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की तुटी नहीं रही है तमी नहीं रही है और वो हमारे एक आदर्श है अब मेरे खाल से हर भार्ती के लिए भार्ती क्या मैं करके समझता हूं कि पूरी दुनिया पूरा जो इंसानी समाज है उसके लिए वो आदर्श होने चाहिए तो कि हर इंसान चाहता है कि राम जैसा पुत्र हो राम जैसा पत्ती हो राम जैसा भाई हो राम जैसा साथी हो त प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंच रहे थे मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं अगर इसके विज्ञानिक महत्व की बात करें तो यह बहुत जादा है आज सूर्य तिला कुछी की बलबूते हो पाया है और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे मंदर के निर्मान को लेकर अभी कुछी टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द अगर आप कहना चाहें कि इतना अच्छा इतना अध्बुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है वो आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत डेफिनेटली बहुत लगई है पर यह कहा जाता है कि अजार साल तक बड़े से बड़े भुकम बाएंगे आंधी आएगी या तो फ़ान आएंगे तो भी इस मंदिर को हिवा नहीं पाएंगे और सुना है कि इसमें कोई सिमेंट का कोई लोगे का मतलब की जरा सा भी यूज नहीं हुआ हुआ जी जी बहुत बहुत धनिवाद ब इसके पीछे की साइन्स क्या है ये जो आज हमने देखा ये भारत की संस्कृती इतिहास आस्था आध्यात्न और विज्ञान एक साथ मिलकर क्या हासिल कर सकते हैं इसका एक और नमूना था ये जो एक विज्ञानिक दिश्टिकोंड से अगर हम देखें तो ये एक आसान काम नहीं था और इसके कुछ कारण है इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में दो चीज़े समझनी आवशा के फिर आप सब समझ जाएंगे पहला तो ये कि धरती जो है सूरज को सीधा फेस नहीं करती वो अपनी धुरी पे का अंतर आता है हाइस पॉइंट यानि फार्दिस्ट पॉइंट और जो सबसे नजदीक पॉइंट है उसके बीच में इसका मतलब सूर्य आकाश में इस्ट वेस्ट भी मूव करता है साल के अगर 365 दिन देखें तो अगर हम साल में कैमरा लगा दें और सूर के एक सूरी की प परनॉमना है इसके वज़े से सूर्य आकाश में आठा आता है अब यह सोचिए कि जो हमारी राम नव्मी आती है वो चंद्रमा के कालेंडर पे बेस्ट है हिंदू कालेंडर पे बेस्ट है और सूर्य चलता है अपने कालेंडर से सोलर कालेंडर से इसका मतलब कि राम नव्म है वो हर राम नगमी में बदलता रहेगा और इसलिए यह जो उपकरण है इसकी जो जो चुनोती है वो और बढ़ जाती है क्योंकि एक चद्रमा पर अधारत इवेंट राम नगमी को हमें सूर्ट को ट्रैक करके बनाना है तो बड़ा मुश्किल काम है तो पहली कठनाई हमारे लिए चुनोती है अफकोस हमने उसको आज देखा और हर साल हमें इसको हर साल अलग-अलग समय पर इसलिए हम बात कर रहे थे कि जो मस्तक पर तिलक लगेगा वो अलग-अलग समय पर लेगा सियावर राम चंद्र के सियावर राम चंद्र के साथ्यों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोशनाय किये है आपका बिजली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का एटिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोत्सव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बनिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधुद रिश्य था ये वैग्यानिक लिहास से इंजीनरिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप कह सकते हैं और आध्यात्मिक लिहास से भी बहुत ही महत्वपूर पल और इसको जरा देखिए किस तरह से राम लला का आदित्य अभिशेक हुआ कैसे आप देख रहे हैं ये मनमोहक चवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके सम्मुक है ये अद्भुत है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविशेती तो कई बार है लेकिन भूतो तो नहीं थी इससे पहले भूतो ना भविशेती कहते हैं लेकिन भविशे में तो आप कई बार देखेंगे लेकिन इससे पहले पात्सो वर्षों का इंतजार और उस वक्त भी जब भगवान का मंदिर था ये विवस्ता थी की नहीं थी ये नहीं कहा जा सकता मंदिर अवशे इसी जगा पे था लेकिन ये देखिये ज़र ये जो तेज है भगवान के माते का और अब देखिए सोहर गीत गाय जा रहे है जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाय जाते है बधाई गाय जाते है और अब भगवान के प्राकटे पर भी सोहर गाय जा रहे है प्रभुश्री राम लला का प्राकटे हो चुका है प्रभुश्री इस वक्त आप देख रहे हैं अपने नवह रूप में दिव्वय रूप में जिनको कहते हैं आदी अनादी अनंत अखंड और उनके मस्तक पर साक्षात मारतंड इस वक्त आप विभूशित होते हुए देख अद्भुक द्रिश्य है राम लला का सूर्य तिलक किस तरह से संपन हुआ उसको आप इस वक्त देख सकते हैं और राम ये बहुत जरूरी है दर्शकों को ये जानकारी देना भी कि सूर्य तिलक आखिर क्यों जरूरी क्यों महत पुपूर्ट और ये इसलिए क्योंकि भखवान राम खुद भी सूर्य के उपासना करते रहे हैं और महर्शी अगस्ति जी ने भी नहीं ये कहा था कि अगर आपको लंका पती रावन पर विजय पानी है तो आपको सूर्य के उपासना करनी होगी और उसका एक उधारन आज देखिए आप और यही वज़ाए कि सूर्य तिलक का महत्व आज पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं तस्वीरे आपके सामने और यह जो आप चमकता हुआ तिलक देख रहे हैं हीरा जड़त यह तिलक है जो कि रामेश्वरम से आया है और भोले नात और भगवान राम का भी एक बहुर अच्छा कनेक्शन रहा है एक दूसरे के उपासक रहे हैं सुबह सुबह राम हम बात भी कर रहे हैं इसको लेकर बिलकुल और मैं चाहता हूँ पवन से ना जी आप वरलन जो है मुझे माफ कीज़ा सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए है और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सूर्य तिलक और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव है तो लक्षमन जी को प्रणाम सुनील जी बहुत-बहुत स्वागत आपका जी नीउस पर और ये दिर्श्य जब आप देख रहे हैं वैसे तो हम देखते रहें सीरियल में धारवाहिक में कि माथे पर जो सूर्य वंशी है वो सूर्य का चिन्न लगाते थे जो चंदर वंशी है वो चंदर का चिन्न लगाते थे वो टीका होता था लेकिन जब आप साक्षात भगवान सूर्य को राम डला के माथे पर देख रहे हैं तो कैसी अनुभूते हो रही है यह अद्बुत है यह मैं बता रहूं उन्हे कि इसका वर्णन में शब्दों में नहीं कर सकता पर मैं कहूंगा कि यह बहुत ही अच्छी सी जिस घंसे यह सूर इतलक लगाया जा रहा है और इसके विए मैं जिसने भी ये सोचा है उसको बहुत-बहुत धन्यवाद कहूंगा कि ये सूरी वंशी कहलाते थे तो सूरी उतलक से अगर उनका आशिरवाद है आज जनमुस्व पे इससे बड़ी बाद कुश्च और हो नीज़ी थे सुनेल जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे आयोध्या तो हर किसी के मूँसे मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर राम लला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गये 22 जनवरी के बाद और आज तो उच्छा की तस्वीरे सामने आ रहे हैं क्या कहेंगे आप सुनेल जी मैंने भी वो कस्ता है और वो दुख मैंने भी देखा है मेरी आखिया नम हो गए थी जब मैं लास्ट ताइम मदबगी होगा एक उमरिखा तो दस-बारा साल होगा इस बात को ज्यादा ही होगा है तो मैंने उनको ट करेंट सरकार है मैं उसका बहुत-बहुत धिन्यवाद करूँगा कि उन्होंने इतना भावी मंदर बनाया और मैं प्रांट प्रतिस्था का हिसा भी था तो मेरे बहुत अच्छा लगा और एक बहुत-बढ़ा उस सब की फीलिंग आई थी एक बहुत अच्छा विश्वास जागा है देश वाक्सियों में और मैं उसके लिए इस सरकार को जो मुदी जी की सरकार है उसको बहुत-बहुत बहुत बहुत-बहुत थोड़ा सा मुश्किल सवाल है सुनील जी और थोड़ी यादाश्त का भी क्यूंकि आप जब परश्राम जी से समवाद कर रहे थे तो उस वक्त भी आपने बड़ी चेतना और उर्जा के साथ उनसे कहा था कि हम सूर्यवन्ष के लोग हैं और ऐसे ऐसे चोटे धनुशों को तोड़ने में घवराते नहीं हैं तो सूर्यवन्ष से जो श्री राम चंद्र जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सके बिल्गुल जो है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्वर रखता है क्योर्टी का सिंबल है और जहां पे कहा जाता है कि जिसमें सब बुराययां का धेन हो जाता है तो मेरे खाल से इससे पड़ा सूरिव अंशी होने का क्या हो सकता है कि राम जी का जो चरित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की तुटी नहीं रही है, कमी नहीं रही है और वो हमारे एक आदर्श हैं कि पूरी दुनीया पूरा इंसानी समाज है उसके लिए वो आदश होने चाहिए कि हर इंसान चाहता है कि राम जैसा और पतर हो, राम जैसा भाय हो, राम जैसा साथी हो तो पूरी बंच्छीों का मेरे खाल से इससे बड़ी इंपश्टेंस जाम कोई और हो नी सकते है असुनील जी मेरा ये आखरी सवाल होगा क्योंकि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे थे, मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं, अगर इसके वेग्यानिक महत्व की करें तो ये बहुत जादा है, आज सूर्य तिलाक उसी की बल्बूते हो पाया है, और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे, मंदिर के निर्मान को लेकर अभी कुछी टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा, ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है, तो मंदिर क साल तक बड़े से बड़े भुकम बाएंगे, आंधी आएगी या को फान हैंगे तो भी इस मंदिर को हिवा निर्ट पाएंगे, और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोवे खा, मतलब कि जरा सा भी यूज नहीं हुआ हो, जी जी, बहुत-बहुत धनिवाद, बहुत बहुत-बहुत शुक्रिया सुनी जी हमारे साथ जुडने के लिए आपका बहुत-बहुत आभार, हमारे साथ सरजन पाल जी ये भी इस मक्त है, और सरजन जी जब आप देख रहे हैं, हमने ऐसा सोचा था, लेकिन इतना बड़े एक्जेक्यूशन होगा, इसके पीछे की सा बखें तो ये एक आसान काम नहीं था, और इसके कुछ कारण है, इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है, उसके बारे में दो चीजे समझनी आवश्या के, फिर आप सब समझ जाएंगे, पहला तो ये है कि धरती जो है सूरज को सीधा पेस नहीं करती, वो अपनी धुरी पे साड़े तेईस डिगरी जुकी होती है, और इसकी वज़े से आकाश में जो सूर्य होता है, वो नौर्ट साउथ मूव करता है, साल के तीन सो पैसे दिन को अगर हम आकरण करें तो, दूसरा ये कि धरती जब सूर्य की परिक्रमा करती होती है, तो इसका जो डिस्टेंस है, वो सेम नहीं होता है, वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाख किलोमीटर का अंतर आता है, हाइस पॉइंट यानि फार्देस्ट पॉइंट और जो सबसे नजदीक पॉइंट है उसके बीच में, इसका मतलब सूर्य आकाश में एस्ट वेस सूर्य आकाश में आठ का अता है, अब यह सोचिए कि जो हमारी राम नव्मी आती है, वो चंद्रमा के कालेंडर पे बेस्ट है, और सूर्य चलता है, अपने कालेंडर से, इसका मतलब कि राम नव्मी जो इस साल आज पढ़ रही है, अपना माईक एक बार ठीक कर लिजगा, और अपनी बात पूरी करें आप जी, तो सूर्य जो है, इस साल जो राम नव्मी आज पढ़ रही है, पिछले साल 30 मार्च को पढ़ी थी, इसका मतलब जो सूर्य का पोजिशन है, वो हर राम नव्मी में बदलता रहेगा, और इसलिए यह जो उपकरण है, इसकी जो चुनो होती है, वो और बढ़ जाती है, क्योंकि एक चद्रमा पर अधारत इवेंट राम नव्मी को हमें सूर्य को ट्रैक करके बनाना है, तो बड़ा मुश्किल काम है, तो पहली कठनाई हमारी लिए चुनोती है, अफकॉस हमने उसको आज देखा, और हर साल अलग-अलग समय पे साथियों, बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोषणाय की है, आपका बिदली बिल जीरो आए, इसके लिए कमदाम पर सोलर आज राम नव्मी का अइटिहासिक अउसर भी है, पांसो वर्सों के इंतजार के बाद, आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है, और अभी कुछी मिनिटों के बाद, प्रभु राम को सूर्य तिलक करके, उनका जन्मोच्षव, अयोध्या की पवित्र नगरी में, राम मंदिर में मनाया जाएगा। आज देश सद्यों के साधना के, फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है। तो कुछ देर केले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के, दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, और अब जो है, वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है, ये प्रक्रिया संपन्न हो गई, और अंदर की तस्वी का आदित्य अभिशेक हुआ, कैसे आप देख रहे हैं, ये मनमोहक छवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी, और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके समुक है, ये अद्भुत है, विहंगम है, और ये कहिए कि अब भविश्यती तो कई बार है, लेकिन भू अबस्ता थी की नहीं थी, ये नहीं कहा जा सकता, मंदिर अवश्य इसी जगा पे था, लेकिन ये देखिए ज़रा है, ये जो तेज है भगवान के बाते का, और अब देखिए, सोहर गीत गाय जा रहे हैं, जब आपके घर पे बच्चा हो, तो सोहर गाय जाते हैं, बधाई ओमजी है, ठारी है भीड अंग नैया, अबध पुरवजे पधैया हो, प्रभुमजी राम लढा का प्राकट हो चुका है, ये प्रभुश्य रे इसमगत आप देख रहे हैं, जिनको कहते हैं आधि-अनाधि-अनंत अखंड और उनके मस्तक पर साक्षात मारतं ये अद्भुक द्रिश्य है राम डला का सूर्य तिलक के इस तरह से संपन्न हुआ उसको आप इस वक्त देख सकते हैं और राम ये बहुत जरूरी है दर्शकों को ये जानकारी देना भी कि सूर्य तिलक आखिर क्यों जरूरी क्यों महत्वपूर्ण और ये इसलिए क्योंकि भगवान राम खुद भी सूर्य के उपासना करनी होगी और उसका एक उधारन आज देखिए आप और यहीं वज़ाए कि सूर्य तिलक का महत्व आज पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं तस्वीरे आपके सामने और ये जो आप चमकता हुआ तिलक देख रहे हैं हीरा जड़त ये तिलक है जो कि रामेश्वरम से आया है और भोले नात और भगवान राम का भी एक बहुर अच्छा कनेक्शन रहा है एक दूसरे के उपासक रहे हैं सुबह सुबह राम हम बात भी कर रहे हैं इसको लेकर बिलकुल और मैं चाहता हूँ पवन सिना जी आप वरलन जो है मुझे माफ कीज़ा सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए है और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सूर्य तिलक और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव है तो लक्षमन जी को प्रणाम सुनील जी बहुत-बहुत स्वागत आपका जीनियूस पर और ये दिर्श्य जब आप देख रहे हैं वैसे तो हम देखते रहें सीरियल में धारवाहिक में कि माथे पर जो सूर्य वंशी है वो सूर्य का चिन्न लगाते थे जो चंदर वंशी है वो चंदर का चिन्न लगाते थे वो टीका होता था लेकिन जब आप साक्षात भगवान सूर्य को राम डला के माथे पर देख रहे हैं तो कैसी अनुभूती हो रही है यह अद्बुत है यह मैं बता रहूं उन्हें अपी इसका वर्णन में शब्दों में नहीं कर सकता पर मैं कहूंगा कि यह बहुत ही अच्छी सी जिस घंसे यह सूर्य इतलक लगाया जा रहा है और इसके लिए मैं जिसने भी यह सोचा है उसको बहुत बहुत धन्यवाद कहू सुनेल जी इसके पहले जब राम नवमी पर राम भक्त जाया करते थे आयोध्या तो हर किसी के मुझसे मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर रामलला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गये 22 जनवरी के बाद और आज तो उत्सहा की तस्वीर सामने आ रही है क्या कहेंगे आप सुनील जी इसके अधिए और वह दूख देखा है मेरी अखें नम हो गई थी जब लास्ट ताइम मदबगी हो गया तो जादा ही हो गया है तो जब आने उनको टेंट में देखा था मुझे बहुत दुख होता था कि भारत देश जो हमारा अपना देश से हमारी अपनी संस्कृत ही है यहीं पे हमारे भगवान को हमारे आधर जो आधर्णी है उनको इस तरह से रहना पर लड़ा है और जो करेंट सरकार है मैं उसका बहुत बहुत धिन्यवाद करूंगा कि उन्होंने इतना भवी मंदर बनाया और मैं प् अधर जो मुद्य जी की सरकार उसको बहुत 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 था थोड़ा सा मुश्किल सवाल है सुरील जी और थोड़ी यादधाष्त का भी क्यूंकि आप जब परश्राम जी से संबाद कर रहे थे तो उस वक्त भी आपने बड़ी चेतना और उर्जा के साथ उनसे कहा था कि हम सूर्यवन्ष के लोग हैं और ऐसे ऐसे चोटे दनुशों को तोड़ने में घबराते नहीं हैं तो सूर्यवन्ष से जो श्री राम चंद्र जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सकें कि सूर्यवन्ष का जो कनेक्शन बहुत पुराना है मेरे खाल से कुछ राम जी के यह जब मतवर दिखा है उससे मेरे खाल से 15-25-30 पीडियां से कनेक्शन जला आ रहा है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्वर रखता है क्योर्टी का सिंबल है और जहां पर कहा जाता है कि जिसमें सब बुराईयां का दहन हो जाता है तो मेरे खाल से इससे पड़ा सूर्य वंशी होने का क्या हो सकता है कि राम जी का जो चरित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की जूटी नहीं रही है कमी नहीं रही है और वो हमारे एक आदर्श है अब मेरे खाल से हर भार्ती के लिए भार्ती क्या मैं करते हो समझता हूं कि पूरी दुनिया पूरा जो इंसानी समाज है उसके लिए वो आदर्श होने चाहिए तो कि हर इंसान चाहता है कि राम जैसा पुत्र हो राम जैसा पत्ती हो राम जैसा भाई हो राम जैसा साथी हो मेरे ख्याल से इससे बड़ी महत्व कोई और हो नहीं सब्सक्राइब क्योंकि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंच रहे थे मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं अगर इसके वेग्यानिक महत्व की बात करें तो यह बहुत जादा है आज सूर्य तिलाक उसी की बल्बूते हो पाया है और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे मंद मंदिर के निर्मान को लेकर अभी कुछ ही टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द अगर आप कहना चाहें मैं कहुंगा कि इतना अच्छा इतना अजबुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है वो आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत डेफिनेटली बहुत लगई है पर यह कहा जाता है कि हजार साल तक बड़े से बड़े मतलब कि भुकम बाएंगे आंधी आएगी या तो फ़ान हैंगे तो भी इस मंदिर को हिवा नहीं पाएंगे और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोगे का मतलब कि जरा सा भी यूज नहीं हुआ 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 जी जी बहुत बहुत धनिवाद बहुत बहुत शुक्रिया आसुनी जी हमारे साथ जुडने के लिए आपका बहुत बहुत आभार हमारे साथ सरजन पाल जी ये भी इस मक्त है और सरजन जी जब आप देख रहे हैं हमने ऐसा सोचा था लेकिन इतना बढ़े से अगर हम देखें तो ये एक आसान काम नहीं था और इसके कुछ कारण है इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में दो चीज़ें समझनी आवशा के फिर आप सब समझ जाएंगे पहला तो यह कि धरती जो है सूरज को सीध करती है तो इसका जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं होता वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाग किलोमीटर का अंतर आता है हाइस पॉइंट यानि फार्दिस्ट पॉइंट और जो सबसे नजदीक पॉइंट है उसके बीच में इसका मतलब सूर्य आकाश में इस्ट वेस्ट भी म अथा बनाता है इस फिनॉमना को हम आणामेला आणामेला बोलते हैं कि एनलेमा का फिनॉमना है इसके वज़ेसे सूर्य आकाश में आठा आता है अब यह सोचिए कि जो हमारी राम नव्मी आती है वो चंद्रमा के कालेंडर पे बेस्ट है और सूर्य चलता है अपने आप जी तो सूर्य जो है इस साल जो राम नगमी आज पड़ रही है पिछले साल 30 मार्च को पड़ी थी इसका मतब जो सूर्य का पॉजिशन है वो हर राम नगमी में बदलता रहेगा और इसलिए जो उपकरण है इसकी जो जो चुनोती है वो और बन जाती है क्योंकि एक चद अश्टक पर तिलक लगेगा वो अलग अलग समय पे लएगा सियावर राम चंद्र के सियावर राम चंद्र के साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोशनाय की है आपका बिदली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का अइटिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोत्सव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बनिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर केले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधुद रिश्य था ये वग्यानिक लिहास से इंजीनरिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप कह सकते हैं और आध्यात्मिक लिहास से भी बहुत ही महतुकूर पल और इसको जरा देखिए किस तरह से राम लला का आदित्य अभिशेक हुआ कैसे आप देख रहे हैं ये मनमोहक छवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके सम्मुक है ये अद्भुत है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविशेती तो कई बार है लेकिन भूतो तो नहीं थी इससे पहले भूतो ना भविशेती कहते हैं लेकिन भविशे में तो आप कई बार देखेंगे लेकिन इससे पहले पात सो वर्षों का इंतजार और उस वक्त भी जब भगवान का मंदिर था ये विवस्ता थी की नहीं थी ये नहीं कहा जा सकता मंदिर अवश्य इसी जगा पे था लेकिन ये देखेंगे जरए ये जो तेज है भगवान के माथे का और अब देखिए सोहर गीत गाय जा रहे है जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाय जाते है बधाई गाय जाते है और अब दधवान के प्राकटे पर भी सोहर गाय जा रहे है इस वक्त आप देख रहे है जिनको कहते है आदि अनादि अनंत अखंड और उनके मस्तख्पर साक्षात मारतंड इस वक्त आप विभूशित होते हुए देख रहे है और ये अद्भुत द्रिश्य है राम डला का सूर्य तिलक के इस तरह से संपन हुआ उसको आप इस वक्त देख सकते हैं और राम ये बहुत जरूरी है दर्शकों को ये जानकारी देना भी कि सूर्य तिलक आखिर क्यों जरूरी क्यों महत्व पूर्ण और ये इसलिए क्योंकि भगवान राम खुद भी सूर्य की उपास कर रहे हैं प्रते दिन वो सूर्य की उपासना करते रहे और महर्शी अगस्ते जी ने भी उन्हें ये कहा था कि अगर आपको लंका पती रावन पर विजय पानी हैं तो आपको सूर्य की उपासना करनी होगी और उसका एक उधारन आज देखिए आप और यहीं वज़ाएं कि सूर्य तिलक का महत्व आज पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं वरलन जो है मुझे माफ कीज़ा सूनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सूर्य तिलक और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं तो लक्षमन जी को प्रणाम सुनील जी बहुत बहुत स्वागत आपका जीनियूस पर और ये दिर्श्य जब आप देख रहे हैं वैसे तो हम देखते रहें सीरियल में धारावाहिक में कि माथे पर जो सूर्य वंशी हैं वो सूर्य का चिन्न लगाते थे जो चंदर वंशी सुनील जी इसके पहले जब राम नवमी पर रामभक्त जाया करते थे आयोधिया तो हर किसी के मूँ से मैंने सुना की कि उन्हें कष्ट होता था राम नवमी पर रामलला को तेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गए बाइस जन्वरी के बाद और आज तो अच्छा की तस्वीरे सामने आ रही है क्या कहेंगे आप सुनील जी मैंने भी वह कस्थ ख्टा है और दुख मैंने भी देखा है मेरी आखैंश्या मेरी नम हो गए थी जब लास्ट आइम मतलब गे हो गए उन्हेंट-गाश्र the ज़्यादा ही हो गए हो गए तब मैंने उनको टेंट में देखा था मुझे बहुत दुख होता था कि भारत देश जो हमारा अपना देश है हमारी अपनी संस्कृत ही है यहीं पे हमारे भगवान को हमारे आजर जो आजर्णी है उनको इस तरह से रहना पड़ ला है और जो करे अच्छा विश्वास जगा है देश वाक्सियों में और मैं उसके लिए इस सरकार को जो मुझे जी की सरकार है उसको बहुत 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 दिवात है थोड़ा सा मुश्किल सवाल है सुनील जी और थोड़ी यादाश्त का भी क्यूंकि आप जब परश्वराम जी से कर रहे थे तो उस वक्त भी आपने बड़ी चेतना और उर्जा के साथ उनसे कहा था कि हम सूद्यवन्ष के लोग हैं और ऐसे ऐसे चोटे धनुशों को तोड़ने में घवराते नहीं है तो सूद्यवन्ष से जो श्राम चंद्र जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आ 15, 25, 30 पीडियां से उनसे कनेक्शन जला आ रहा है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्व रखता है प्योर्टी का सिंबल है और जहां पर कहा जाता है कि जिसमें सब भुराईयां का धहन हो जाता है तो मेरे खाल से इससे पड़ा सूर्य वंशी होने का क्या हो सकता है कि रा कि पूरी दुनिया पूरा जो इंसानी समाज है उसके लिए वो आदर्श होने चाहिए कि हर इंसान चाहता है कि राम जैसा पुत्र हो राम जैसा पत्ती हो राम जैसा भाई हो राम जैसा साथी हो तो पूरे वंशी हो का मेरे खाल से इससे बड़ी इंपोर्टन से बड़ी मह असुनील जी मेरा आखरी सवाल होगा क्योंकि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे थे आप कहना चाहें कि इतना अच्छा इतना अध्भुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है वह आज के समय में तो डैपनेटली बहुत लगी है पर यह कहा जाता है कि अजार साल तक बड़े से बड़े भुकम बाएंगे आंधी आएगी या पुफान आएंगे तो भी इस मंदिर को हिवा नहीं पाएंगे और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोवेगा मतलब की जरा सा भी यूज नहीं हुआ हुआ हो जी बहुत बहुत धनिवाद बह इसके पीछे की साइंस क्या है ये जो आज हमने देखा ये भारत की संस्कृती इतिहास आस्था आध्यात्न और विज्ञान एक साथ मिलकर क्या हासिल कर सकते हैं इसका एक और नमूना था ये जो एक विज्ञानिक दिश्टिकोंड से अगर हम देखें तो ये एक आसान काम नहीं था और इसके कुछ कारण इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में दो चीजन समझनी आवशा के फिर आप सब समझ जाएंगे पहला तो ये कि धरती जो है सूरज को सीधा फेस नहीं करती वो अपनी धुरी पे साड नहीं होता है वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाग किलोमेटर का अंतर आता है हाइस पॉइंट यानि फार्देस्ट पॉइंट और जो सबसे नजदीक पॉइंट है उसके बीच में इसका मतलब सूर्य आकाश में इस्ट वेस्ट भी मूव करता है साल के अगर 365 दिन देखें अगर हम साल में कामरा लगा दें और सूर्य की पुजिशन ट्रैक करें हर रोज एकी समय पर तो सूर्य आठ का आकार बनाता है आठ नंबर छो अंग्रेजी में होता है उसका आकार बनाता है इस फिनौमना को हम आइनालेमा बोलते है कि जो अटि यहर जो और चलता है पॉछ और अपनी बात पूरी करें आप जी सूर्य जो है इस साल जो राम नवमी आज पड़ रही है पिशले साल 30 मार्च को पड़ी थी इसका मतलब जो सूर्य का पॉजिशन है वह राम नवमी बड़ता रहेगा और इसलिए यह जो उपकरण है इसकी जो चुनोती है वह और बंढ ज पहली कठनाई हमारी लिए चुनोती ही है, आफकोस हमने उसको आज देखा और हर साल हमें इसको हर साल अलग-अलग समय पे से लिए हम बात कर रहे थे कि जो मस्तक पे तिर्थ लगेगा वो अलग-अलग समय पर लगेगा सियावर राम चंद्र के साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोषणाय की है आपका बिजली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का अईतिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखिर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोच्षव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूलिय तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही अधबुद रिश्य था ये वेग्यानिक लिहास से इंजीनिंग का एक बहुत ही शांदार नमूना जिसको आप कह सकते हैं और आध्यात्मिक लिहास से भी बहुत ही महत्वपूर पल और इसको जरा देखिए किस तरह से राम लला का आदित्य अभिशेक हुआ कैसे आप देख रहे हैं ये मनमोहक चवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी और ये देखिए तस्वीर जो इस व में तो आप कई बार देखेंगे लेकिन इस से पहले पात सो वर्षों का इंतजार और उस वक्त भी जब भगवान का मंदिर था ये विवस्ता थी की नहीं थी ये नहीं कहा जा सकता मंदिर अवशे इसी जगा पे था लेकिन ये देखिए ज़रा ये जो तेज है भगवान के सब्सक्राइब भी सोहर गाए जा रहे हैं दूम मची है सारी अयुद्या में धूम मची है थारी है भीड़ अंग नया अवध पुर बाजे मधैया हो प्रभु श्री राम लला का प्राकट हो चुका है ये प्रभु श्री इस वक्त आप देख रहे हैं अपने नव्य रूप जिनको कहते हैं आदी अनादी अनन्त अखंड और उनके मस्तक पर साक्षात मार्तंड इस वक्त आप विभूशित होते हुए देख रहे हैं और ये अद्भुत दृश्य है राम लला का सूद्य तिलक किस तरह से संपन हुआ उसको आप इस वक्त देख सकते हैं और ये बहुत जरूरी है दर्श्यकों को ये जनकारी देना भी कि सूर्य तलक आखिर क्यों जरूरी क्यों महत्व पूर्ण और ये इसलिए क्योंकि भवान राम खुद भी सूर्य की अपास ना करते रहे और महर्शी अगस्तिर जी ने भी उन्हें यह कहा था कि अगर आपको लंका पती रावन पर विजय पानी है तो आपको सूरे के उपास ना करनी होगी और उसका एक उधारन आज देखिए आप और यही वज़ाए कि सूरे तिलक का महत्व आज पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी रामभक्त देख रहे हैं तस सुरे के उपासक रहे हैं सुबह सुबह राम हम बात भी कर रहे हैं इसको लेकर बिल्कुल और मैं चाहता हूँ पवन सिना जी आप वरलन जो है मुझे बाफ कीज़ा सुनील लहरी साथ इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सूर्य तिलक। और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं तो लक्षमन जी को प्रणाम सुन सूर्य का चिन्न लगाते थे चंद्रवंशी हैं वो चंद्र का चिन्न लगाते थे वो टीका होता था लेकिन जब आप साक्षात भगवान सूर्य को राम लला के माथे पर देख रहे हैं तो कैसी अनुभूती हो रही है यह अद्बूत है यह मैं बतार हूंने कि इसका वर्णन में शब्दों मैं नहीं कर सकता पर मैं कहूंगा कि यह बहुत ही अच्छी सी जिसन्ग से यह सूर्य इतिलक लगाये जा रहा है और इसके लिए मैं जिसने भी यह सोचा है उसको बहुत-बहुत भनिवाद कहूंगा कि सूरी वंशी कहलाते थे तो सूरी उतलक से अगर उनका उनका आशिरवाद है आज जन मुश्व पर इससे बड़ी बात कुछ और हो नीजी है सुनील जी इसके पहले जब राम नव्मी पर राम भक्त जाया करते थे आयोध्या तो हर किसी के मूँ से मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नव्मी पर राम लला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गए बाइस जनवरी के बाद और आज तो उच सब्सक्राइब कि होगा एक अमरिका से 10-12 साल हो गया इस बात को ज्यादा ही हो गया है तो मैंने उनको टेंट में देखा था मुझे बहुत दूख होता था कि भारत देश जो हमारा अपना देश से हमारी अपनी संस्कृत ही है यहीं पे हमारे भगवान को हमारे आजर जो आ की फीलिंग आई थी एक बहुत अच्छा मिश्वास जागा है देश वाक्सियों में और मैं उसके लिए इस सरकार को जो मुझे जी की सरकार है उसको बहुत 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 था थोड़ा सा मुश्किल सवाल है सुनील जी और थोड़ी यादाश्त का भी क्यूंकि आप दरनुशों को तोड़ने में घवराते नहीं हैं तो सूर्य वंश से जो श्री राम चंद्र जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सके सूर्य वंश का जो कनेक्शन बहुत पुराना है कई मेरे खाल से कुछ राम जी के या जब मतवत दिखा है उससे मेरे खाल से 15, 25, 30 पीडियां से कनेक्शन जला आ रहा है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्वर रखता है क्योरटी का सिंबल है और जहां पे कहा जाता कि जिसमें सब गुराईयां का दहन हो जाता है तो मेरे खाल से इस पड़ा सूर्य वनशी होने का क्या हो सकता करा राम जी का जो चरित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की तुटी नहीं रही है, कमी नहीं रही है, और वो हमारे एक आदर्श है, और मेरे क्याल से हर भार्ती के लिए, भार्ती क्या मैं करके को समझता हूँ, कि पूरी दुनिया, पूरा जो इंसानी समाज है, उसके लिए वो आदर्श होने चाहिए, को हर इंसान चाहता है कि राम जैसा फुत्र हो राम जैसा पत्ति हो राम जैसा भाई हो राम जैसा साथी हो तो उप्रांट प्रतिश्था कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुँंच थे मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं अगर इसके विग्यानिक महत्व की बात करें तो यह बहुत जादा है आज सूरिय तिलाक उसी की बल्बूते हो पाया है और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे मंद मंदिर के निर्मान को लेकर अभी कुछी टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द अगर आप कहना चाहें मैं कहूंगा कि इतना अच्छा इतना अध्बुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है वो आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत डेफिनेटली बहुत लगी है पर यह कहा जाता है कि हजार साल तक बड़े से बड़े मतलब कि भूकम पाएंगे आंधी आएगी या कुफान इस मंदिर को हिवानी पाएंगे और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोगे का मतलब कि जना सा भी यूजम नहीं हुआ हो जी जी बहुत बहुत धनिवाद बहुत शुक्रिया आश्यूनी जी हमारे साथ जुडने के लिए आपका बहुत-बहुत आभार हमारे साथ सा इतिहास, आस्था, आध्यात्न और विज्ञान, एक साथ मिलकर क्या हासिल कर सकते हैं, इसका एक और नमूना था, ये जो एक विज्ञानिक दिश्टिकोर्ण से अगर हम देखें, तो ये एक आसान काम नहीं था, और इसके कुछ कारण है, इसको समझने से पहले हमें सूर्य औ आकाश में जो सूर्य होता है, वो नौर्ट साउथ मूव करता है, साल के 356 दिन को अगर हम आकरण करें तो, दूसरा ये कि धर्ती जब सूर्य की परिक्रमा करती है, तो इसका जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं होता, वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाग किलोमीटर का अंतर आ परिक्रमा का ऑल है, इस पे अना लामा की जो पुलते हैं, ऑर सूर चलता है, अपने कालेंडर से, सोलर चालेंडर से, इसका मतलब कि राम नवमी जो इस साल आज पड़ रही है, पिश्रे साल 30 मार्च को पड़ी थी, इसका मतलब जो सूर्य का पोजिशन है, वो हर राम नवमी में बदलता रहेगा, और इसलिए ये जो उपकरण है, इसकी जो चुनोती है वो और बढ़ जाती है, क्योंकि एक चद्रमा पे अधारत इवेंट राम नवमी को हमें सूर्य को ट्रैक करके बनाना है, तो ये बड़ा मुश्किल काम है, तो पहली कठनाई हमारी लिए चुनोती ही है, अफकॉस हमने उसको आज देखा, और हर साल अलग-अलग समय पे इसलिए हम बात कर रहे थे कि जो मस्तेक पे तिलख लगेगा, वो अलग-अलग समय पे लगेगा. सियावर राम चन्र के, सियावर राम चन्र के, साथियों, बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोशनाय की है, आपका बिदली बिल जीरो आए, इसके लिए कम दाम पर सोलर आज, राम नव्मी का अईतिहासिक आउसर भी है, पांसो वर्सों के इंतजार के बाद, आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है, और अभी कुछी मिनिटों के बाद, प्रभु राम को सूर्य तिलक करके, उनका जन्मोच्षव, अयोध्या की पवित्र नगरी में, राम मंदिर में मनाया जाएगा, आज देश सद्धियों के साधना के, फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है, तो कुछ देर केले परदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी, इस्रेली के, दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं, और अब जो है, वो सूर्य तिलक संपन्न हो गया है, ये प्रक्रिया संपन्न हो गई, और अंदर की राम लला का आदित्य अभिशेक हुआ, कैसे आप देख रहे हैं, ये मनमोहक चवी और भगवान के ललाट पर साक्षात रवी, और ये देखिए तस्वीर जो इस वक्त आपके सम्मुक है, ये अद्भुत है, विहंगम है, और ये कहिए कि अब भविश्यती तो कई बार है, लेकिन भूतो तो नहीं थी इस से पहले, भूतो ना भविश्यती कहते हैं, लेकिन भविश्य में तो आप कई बार देखेंगे, लेकिन इस से पहले पात्सो वर्षों का इंतजार और उस वक्त मी जब भगवान का मंदिर था, ये विवस्ता थी कि नहीं थी, ये नहीं कहा जा सकता, मंदर अवश्य इसी जगा पे था, लेकिन ये देखिए जड़ा है, ये जो तेज है भगवान के बाते का, और अब देखिए, सोहर गीत गाय जा रहे हैं, जब आपके घर पे बच्चा हो, तो सोहर गाय जाते हैं, बधाई गाय जाते हैं, और अब भगवान के प्रा प्रभु श्री राम लणा का प्राकट हो चुका है जिनको कहते हैं आद्यानादिल अनन्त अकट और उनके मस्तक पर साक्षात मारतंड इस वक्त आप विभूशत होते हुए देख रहे हैं और ये अध्भुत दृष्शे है राम डला का सूर्य तिलक के इस तरह से संपन्न हुआ उसको आप इस वक्त देख सकते हैं और राम ये बहुत जरूरी है दर्शकों को ये जानकारी देना भी कि सूर्य तिलक आखिर क्यों जरूरी क्यों महत्व पूर्ण और ये इसलिए क्योंकि भग्वान राम खुद भी सूर्य की उपासक रहे हैं प्रते दिन वो सूर्य की उपासना करते रहे और महर्शी अगस्ते जी ने भी उन्हें ये कहा था कि अगर आपको लंका पती रावन पर विजय पानी है तो आपको सूरे के उपास ना करनी होगी और उसका एक धारन आज देखिए आप और यहीं वज़ाएं कि सूर्य तिलक का महत्व आज पूरे दुनिया इस वक्त पूरे भारतवासी राम भक्त देख रहे हैं तस्वीरे आपके सामने और ये जो आप चमकता हुआ तिलक देख रहे हैं हीरा जड़त ये तिलक है जो कि र परलन जो है मुझे माफ कीज़ा सुनील लहरी साब इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं और भगवान राम लला का हम देख रहे हैं इस वक्त सूर्य तिलक और उनके साथ परचाई की भाती चलने वाले लक्षमन इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं तो लक्षमन जी को वन्षी हैं वो चंदर का चिन्ने लगाते थे वो टीका होता था लेकिन जब आप साक्षात भगवान सूर्य को राम लला के माथे पर देख रहे हैं तो कैसी अनुभूती हो रही है यह अद्बुत है यह मैं बतारो हूं उन्हें इसका वर्णन में शब्दों मैं नहीं कर सकता पर मैं कहूंगा कि यह बहुत ही अच्छी सी जिस्थन से यह सूर्य तिलक लगाया जा रहा है और इसके लिए मैं जिसने भी यह सोचा है उसको बहुत बहुत धन्यवाद सुनेल जी इसके पहले जब राम नव्मी पर राम भक्त जाया करते थे आयोध्या तो हर किसी के मूँ से मैंने सुना कि उन्हें कष्ट होता था राम नव्मी पर रामलला को टेंट के अंदर देखकर लेकिन सारे कष्ट दूर हो गए 22 जनवरी के बाद और आज तो उत्सहा क कि तस्वीरे सामने आ रहे हैं क्या कहेंगे आप सुनेल जी इस बारा साल गए जादा ही होगे हैं तो मैंने उनको टेंट में देखा था मुझे बहुत दुख होता था कि भारत देश जो हमारा अपना देश है हमारी अपनी संस्कृती है यहीं पे हमारे भवान को हमारे आज जो आदर्णी हैं उनको इस तरह से रहना पर लगा है और जो करेंट सरकार है मैं उसका बहुत बहुत धिन्यवाद को हूँगा कि उन्होंने इतना भवी मंदिर बनाया और मैं प्रांट करतिस्ठा का हैसा भी था तो मेरे बहुत अच्छा लगा और एक बहुत पड़ा उस स की फिलिंग आई थी एक बहुत अच्छा विश्वास जागा है देश वाक्सियों में और मैं उसके लिए इस सरकार को जो मुदी जी की सरकार है उसको बहुत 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 था थोड़ा सा मुश्किल सवाल है सुनील जी और थोड़ी यादाश्त का भी क्यूंकि आपने बड़ी चेतना और उर्जा के साथ उनसे कहा था कि हम सूर्यवन्ष के लोग हैं और ऐसे ऐसे चोटे धनुशों को तोड़ने में घबराते नहीं हैं तो सूर्यवन्ष से जो श्री राम चंदर जी का कनेक्शन था अगर उसके बारे में आप बता सकें सूर्यवन्ष का जो कनेक्शन बहुत पुराना है मेरे खाल से कुछ राम जी के या मतरत दिखाया है उसे मेरे खाल से 15-25-30 पीडियां से कनेक्शन जला आ रहा है और सूर्य जो है वैसे भी काफी महत्व रखता है प्योर्टी का सिंबल है और जहां पर कहा जाता है कि जिसमें सब बुराईयां का दहन हो जाता है तो मेरे खाल से इससे पड़ा सूर्य वंशी होने का क्या हो सकता है कि राम जी का जो चरित रहा है उनमें कोई भी किसी भी तरह की जुटी नहीं रही है तमी नहीं रही है और वो हमारे एक आदर्श है जाहत्ता हूं कि पूरी दुनिया पूरा जो इंसानी समाज है तो कि बड़ी इनन्सान चाहिए हर दो शोंते नूटी कोई और वहना क्या है असुनील जी मेरा ये आखरी सवाल होगा क्योंकि आप प्राण प्रतिष्ठा के कारिक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे थे मंदिर आपने करीब से देखा और बड़ी पीडियों के इंतजार के बाद इस मंदिर को हम देख रहे हैं अगर इसके वग्यानिक महत्वकी बात करें तो ये बहुत जादा है आज सूर्य तिलाक उसी की बलबूते हो पाया है और ऐसे में इसको लेकर आप क्या कहेंगे मंदिर के निर्मान को लेकर अभी कुछी टाइम बाद पूरा भी हो जाएगा ऐसे में मंदिर को आपने बहुत करीब से देखा है तो मंदिर को लेकर कुछ शब्द अगर आप कहना चाहें कि इतना अच्छा इतना अद्भुत कंस्ट्रक्शन जो हुआ है वह आज के समय में तो डेफिनेटली बहुत लगी है पर यह कहा जाता है कि अजार साल तक बड़े से बड़े भुकम पाएंगे आंधी आएगी तो भी इस मंदिर को हिवा नहीं पाएंगे और सुना है कि इसमें कोई सिमिंट का कोई लोगे का मतब़े की जरा सा भी यूज नहीं हुआ हुआ जी जी बहुत बहुत धनिवाद बहुत शुक्रिया असुनी जी हमारे साथ जुडने के लिए आपका बहुत बहुत आभार हमारे साथ सरजन पाल जी अभी इस मक्त है और सरजन जी जब आप देख रहे हैं हमने ऐसा सोचा था लेकिन इतना बड़े एक्जेक्यूशन होगा इसके पीछे की साइंस क्या है ये जो आज हमने देखा ये भारत की संस्कृती इतिहास आस्था आध्यात्न और विज्ञान एक साथ मिलकर क्या हासिल कर सकते हैं इसका एक और नमूना था ये जो एक विज्ञानिक दिश्टिकोंड से अगर हम देखें तो ये एक आसान काम नहीं था और इसके कुछ कारण इसको समझने से पहले हमें सूर्य और प्रत्वी के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में दो चीजन समझनी आवशा के फिर आप सब समझ जाएंगे पहला तो ये कि धरती जो है सूरज को सीधा फेस नहीं करती वो अपनी धुरी पे साड नहीं होता है वो डिस्टेंस में लगबग 50 लाग किलोमेटर का अंतर आता है हाइस पॉइंट यानि फार्देस्ट पॉइंट और जो सबसे नजदीक पॉइंट है उसके बीच में इसका मतलब सूर्य आकाश में इस्ट वेस्ट भी मूव करता है साल के अगर 365 दिन देखें तो अगर हम साल में कैमरा लगा दें और सूर्य की पोजिशन ट्रेक करें हर रोज एकी समय पर तो सूर्य आठ का आकार बनाता है आठ नंबर जो अंग्रेजी में होता है इस इस फिनॉमना को हम अनालेमा बोलते हैं कि जो अनालेमा का फिनॉमना है इसके वज़े से सूर्य राम नवमी आती है वो चंद्रमा के कालेंडर पे बेस्ट है हिंदू कालेंडर पे बेस्ट है और सूर चलता है अपने कालेंडर से सोलर कालेंडर से इसका मतलब कि राम नवमी जो इस साल आज पड़ रही है अपना माई के एक बार आप ठीक कर लिजेगा और अपनी बात पू चुनौती है वो और बन जाती है क्योंकि एक चद्रमा पर अधारत इवेंट राम नव्मी को हमें सूर्ट को ट्रैक करके बनाना है तो बड़ा मुश्किल काम है तो पहली कठनाई हमारी लिए चुनौती है अफकोस हमने उसको आज देखा और हर साल हमें इसको हर साल अलग-अ समय पर इसलिए हम बात कर रहे थे कि जो मस्तेक पर तिलक लगेगा वो अलग-अलग समय पर लगेगा सियावर राम चंद्र के सियावर राम चंद्र के साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोशनाय की है आपका बिजली बिल जीरो आए इसके लिए कम दाम पर सोलर आज राम नव्मी का अइटिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में विराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलक करके उनका जन्मोच्षव अयोध्या की पवित्र नगरे में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है तो कुछ देर पेले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात कही थी इस्रेली के दोरान और ये देखिए तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं और अब जो है वो सूलिय तिलक संपन्न हो गया है ये प्रक्रिया संपन्न हो गई और अंदर की तस्वीरें जो इसकुर्थ हम आपको दिखा रहे हैं जो इस वक्त आपके समुक है ये अदभुत है विहंगम है और ये कहिए कि अब भविश्यती तो कई बार है लेकिन भूतों तो नहीं थी इससे पहले भूतों ना भविश्यती कहते हैं लेकिन भविश्य में तो आप कई बार देखेंगे लेकिन इससे पहले 500 वर्षों का इंतजार और उस वक्त भी जब भगवान का मंदिर था ये विवस्ता थी की नहीं थी ये नहीं कहा जा सकता मंदिर अवश्य इसी जगा पे था लेकिन ये देखिये ज़रा ये जो तेज है भगवान के माथे का और अब देखिये सोहर गीत गाए जा रहे है जब आपके घर पे बच्चा हो तो सोहर गाए जाते है बधाई गाई जाते है और अब भगवान के प्राकट्य पर भी सोहर गाए जा रहे है सारी अयुद्या में धूम मची है भारी है भीड़ अंग नया अब धूर बाजे पधाईया हो प्रभु श्री राम लला का प्राकट्य हो चुका है प्रभु श्री इस वक्त आप देख रहे हैं जिनको कहते हैं आदी अनादी अनंत अकंड और उनके मस्तक पर साक्षात मारतंड इस वक्त आप विभूशित होते हुए देख रहे हैं और ये अद्भुक द्रिश्य है राम नवमी के मौके पर ठीक बारा बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनित तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो ये तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की ये तस्वीरे हैं चार मिनिट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉक्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और ये भावुक्षन उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्षन तो दूसी तरफ पीम ने भी ये नजारा ये तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक् थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का ये पल प्लेइन में बैच कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहद भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष पीम मोदी नजर आए बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर हैं पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प्लेन में उन्होंने इन तस्वीरों को देखा और इन पलों को जिया तो इस वक्त तीन तस्वीरे आपके सामने हैं सबसे पहली तस्वीर राम लला का सुर्य तिलक किया गया और उसके बाद किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का पूरा माहौल बेहत भावुक जगमग ललाट सूर्य की रोश्डी से सूर्य वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार लें उतना कम है इसकी दिव्विता को जितना आखों में बसा लें उतना मैं बसा लें उतना अध्भुत अलोकिक और दिव्वि नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके से त्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूर्य वन्शिश्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षात सूर्य देव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भविर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोश्नी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्त में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्व सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गये राम लला के जन्मोच सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्तक्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्य गुपाल दास महासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरू राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वग्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुत्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके और नहीं चले थे वो है दिर सिहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है राम नवमी के मौके पर ठीक 12 बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्णी से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत गाए गए तो ये तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से आदिवती है सूर्य तिलक की ये तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाच्छो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उट्सव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद ख तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त दूसरी तरफ पीम ने भी ये नजारा ये तस्वीरे अपने टाप पर देखिए देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त मिला उन्होंने सूर्य तिलक की ये तस्वीरे देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का ये पल प्लेइन में बैट कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहग भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष नजर आए बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जन्मोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यहीं देखिए न सर्फ अयुध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनके लिए आज का दिन बेहत खास हो जाता है क्यों राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहां विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नव्मी का तेवहार ऐसे में यह पूरा का पूरा माहौल बेहत भावुक जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिव्विता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अद्भुत अलोकिक और दिव्विन नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके से त्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवंशी श्री राम के जन पर ठीक बारा भजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भवे राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्रमास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वो पल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लिला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोशनी राम लिला के मस्तक तक पहुँची गर्द ग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लिला का ललाड जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभी जीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लिला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लिला के जन्मोच सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्ट क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्य गोपाल दास मासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलावा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त शद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगद गुरु रागवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूर्य तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूर्य की रोशनी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई विज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूर्य देव का विशेश महत्व माना जाता है वैदिक काल से ही सूर्य को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूर्य तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में वगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूर्य देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान सुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वो है दिरिस इहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है राम नवमी के मौके पर ठीक बारा बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठां करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाफ सो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद सुर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालों के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे रामलला का सुर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए रामभक तो दूसरी तरफ पीम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त मिल कि यह तस्वीरें देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का यह पल प्लेन में बैठ कर देखा और खास पात यह रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि यह उनके लिए बेहग भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष नजराएं बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोकसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प् किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जनमोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यहीं देखिए ना सिर्फ आयुध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनकी लिए आज का दिन बेहत खास हो ज काता है क्योंकि बार-बार यह मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहां विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नव्मी का त्योहार ऐसे में यह पूरा का पूरा माहौल बेहत भावक जगमग ललाट सूर की रोश्टी से सूरिवन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार लें उतना कम है इसकी दिविता को जितना आखों में बसा लें उतना मन न भरे अध्भुत, अलौकिक और दिविन नजारा था जब वैग्यानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवन्शिक श्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भविर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा भजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूरि तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा भजते ही सूरि की रौश्णी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्बगरह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरि तिलक किया गया सूरि तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गया राम लला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्तक्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नृत्य गूपाल दास महासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुँचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरु राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंज थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वग्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्व माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वह अधरिशिया दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है राम नवमी के मौके पर ठीक बारह बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्णी से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से आदिवती है सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉक्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्षण तो दूसी तरफ पीम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक प्रचारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का ये पल प्लेइन में बैठ कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहद भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी राम लला के दर्शन के लिए पहुचते हैं या फिर प्रान पृतिष्ठा की दिन की भी तस्वीरे सामने आई थी या राम मंदिर से खास कर कोई भी जुड़ा अगर कोई भी तस्वीर स को देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प्लेन में उन्होंने इन तस्वीरों को देखा और इन पल हुआ है भव्य राम का जन्मोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यहीं देखिए न सर्फ आयोध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनके लिए आज का दिन बेहत खास हो जाता है क्योंकि बार-बार ये मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहां विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नवमी का त्योहार ऐसे में ये पूरा का पूरा माहौल बेहत भावुक जगमग ललाट सूर की रोश्डी से सूरिवन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार लें उतना कम है इसकी दिविता को जितना आखों में बसा लें उतना मन न भरे अध्भुत, अलोकिक और दिवि नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके से त्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवन्शिक श्री राम के जन्द पर ठीक बारा बजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भवेर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुकल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूरि तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरि की रोश्नी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्त में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्व सूरि तिलक किया गया सूरि तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लला के जन्मोच सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्टक्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत रत्य गुपाल दास महासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरू राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वग्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्व माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके और नहीं चले थे वो है दिर्शिया दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है राम नवमी के मौके पर ठीक 12 बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्णी से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत गाए गए तो ये तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से आदिवती है सूर्य तिलक की ये तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और ये भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी चटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त दूसरी तरफ पीम ने भी ये नजारा ये तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त मिल कि ये तस्वीरें देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का ये पल प्लेइन में बैट कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहग भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प्लेन में उ और उसके बाद किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जनमोचसव मनाया जा रहा है और बड़ी बात यहीं देखिए न सर्फ अयुद्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनकी लिए आज का दिन ब माहौल बेहत भावुक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिवविता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अध्भुत, अलोकिक और दिव्वि नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवंश्री श्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भवे राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्द चैत्रमास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वो पल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लिला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोश्नी राम लिला के मस्तक तक पहुँची गर्द ग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लिला का ललाड जगमगा रहा था घंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लिला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लिला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्ट क्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्यगोपाल दास मासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलावा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरू राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्यान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोशनी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई विज्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्व माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में वगवान राम के जन्म के समय बना था सूरे देश में एक नया माहोर है और ये प्रभु राम का बर्थडे 500 साल के बाद आया है जब वो अपने निजगर में बर्थडे मनाने का सवभाग मिला है मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरे देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला राम नवमी के इस पावन पर पर आयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भक्तों के लिए बीज घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है राम नवमी के मौके पर ठीक बारा बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठां करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए राम नवमी के मौके पर ठीक बारा बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठां करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से आदिवती है सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उट्सव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉक्टर में इस सुर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षन उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सुर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त तो दोसी तरफ पिम ने भी ये नजारा ये तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उनें वक्त मिला उन्होंने सुर्य तिलक की ये तस्वीरे देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूरित तिलक का ये पल प्लेन में बैट कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहद भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी राम लला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष्ठा की दिन की भी तस्वीरे सामने आई थी या राम मंदिर से खासकal कोई भी जुडा अगर कोई भी तस्वीर सामने आती Benek के भीतर से जहां पर सूरेत लग कीुचते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पियमोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प्लेन में उन्होंने इन तस्वीरों को जन्मोद्सव मनाया जा रहा है और बड़ी बात यहीं देखिए न सर्फ आयोध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनके लिए आज का दिन बेहत खास हो जाता है क्योंकि बार-बार ये मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहां विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नवमी का तेहार ऐसे में ये पूरा का पूरा माहौल बेहत भावुक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिव्विता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अध्भुत अलोकिक और दिव्वि नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके से त्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवंश्री श्री राम के जन्द पर ठीक बारा बजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भवे राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्द चैतर मास के शुकल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वो पल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोशनी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की ध्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभी जीत महुर्थ में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लला के जन्मोच सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्टक्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत रत्य गुपाल दास महासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलावा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरू राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहत किया गया सूर्य तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूर्य की रोश्णी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई व्यज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूर्य देव का विशेश महत्व माना जाता है वैदिक काल से ही सूर्य को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूर्य तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूर्य देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वो है दिर सिहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और वेज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूरे तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्वग्रु में अंधेरे के बीच सूरे की रोश्नी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गोंज है जो भक्त है उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो किरणे हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पात्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आयूं तो आज के इस दिन यह राम लाला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के पात्रा मन को तो बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइफ देखने और इतना बहुत ही ज्यादा क्राउड है और यह क् सब का मन में कितना सब प्यार है राम जी के लिए और यहां पर देखके इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गए और मन बहुत प्रेम और जो आज हमने हमेरे दर्सन हुए हैं सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब आरा जो राम नोमी इसी तरीके के राम नोमी मनें हम राम जी के भक्त हम उनके दर्सन से अहलादित हैं खुसी है मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जा से तो जैश्री राम का उद्धोश कर रहे हैं ये भक्त और आज जिस तरह से राम नौमी का तेवहार मनाया जा रहा है इस छण को ये भावुकता से बया करते ह तो आयोध्या से ग्राउंड रिपोर्ट आपने देखी और राम नवी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तर धारण किये थी सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साढ़ी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लला को पंचमरित से स्नान कराया गया और उनका भवेश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुखुट हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंके सुर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर राम लला के दिव्यश्रंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जन्मोचसव के मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तर धारन किये हैं जिसमें हलका गुलाबी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जन्म के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्त्र पहनाए थे इसी वज़ह से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाग तैयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामृत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद राम लला को भोग लगा कर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरी राम की ये पौशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरी राम मंदर के गर्वग्रे में पुजारियों के द्वारा मंत्रो चार के बीच प्रभू राम लला का भव्य श्रिंगार किया गया राम लला ने जनमोचव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगोठे भी धारण की हुई है राम लला के श्रिंगार के बाद खास श्रिंगार आरती भी की गई बिरो रिपोट जी मीटिया 500 सालों के बाद ये पहला मौका है जब राम लला का जनमोचव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भक्तिस पावन पर्व में शामिल होने के लिए आयोध्या पहुंच रहे हैं और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स पुछ इस तरह आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 350 का रिगर दिन रात सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरह फूलों से सजा दिया गया है मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवनी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरह के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गए है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरह लाइट से सजा दिया गया है इस दोरान वेदों और पुराणों का पाठ भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए है इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा व्यवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तयनाती है CCTV कैमरों के साथ इंटेलिजरंस नेट्वर्क को सकरिये कर दिया गया है सुरक्षा व्यवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UPI पोलिस के जवान तयनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तरप्रदेश पुलिस के जवानों की तयनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तयनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जोसे भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे है इस खास उत्सव पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैश्री राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नवमी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश की ज़ा रही है राम नवमी के मौके पर ठीक बारह बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो ये तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवती है सूर्य तिलक की ये तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी अयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद अयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीयम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और ये भावुक्षन उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक तो दूसी तरफ पीयम ने भी ये नजारा ये तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त मि कि ये तस्वीरें देखी और पीयम मोदी असम के नलबारी में थे पीयम मोदी ने सूर्य तिलक का ये पल प्लेइन में बैठ कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीयम ने जूते भी उतार रखे थे पीयम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहग भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीयम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृति पीयम मोदी नजर आए बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीयम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिल उस वक्त प्लेन में उन्होंने इन तस्वीरों को देखा और इन पलों को जिया तो इस वक्त तीन तस्वीरे आपके सामने हैं सबसे पहली तस्वीर राम लला का सुरे तिलक किया गया और उसके बाद किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का पूरा माहौल बेहत भावुक जगमग ललाट सूरी की रोश्डी से सूरी वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार लें उतना कम है इसकी दिविता को जितना आखों में बसा लें उतना मन न भरे अद्भुत, अलोकिक और दिवि नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके से त्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरी वन्शिक श्री राम के जन्द पर ठीक बारा बजे साक्षाथ सूरी देव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भविर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोश्नी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्द ग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत मुहुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्ट क्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्य गोपाल दास माहसचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगदगुरु राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्बगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वग्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुत्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वो है दिरिस इहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भक्तों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की वेवस्ता की गई है और वेज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूर्य तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्वग्रु में अंधेरे के बीच सूर्य की रोश्नी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गोज है जो भक्त है उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो किरणे हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पात्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आयूं तो आज के दिन यह राम लाला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरीके पार मन को तो बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइव देखने और इतना बहुत ही जदा क्राउड है और यह क्राउड दे लिए और यहां पर देखके इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गए और मन बहुत प्रेम और जो आज हमने हमेरे दर्शन हुए है जिस तरफ से आज का जो दृष्ष्य था वो कहीं न कहीं भावुक कर देने वाला था बहुत मन को बहुत जादा भावुक हो गया है मन को और बहुत ही अच्छा लग रहा मतलब भगवा ने हमारे जो है दर्शन कर रहा दिन था और इतने अच्छे से दर्शन कर रहा है जिस तरह से राम नौमी का त्योहार जिनाया जा रहा है इस छण को ये भावुकता से बया करते हुए नजार आ रहा है कामरामेन गिरिश के साथ नितिश कुमार पांडे जी मीजा आयोध्या तो ये उध्या सिग्राउं रिपोर्ट आपने देखी और राम नौमी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तरधारण किये थी सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साथी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लला को पंचम्रिट से स्नान कराया गया और उनका भववे श्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुकुट हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंग के सुर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर राम लला के दिव्य श्रिंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जन्मोत्सव के मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तर धारन किये हैं जिसमें हलका गुलावी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जन्म के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्तर पहनाए थे इसी वचह से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाक तैयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले सनान कराया गया ये स्नान पंचामृत और देश भर की नधियों से आये हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद राम लला को भोग लगा कर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरी राम की ये पौशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरी राम मंदर के गर्बग्रे में पुजारियों के द्वारा मंतरो चार के बीच प्रभू राम लला का भव्य श्रंगार किया गया राम लला ने जनमोचव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगोठे भी धारण की हुई है राम लला के श्रंगार की बाद खास श्रंगार आरती भी की गई बीर रिपोट जी मीटिया पांच सो सालों के बाद ये पहला मौका है जब राम लला का जनमोचव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भक्तिस पावन पर्व में शामिल होने के लिए आयोध्या पहुंच रहे है और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स पुछ इस तरहा आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 325 कारिगर दिन राथ सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरहा फूलों से सजा दिया गया है मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवमी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरहा के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गए है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरहा लाइट से सजा दिया गया है इस दोरान वेदों और पुराणों का पाठ भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए है इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा विवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तयनाती है CCTV कैमरों के साथ इंटेलिजरन्स नेट्वर्क को सकरिये कर दिया गया है सुरक्षा विवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UPI पोलिस के जवान तयनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तरप्रदेश पुलिस के जवानों की तयनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तयनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जोसे भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे है इस खास उत्सव पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैशुरी राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नवमी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश कीज़ा रही है राम नवमी के मौके पर ठीक बारा बच्चते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो ये तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिये सूर्य तिलक की ये तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी अयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है रामलला का ललाट और पाच्छो साल बाद अयोध्या में राम दवनी का उच्छव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सुर्य तिलक की तस्वीरे देखी और ये भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सुर्य तिलक हुआ अनोखी चटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त दूसरी तरफ पीम ने भी ये नजारा ये तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त मिल की ये तस्वीरें देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का ये पल प्लेइन में बैट कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहड भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष नजर आए बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जनमोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यहीं देखिए न सर्फ अयुद्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनकी लिए आज का दिन बेहत खास हो जाता है क्योंक जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिव्विता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अद्भुत अलौकिक और दिव्विन नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके से त्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवंश्री श्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भव्वे राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्द चैत्रमास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वो पल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लिला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोशनी राम लिला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लिला का ललाड जगमगा रहा था घंटियों और शंक की ध्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभी जीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लिला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लिला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्ट क्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत रत्य गुपाल दास मासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलावा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे, गा रहे थे इससे पहले जगदगुरू रागवाचारी ने 51 कलशों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्यान के फॉर्मूले के तहत किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंज थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोश्णी गर्भगह तक रामलला के मस्तक तक पहुँचाई गई वैज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयोग था जैसा त्रेता युग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वो है दिरिस इहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुबब साढ़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और वैज्यानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूरे तिलक किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्भग्रु में अंधेरे के बीच सूरे की रोश्नी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अधुद्ध था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गूज है जो भक्त है उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो किरणे हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पात्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आयूं तो आज के दिन यह राम लाला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के पाती अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइव देखने और इतना बहुत ही ज़्यादा क्राउड है और यह क्राउड देखे इसा ल लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पे आ गए और मन बहुत अंत लगता है चैस्णी आप से मैं तो किस तरह के महां मैं जिस वक्ति यह बहुत ही मतला प्रभू के प्रति बहुत प्रेम और जो आज हमने अम्यारे दर्सन हुए हैं सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब से दिर्श्य था वह कही ना कहीं भावुक कर देने वाला था बहुत मन को भाव बहुत जादा भावुक हो गया है मन को और बहुत ही अच्छा लग रहा था मितलब भगवान ने हमारे जो वह दर्सन कराई पहला दिन था और इतने अच्छ से दर्शन कर रहा है। और जो भगवान के सुर्य पे वह जो दिखाई दिया, उसका जो आकर्शन था इतना अच्छा था दिल बाग-बाग हो गया. हर राम नौमि इसी तरीके के राम नौमि मने हम राम जी के भक्त हम उनके दर्सन से अहलादित हैं, ठुसी है, मन में इतनी ठुसी है कि जिसको बया नहीं किया जासा आज जिस तरह से राम नौमि कत्योहार मनाया जा रहा है इस छण को ये भावुकता से बया करते हुए नजार आ रहा है कामरामेन गिरिश के साथ नितिश कुमार पांडे, जी मीजा, आयोध्या तो आयोध्या से ग्राउन रिपोर्ट आपने देखी और राम नव्मी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तरधारण किये सूर्य तलक से पहले आज सुबह साड़ी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लला को पंचमरिट से स्नान कराया गया और उनका भवविश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुखुट हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंग के स्वर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर राम लला के दिव्यश्रिंगार की ये अद्भुत तस्वीर है अपने जनमोचसव की मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तरधारण किये हैं जिसमें हलका गुलाबी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जनम के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्तर पहनाए थे इसी वच्छे से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाक तैयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामरत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद रामलला को भोग लगाकर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरीराम की ये पोशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरीराम मंदर की गर्वग्रे में पुजारियों की द्वारा मंतरो चार के बीच प्रभू रामलला का भव्य श्रंगार किया गया रामलला ने जनमोचव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगूठे भी धारण की हुई है रामलला के श्रंगार की बाद खास श्रंगार आरती भी की गई बीर रिपोर्ट जी मीटिया 500 सालों के बाद ये पहला मौका है जब रामलला का जनमोचव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भक्त इस पावन पर्व में शामिल होने के लिए अयोध्या पहुंच रहे है और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स पुछ इस तरहा आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 325 कारिगर दिन राद सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरहा फूलों से सज़ा दिया गया है मंदिर के बाहर का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवमी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरहा के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गये है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरहा लाइट से सजा दिया गया है इस दौरान वेदों और पुराणों का पार्ट भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए है इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा विवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तैनाती है CCTV कैमरों की साथ इंटेलिजरन्स नेट्वर्क को सक्रिये कर दिया गया है सुरक्षा विवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UP पोलिस की जवान तैनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तर प्रदेश पुलिस के जवानों की तैनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी आयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जो से भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे है इस खास उत्सव पर उत्साहा से भरी आयोध्या में जैश्री राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नव्मी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश कीज़ा रही है राम नव्मी के मौके पर ठीक बारा बच्चते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गये तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और 500 साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उट्सव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त तो दूसरी तरफ पीम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त तिलक की यह तस्वीरें देखी और पीम मोदी असम के नलबाडी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का यह पल प्लेइन में बैट कर देखा और खास पात यह रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ने आई थी यह नाम मंदिर से खास कर कोई भी जुडा अगर कोई भी तस्वीर सामने आती है तो वो भावुक हो जाते हैं और भावुकता की यही एक तस्वीर प्लेइन के बीतर से जहां पर सूर्य तिलक की ना सिर्फ तस्वीरें देखते हुए पीम मोदी नजर आए बलक ने इन तस्वीरों को देखा और इन पलों को जिया तो इस वक्त तीन तस्वीरें आपके सामने हैं सबसे पहली तस्वीर राम लला का सुर्य तिलक किया गया और उसके बाद किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जन्मोटसव मनाया जा रहा है और देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनके लिए आज का दिन बेहत खास हो जाता है क्योंकि बार बार ये मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहां विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम न जगमग ललाट सूर्य की रोश्टी से सूर्य वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार लें उतना कम है इसकी दिविता को जितना आखों में बसा लें उतना मन न भरे अध्भुत, अलोकिक और दिविन नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूर्य वन्शिक श्री राम के जन्द पर ठीक बारा बजे साक्षाथ सूर्य देव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भविर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोश्नी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्दगरह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गया राम लला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्ट क्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नृत्य गूपाल दास मासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुँचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरु राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वग्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुत्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वह अधिरिस इहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदर में आज सुबव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और वेज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूर्य तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्भग्रु में अंधेरे के बीच सूर्य की रोश्नी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेष दर्शन विशेष आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके कहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो खिरने हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आई हूं तो आज के दिन यह आपनोब में के दिन यह सब देख के बहुत ही अच्छा लग रहा है और दर्सन भी और जो सुझे किरन मन में किस तरह के भावा है आम तोर पर जब राम लला के मस्तक को सपर्श की जब करने तो उसवक्त मन में क्या किस तरह के बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइफ देखने और इतना बहुत ही जज़दा राम जी के लिए और यहां पर देखके इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गये हैं और मन बहुत सांथ लगता है चैस्रीराम करी और आप कहा से में डेली से तो किस तरह के आदिया जिस वक्ति हैं में बहुत ही मतलब प्रहू के प्रति बहुत प्रेम और जो तो आज हमने अमेरे दर्शन हुए हैं सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब पाराम से दर्शन भगवाने करा का तरह से तरफ से आज का जो दृष्ष था वह कही न कहीं भावु कर देने वाला था पहुत मन को भाव बहुत जादा भावु लुक हो गया है मनको और बहुत ही कि दिल बाग-बाग हो गया हर राम नॉमी इसी तरीके के राम नॉमी मने हम राम जी के भग्त हम उनके दर्सन से अहलादित हैं खुसी है मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जा से इस छण को ये भावुकता से बया करते हुए नजर आ रहा है सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साधी तीन बजे राम लिला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लिला को पंचमरित से स्नान कराया गया और उनका भविश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुकुट हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंग के सुवर्ण जड़त वस्त्र राम नवमी पर राम लिला के दिव्य श्रिंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जन मोचसव की मौके पर राम लिला ने पीले रंग के वस्त्रधारन किये हैं जिसमें हलका गुलाबी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लिला के जन्म के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्त्रध पहनाए थे इसी वच्छे से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाक तयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लिला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामरत और देश भर की नदियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद रामलला को भोग लगाकर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरीराम की ये पोशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरीराम मंदर की गर्बग्रे में पुजारियों की द्वारा मंतरो चार के बीच प्रभू रामलला का भव्य श्रंगार किया गया रामलला ने जनमोचव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगोठे भी धारण की हुई है रामलला के श्रंगार की बाद खास श्रंगार आरती भी की गई बिर रिपोर्ट जी मीटिया 500 सालों के बाब ये पहला मौका है जब रामलला का जनमोचव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भगत इस पावन पर्व में शामिल होने के लिए अयोध्या पहुँच रहे है और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स कुछ इस तरहा आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 325 कारिगर दिन रात सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरहा फूलों से सज़ा दिया गया है मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवनी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरहा के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गए है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरहा लाइट से सज़ा दिया गया है इस दोरान वेधों और पुराणों का पार्ट भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए हैं इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा विवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तैनाती है CCTV कैमरों की साथ इंटेलिजरंस नेट्वर्क को सकरिये कर दिया गया है सुरक्षा विवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UP पोलिस की जवान तैनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तर प्रदेश पुलिस के जवानों की तैनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जो से भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे है इस खास उस्व पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैश्री राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नव्मी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश कीज़वा रही है राम नव्मी के मौके पर ठीक बारा बच्चते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्णी से जगमगा उठा करीब चार मिनत तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनिट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उट्सव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालों के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त तो दूसरी तरफ पीम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त तिलक की यह तस्वीरें देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का यह पल प्लेइन में बैठ कर देखा और खास पात यह रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि यह उनके लिए बेहद भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष नजराएं बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोकसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प् किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जन्मोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यही देखिए ना सिर्फ आयुध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनकी लिए आज का दिन बेहत खास हो ज करता है क्योंकि बार-बार यह मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहां विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नव्मी का त्योहार ऐसे में यह पूरा का पूरा माहौल बेहत भावक जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार लें उतना कम है इसकी दिविता को जितना आखों में बसा लें उतना मन न भरे अध्भुत, अलोकिक और दिविन नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूर्वन्शिक श्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षात सूर्देव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भविर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा भजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम नला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थी तभी ठीक बारा भजते ही सूरी की रोश्णी राम नला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम नला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्त में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्व सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम नला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गये राम लला के जन्मोत सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्टक्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्यगोपाल दास महासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुँचे थे राम जन्म के वक्त भक्त शद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरू राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्बगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वग्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में वगवान राम के जन्म के समय बना था सूरे देश में एक नया माहोल है और ये प्रभु राम का बर्थडे 500 साल के बाद आया है जब वो अपने निजगर में बर्थडे मनाने का सवभाग मिला है मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूर्य देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके और नहीं चले थे वह अध्रिस इहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भग्तों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और विज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूरे तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्वग्रु में अंधेरे के बीच सूरे की रोशनी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गोज है जो भक्त है उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो किरने हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पाद्र मैं कैलिफोनिया अमरिका से आई हूं तो आज के दिन यह राम लाला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के पाद्र मन को तो बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइफ देखने और इतना बहुत ही ज़्यादा क्राउड है और यह क्र है राम जी के लिए और यहां पर देखके इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गए हैं और मन बहुत प्रेम और जो आज हमने हमेरे दर्शन हुए हैं सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब आराम से दर्शन भगवान ने कर रहा है जिस तरह से आज का जो द्रिश्य था वो कहीं न कहीं भावुक कर देने वाला था बहुत मन को बहुत ज़्यादा भावुक हो गया है मन को और बहुत ही अच्छा लग रहा मतलब भगवान ने हमारे जो है दर्शन कर पहला दिन था और इतना अच्छा था कि दिल बाग बाग हो गया हर राम नौमी इसी तरीके के राम नौमी मने हम राम जी के भक्त हम उनके दर्सन से अहलादित हैं खुसी है मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जासे तो जैश्री राम का उद्गोश कर रहे हैं ये भक्त और आज जिस तरह से राम नौमी का त्योहार मनाया जा रहा है इस छण को ये भावुकता से बया करते हुए नजार आ रहा है कैमरामेन गिरिश के साथ नितिश कुमार पांडे जी मीजा आयोध्या तो ये उद्धिया सिग्राउं रिपॉर्ट आपने देखी और राम नौमी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तर धारण किये थी सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साथी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लला को पंचम्रिट से स्नान कराया गया और उनका भवविश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुखुट हीरे के कंगन माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंके सुर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर राम लला के दिव्यश्रंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जन्मोचसव के मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तर धारण किये हैं जिसमें हलका गुलावी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जन्म के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्त्र पहनाए थे इसी वचह से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाग तैयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामृत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद राम लला को भोग लगा कर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरीराम की ये पॉशाक खास तौर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरी राम मंदर के गर्वग्रे में पुजारियों के द्वारा मंत्रो चार के बीच प्रभू रामलला का भव्य श्रिंगार किया गया रामलला ने जनमोट्सव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगोटे भी धारण की हुई है रामलला के श्रिंगार के बाद खास श्रिंगार आरती भी की गई बिर रिपोट जी मीटिया पांच सो सालों के बाद ये पहला मौका है जब रामलला का जनमोट्सव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भक्तिस पावन पर्व में शामिल होने के लिए आयोध्या पहुँच रहे है और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स पुछ इस तरहा आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 325 कारिगर दिन रात सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरहा फूलों से सजा दिया गया है मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवमी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरहा के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गए है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरहा लाइट से सजा दिया गया है इस दोरान वेदों और पुराणों का पार्ट भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए है इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा व्यवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तयनाती है CCTV कैमरों के साथ इंटेलिजरन्स नेट्वर को सकरिये कर दिया गया है सुरक्षा व्यवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UP पोलिस के जवान तयनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तर प्रदेश पुलिस के जवानों की तयनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तयनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जो से भक्त पूरे कालिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रही है इस खास उत्सव पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैश्री राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नवमी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश की ज़ा रही है राम नवमी के मौके पर ठीक बारह बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है रामलला का ललाट और पाफ सो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त तो दूसरी तरफ पीम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त तिलक की यह तस्वीरें देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का यह पल प्लेन में बैटकर देखा और खास पात यह रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि यह उनके लिए बेहर भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी राम लला के दर्शन के लिए पहुंचते हैं या फिर प्रान पृतिष्ठा की दिन की भी तस्वीरे सामने आई थी या राम मंदिर से खा देख रहे थे हाला कि लोकसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प्लेन में उन्होंने इन तस्वीरों को देखा और इन पलों क जिया तो इस वक्त तीन तस्वीरें आपके सामने हैं सबसे पहली तस्वीर राम लला का सुर्य तिलक किया गया और उसके बाद किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जन्मोचसव मनाया जा रहा है और बड़ी बात यही देखिए ना सिर्फ को वहाँ विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नम्मी का तियोहार ऐसे में यह पूरा का पूरा माहौल बेहत भावुक जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिव्विता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अध्भुत अलोकिक और दिव्विन नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवंश्री श्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भविर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वो पल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोश्नी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्ता अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभी जीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीरतक्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्यगोपाल दास महासचिव चंपत्राय मौजूद थे इसके अलावा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त शद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरु रागवाचारी ने 51 कल्षों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूर्य तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूर्य की रोष्णी गर्बगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई विज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूर्य देव का विशेश महत्माना जाता है वैदिक काल से ही सूर्य को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचानकी की गणना के मताबिक सूर्य तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयोग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूर्य देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वह अध्रिस इहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साढ़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और विज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूर्य तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्भग्रु में अंधेरे के बीच सूर्य की रोश्नी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गोज है जो भक्त हैं उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो खिर्णे हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पाद्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आयूं तो आज के दिन यह राम लाला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के पाद्रा मन को तो बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइव देखने और इतना बहुत ही ज़्यादा क्राउड है और यह क्राउड देखे इसा लगता है कि सब कमन में कितना सब प्यार है राम जी के लिए और यहां पर देखके इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गये हैं और नहीं पहुत प्रेम और जो आज हमने हमेरे दर्सन हुए है सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब आराम से दर्शन भगवान ने कर रहा है। इसी तरीके के राम नौमी मने हम राम जी के भग्त हम उनके दर्शन से अहलादित हैं, खुसी है, मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जा से। से ग्राउं रिपोर्ट आपने देखी और राम नौमी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तर धारण किये थी। सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साधी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई, जिसके बाद राम लला को पंचमृत से स्नान कराया गया और उनका भवेश्रिंगार हुआ। सिर पर सोने का मुकुट, हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंके सुर्ण जड़त वस्तर। राम नवमी पर राम लला के दिव्य श्रंगार की ये अदभुत तस्वीर है। अपने जन्मोचसव की मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तर धारन किये हैं, जिसमें हलका गुलाबी रंग भी शामिल है। मानता है कि राम लला के जन्म के बाद माता कौशलया ने उन्हें पीले वस्तर पहनाए थे। इसी वचह से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाग तयार की गई है। राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुख्द हो गए। राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया। ये स्नान पंचामृत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया। राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए। जिसके बाद राम लला को भोग लगा कर उनके श्रिंगार की शुरुवात की गई। भगवान शुरी राम की ये पौशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है। शुरी राम मंदर के गर्ब ग्रे में पुजारियों के द्वारा मंतरो चार के बीच प्रभू राम लला का भव्य श्रिंगार किया गया। राम लला ने जन मोट्सव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार, हीरे के कंगन, विजय माला समेथ पन्ना की आंगोटे भी धारण की हुई है। राम लला के श्रिंगार की बाद खास श्रिंगार आरती भी की गई। बिर रिपोट जी मीटिया। 500 सालों के बाद ये पहला मौका है जब राम लला का जन मोट्सव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है। देश दुनिया से भक्तिस पावन पर्व में शामिल होने के लिए अयोध्या पहुँच रहे हैं। और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है। पाँच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स कुछ इस तरह आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है। करीब 350 कारिगर दिन रात सजावट के काम में लगी रहे। जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरह फूलों से सजा दिया गया है। मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे। राम नवमी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरह के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गये हैं। इसके अलावा मंदिर को पूरी तरह लाइट से सजा दिया गया है। इस दोरान वेदों और पुराणों का पार्ट भी किया जवा रहा है। भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तैयार किये गए हैं। इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा विवस्था भी की गई है। जिसमें राममंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है। चप्पे चप्पे पर पुलिस की तैनाती है। CCTV कैमरों के साथ इंटेलिजरंस नेट्वर्क को सकरिये कर दिया गया है। सुरक्षा विवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UP पुलिस की जवान तैनाती है। आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके। सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके। इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई हैं जो से भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे हैं। इस खास उस्थव पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैश्री राम का उद्गोश हो रहा है। और इस राम नवमी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश कीज़वा रही है। राम नवमी के मौके पर ठीक बारा बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठां। करीब चार मिनित तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए। तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनिट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद आयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालों के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त तो दूसरी तरफ पीम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त तिलक की यह तस्वीरें देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का यह पल प्लेइन में बैठ कर देखा और खास पात यह रही कि उस वक्त पीम में जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि यह उनके लिए बेहद भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प्लेन में उन्हों किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जनमोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यही देखिए ना सिर्फ आयुध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनकी लिए आज का दिन बेहत खास हो जा क्योंकि बार-बार यह मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहां विराज मान किया जाया और उसके बाद आज पहली बार राम नम्मी का त्योहार ऐसे में यह पूरा का पूरा माहौल बेहत भावक जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार लें उतना कम है इसकी दिविता को जितना आखों में बसा लें उतना मन न भरे अध्भुत, अलोकिक और दिविन नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूर्वन्शिक श्री राम के जन्द पर ठीक बारा बजे साक्षात सूर्देव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भवेर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम नला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थी तभी ठीक बारा बजते ही सूरी की रोश्णी राम नला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम नला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की ध्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम नला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गये राम लला के जन्मोच सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्तक्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्यगोपाल दास महासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलावा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरु राघवाचारे ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्ब गहत तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वग्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्व माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में वगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुत्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके और नहीं चले थे वह अधरिसी नहीं दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और विज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूर्य तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्वग्रु में अंधेरे के बीच सूर्य की रोश्नी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गोज है जो भक्त है उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो किरने हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिपरा पात्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आयूं तो आज के दिन यहां पर देखके बहुत ही अच्छा लग रहा है और दर्सन भी और जो सुझे किरंड हुआ 12 बजे बहुत ही अच्छा लगा मन में किस तरह के भावा है आम तोर पे जब रामलला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के पाव मन को तो बहुत ही बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम दूर से देख रहे थे और और यहां पर लाइफ देखने और इतना बहुत ही ज्यदा doing the और एक रावड करें यसा लगता है कि सब का मन में कितना से पैयर है राम जी के लिए और यहां पर देखके के यह इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गये है और मन बहुत सांत लग जा संधा जै श्निराम कलिफोर्या और आप कहा सकते मैं डेली इस तो किस तरह कर मुन में आय सबीने प्रभू के प्रती बहुत प्रेम प्रेम और जो मैं अमने दर्शन और सौचा नहीं थैं लेकिन बहुत ही मतलब भावर। का न但是 आज का दृष्ष्य सीय। वह बहुत मन्य राइव वется कर देने वाரा है इस पंझे डिखाई दिया औस धिल बाग बाग हो गया हर राम नौमी इसी तरीके के राम नौमी मने हम राम जी के भगत हम उनके दर्सन से अहलादित हैं खुसी है मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जासे। मन नहीं जैस्री राम का उद्गोश कर रहे हैं ये भक्त और आज जिस तरह से राम नौमी का तेवहार मनाया जा रहा है इस छण को ये भावुकता से बया करते हुए नजार आ रहे हैं कैमरामेन गिरिश के साथ नितिश कुमार पांडे जी मीजा आयोध्या तो ये उद्धिया सिग्राउं रिपोर्ट आपने देखी और राम नौमी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तरधारण किये थी सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साथी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लला को पंचम्रिट से स्नान कराया गया और उनका भववेश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुकुट हीरे के कंगन माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंके सुर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर राम लला के दिव्यश्रंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जन्मोदसव के मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तरधारन किये हैं जिसमें हलका गुलाबी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जन्म के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्त्र पहनाए थे इसी वच्छ से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाग तैयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामृत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद राम लला को भोग लगा कर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरी राम की ये पौशाख खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरी राम मंदिर के गर्वग्रे में पुजारियों के द्वारा मंत्रो चार के बीच प्रभू रामलला का भव्य श्रिंगार किया गया रामलला ने जनमोचव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगोठी भी धारण की हुई है रामलला के श्रिंगार के बाद खास श्रिंगार आरती भी की गई बिर रिपोट जी मीटिया 500 सालों के बाद ये पहला मौका है जब रामलला का जनमोचव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भक्तिस पावन पर्व में शामिल होने के लिए अयोध्या पहुँच रहे हैं और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स कुछ इस तरहा आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 350 का रिगर दिन रात सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरहा फूलों से सजा दिया गया है मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवमी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरहा के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गए है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरहा लाइट से सजा दिया गया है इस दोरान वेदों और पुराणों का पाठ भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए है इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा विवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तयनाती है CCTV कैमरों के साथ इंटेलिजरन्स नेट्वर को सकरिये कर दिया गया है सुरक्षा विवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UP पोलिस के जवान तयनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तरप्रदेश पुलिस के जवानों की तयनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तयनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जो से भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रही है इस खास उत्सव पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैश्री राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नवमी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश की ज़वा रही है राम नवमी के मौके पर ठीक बारह बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्णी से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी अयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद अयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीएम मोदी ने भी हेलिकॉक्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षन उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक तो दूसी तरफ पीएम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त म देखी और पीएम मोदी असम के नलबाडी में थे पीएम मोदी ने सूर्य तिलक का ये पल प्लेइन में बैट कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीएम ने जूते भी उतार रखे थे पीएम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहद भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीएम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृ पीएम मोदी नजराएं बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर हैं पीएम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प्लेन में उन्होंने इन तस्वीरों को देखा और इन पलों को जिया तो इस वक्त तीन तस्वीरे आपके सामने हैं सबसे पहली तस्वीर राम लला का सुर्य तिलक किया गया और उसके बाद किस तरह से पूरा ललाटूंग का जगमग हुआ है भव्य राम का जन्मोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यहीं देखिए न सर्फ अयोध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनके लिए आज का दिन बेहत खास हो जाता है क्योंकि बार बार यह मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहाँ विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नवमी का तेवहार ऐसे में यह पूरा का पूरा माहौल बेहत भावुक जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिविता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अद्भुत, अलोकिक और दिवि नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूर्वन्शिक श्री राम के जन्द पर ठीक बारा बजे साक्षाथ सूर्य देव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भविर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्व चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बज़े आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रोचार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोश्णी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था घंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभिजीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भवे सूरी तलक किया गया सूरी तलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्ट क्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नृत्य गोपाल दास मासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुँचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगद गुरु राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहत किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई विज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुत्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वो है दिरिशिया दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और वेज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूर्य तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्भग्रु में अंधेरे के बीच सूर्य की रोश्णी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गोज है जो भक्त हैं उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो खिर्णे हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पाद्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आयूं तो आज के दिन यह राम लाला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के पाद्रा मन को तो बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइव देखने और इतना बहुत ही ज़्यादा क्राउड है और यह क्राउड देखे इसा लगता है कि सब का मन में कितना सब प्यार है राम जी के लिए और यहां पर देखके इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गए हैं और मन बहुत प्रेम और जो आज हमने हमेरे दर्सन हुए हैं सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब आजकर भाण से दर्सन ने कर रहा ज़ू जिसतरत से आज जो दूर्षच्च था वो कहीं न ना कहीं भावो कर देने वाला था था मनें हम राम जी के भक्त हम उनके दर्सन से अहलादित है खुशी है मन में इतनी खुशी है कि जिसको बया नहीं किया जा साथ रहा है इस चण को यह भावुपता से बया करते हुए नजार आ रहा है कामरमें गिरिश के नितिश कुमार पांडे जी मिजा आयोध्या तो आयोध्या से ग्राउंड रिपोर्ट आपने देखी और राम नवी के इस खास मौके पर रामलला ने खास तरह के पीले वस्तरधारण किये थी सूर्य तलक से पहले आज सुबा साड़ी तीन बजे रामलला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद रामलला को पंचमरिट से स्नान कराया गया और उनका भवेश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुकुट हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंग के सुर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर रामलला के दिव्यश्रिंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जनमोचव की मौके पर रामलला ने पीले रंग के वस्तरधारण किये हैं जिसमें हलका गुलाबी रंग भी शामिल है मानता है कि रामलला के जनम के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्तर पहनाए थे इसी वचह से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाख तैयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामरत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद राम लला को भोग लगा कर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरी राम की ये पोशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरी राम मंदर के गर्वग्रे में पुजारियों के द्वारा मंत्रो चार के बीच प्रभू रामलला का भव्य श्रिंगार किया गया रामलला ने जनमोचव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगोठे भी धारण की हुई है रामलला के श्रिंगार के बाद खास श्रिंगार आरती भी की गई बिरो रिपोट जी मीटिया 500 सालों के बाद ये पहला मौका है जब रामलला का जनमोचव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भक्तिस पावन पर्व में शामिल होने के लिए आयोध्या पहुंच रहे हैं और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स पुछ इस तरहा आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 350 का रिगर दिन राथ सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरहा फूलों से सजा दिया गया है मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवनी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरहा के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गए है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरहा लाइट से सजा दिया गया है इस दोरान वेदों और पुराणों का पाठ भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए है इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा व्यवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाले मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तयनाती है CCTV कैमरों के साथ इंटेलिजरन्स नेट्वर्क को सकरिये कर दिया गया है सुरक्षा व्यवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UPI पोलिस की जवान तयनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तरप्रदेश पुलिस के जवानों की तयनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तयनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जोसे भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे है इस खास उत्सव पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैशुरी राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नवमी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश कीज़ा रही है राम नवमी के मौके पर ठीक बारह बचते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो ये तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवती है सूर्य तिलक की ये तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अधबुद नजारा और इस वक्त जो भी अयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाफ सो साल बाद अयोध्या में राम दवनी का उच्छव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और ये भावक्षन उन तमाम श्रधालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी चटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त तो दूसी तरफ पीम ने भी ये नजारा ये तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त मिला उन्होंने सूर्य तिलक की ये तस्वीरे देखी और पियम मोदी असम के नलबाडी में थे पियम मोदी ने सूरत तलक का ये पल प्लेन में बैठ कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पियम ने जूते भी उतार रखे थे पियम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहड भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पियम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुचते हैं या फिर प्रान पृतिष्ठा की दिन की भी तस्वीरे सामने आई थी या राम मंदिर से खासकर कोई भी जुड़ा अगर कोई भी तस्वीर सामने आती है तो वो भावुक हो जाते हैं और भावुकता की यही एक तस्वीर प्लेन के बीतर से जहां पर सुर्य तिलक की ना सिर्फ तस्वीरे देखते हुए पियम मोदी नज़र आए बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पियम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प्लेन में उन्होंने इन तस्वीरों को देखा और इन पलों को जिया तो इस वक्त तीन तस्वीरे आपके सामने हैं सबसे पहली तस्वीर राम लला का सुरे तिलक किया गया और उसके बाद किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जनमोटसव मनाया जा रहा है और बड़ी बात यही देखिए ना सिर्फ अयोध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनकी लिए आज का दिन बेहत खास हो जाता है क्योंकि बार बार यह मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहाँ विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नव्मी का तेहार ऐसे में यह पूरा का पूरा माहौल बेह जगमग ललाट सूर्ड की रोष्डी से सूर्वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिव्विता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अद्भुत, अलौकिक और दिव्वि नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके से त्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवंशी श्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भव्वे राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्द चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वो पल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लिला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोश्नी राम लिला के मस्तक तक पहुँची गर्द ग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्फ राम लिला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लिला का जन्म हो गया मंदिर में आर्ती की गई और सोहर गाए गए राम लिला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्ट क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्य गोपाल दास माहसचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलावा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रधा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरु राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया। से ही सूर्य को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है। वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूर्य तिलक के दोरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था। मानता है कि भगवान राम के जन्म के दोरान सूर्य देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे। इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला। त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे। रहा है आज कल्यू में और भगवान राम के उस मस्तिष पर। राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुबफ साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे। और भक्तों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है। और वेज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूरे तिलक किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था। और गर्भग्रु में अंधेरे के बीच सूरे की रोशनी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था। आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन, विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है। भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है, राम नाम की गोज है, जो भक्त हैं उनसे जानेंगे। क्या क्या जो आपने देखा है, उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया, सूरिक की जो खिर्णे हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया। कहां से आए हैं? मैं सिप्रा पात्र मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आई हूँ, तो आज के दिन यह राम नाम मी के दिन यह सब देख के बहुत ही अच्छा लगा। मन में किस तरह के भावा है, आम तोर पे जब राम लला के मस्तक को सपर्श की जब किरने, तो उस वक्त मन में क्या, किस तरह के बहुत ही अच्छा लगा, जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे, और आज यहां पे लाइव देखने, और इतना बहुत ही ज़्याद पे आगे हैं और मन बहुत साम्त लगता है, जैस्नीराम, कलिफोर्निया के आई है, और आप कहा से, मैं डेली से आगी है, तो किस तरह के भावा मन में आए, जिस वक्ती है, बहुत ही मतलब प्रभू के प्रभू के प्रती बहुत प्रेम दूर रहा है, और जो आज हमने हमेर हमेरे दर्सन हुए है, सोचा नहीं था, लेकिन बहुत ही मतलब आराम से दर्सन भगवान ने करा है, जिस तरह से आज का जो दृष्य था, वो कहीं न कहीं भावुक कर देने वाला था, बहुत मन को बहुत जादा भावुक हो गया है, मन को, और बहुत ही अच्छा लग रहा मतलब भगवान ने हमारे जो है, दर्सन करा दिया, पहला दिन था और इतने अच्छा से दर्सन करा है, राम नौमी थी भगवान की, और जो भगवान के सूरिये पर वो जो दिखाई दिया, उसका जो करशन था, इतना अच्छा था, कि दिल बाग बाग हो गया, हर राम नौ इसी तरीके के राम नौमी मने हम राम जी के भक्त हम उनके दर्सन से अहलादित हैं खुसी है मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जा से तो जैश्री राम का उद्धोश कर रहे हैं यह वहार मनाया जा रहा है इस छण को यह भावुकता से बया करते हुए नजारा कामरामेन गिरिश के साथ नितिश कुमार पांडे जी मीजा आयोध्या तो आयोध्या से ग्राउं रिपोर्ट आपने देखी और राम नौमी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तरधारण किये थी सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साथी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लला को पंचम्रिट से स्नान कराया गया और उनका भववेश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुकुट हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंग के स्वर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर राम लला के दिव्यश्रिंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जनमोचव की मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तरधारण किये हैं जिसमें हलका गुलावी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जनम के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्तर पहनाए थे इसी वचह से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाक तयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामरत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद रामलला को भोग लगा कर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरीराम की ये पोशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरी राम मंदर के गर्वग्रे में पुजारियों के द्वारा मंत्रो चार के बीच प्रभू रामलला का भव्य श्रिंगार किया गया रामलला ने जनमोचव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगोठे भी धारण की हुई है रामलला के श्रिंगार के बाद खास श्रिंगार आरती भी की गई बीर रिपोर्ट जी मीटिया 500 सालों के बाद ये पहला मौका है जब रामलला का जनमोचव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भक्तिस पावन पर्व में शामिल होने के लिए आयोध्या पहुंच रहे हैं और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पाँच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स पुछ इस तरह आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 325 कारिगर दिन राथ सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरह फूलों से सजा दिया गया है मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवमी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरह के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गए है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरह लाइट से सजा दिया गया है इस दोरान वेदों और पुराणों का पार्ट भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए है इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा विवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तयनाती है CCTV कैमरों के साथ इंटेलिजरन्स नेट्वर्क को सक्रिये कर दिया गया है सुरक्षा विवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UP पोलिस के जवान तयनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तरप्रदेश पुलिस के जवानों की तयनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तयनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जोसे भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे है इस खास उत्सव पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैशुरी राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नवमी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश कीज़वा रही है राम नवमी के मौके पर ठीक बारह बचते ही वो पल आया जिब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो ये तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवती है सूर्य तिलक की ये तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्बुद नजारा और इस वक्त जो भी अयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और 500 साल बाद अयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और ये भावक्षण उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी चटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्त तो दूसी तरफ पियम ने भी ये नजारा ये तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त मिला उन्होंने सूर्य तिलक की ये तस्वीरे देखी और पियम मोदी असम के नलबारी में थे पियम मोदी ने सूरत तिलक का ये पल प्लेन में बैट कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पियम ने जूते भी उतार रखे थे पियम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहड भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पियम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष्ठा की दिन की भी तस्वीरे सामने आई थी या राम मंदिर से खासकर कोई भी जुड़ा अगर कोई भी तस्वीर सामने आती है तो वो भावुक हो जाते हैं और भावुकता की यही एक तस्वीर प्लेन के बीतर से जहां पर सूरे तिलक की ना सिर्फ तस्वीरे देखते हुए पियम मोदी नज़राएं बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोगसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पियम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस्वक्त प्लें में उन्होंने इन तस्वीरों को देखा और इन पलों को जिया तो इस वक्त तीन तस्वीरे आपके सामने हैं सबसे पहली तस्वीर राम लला का सुर्य तिलक किया गया और उसके बाद किस तरह से पूरा ललाटू का जगमग हुआ है भव्य राम का जन्मोचव मनाया जा रहा है और बड़ी बात यहीं देखिए न सर्फ अयोध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनके लिए आज का दिन बेहत खास हो जाता है क्योंकि बार-बार ये मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहाँ विराज मान किया जाए और उसके बाद आज पहली बार राम नवमी का त्योहार ऐसे में ये पूरा का पूरा माहौल बेहत भावुक जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिव्विता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अध्भुत, अलोकिक और दिव्विन नजारा था जब वैग्यानिक तरीके से त्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवंश्री श्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षात सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भव्वे राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्द चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वो पल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाड बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा बज़ते ही सूरी की रोश्नी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्त अंधिरा था सिर्व राम लला का ललाट जगमगा रहा था घंटियों और शंक की ध्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभी जीत मोहुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्टक्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत रत्य गुपाल दास महासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलावा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरु रागवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंज थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्भगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वैज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्त माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में भगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुत्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके नहीं चले थे वो है दिरिश इहां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदर में आज सुबब साढ़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और वैज्यानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूर्य तिलक किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्भग्रु में अंधेरे के बीच सूर्य की रोश्नी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गोज है जो भक्त हैं उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो किरणे हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को स्पर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पाद्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आई हूं तो कि मस्तक को स्पर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के मन को तो बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइव देखने और इतना बहुत ही ज्यादा क्राउड है और यह क्राउड देके इसा लगता है कि सब का मन में कितना सब प्यार है राम जी के लिए और यहां पर देखके इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गए और मन बहुत प्रेम और जो आज हमने अमेरे दर्सन हुए हैं सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब हाराम से दर्सन भगवान ने कर रहा है जिस तरफ से आज का जो दर्ष्ण था वो कहीं न कहीं भावुक कर देने वाला था हाओ कै बहुत मन को बहुत जादा भावुक हो गया है मन को और बहुत ही अच्छा लग रहा मतलब घंड हमारे जुए पहला दिन था और इतना अच्छा था कि दिल बाग बाग हो गया हर राम नौमी इसी तरीके के राम नौमी मने हम राम जी के भक्त हम उनके दर्सन से अहलादित हैं खुसी है मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जासा तो जैश्री राम का उद्गोश कर रहे हैं ये भक्त और आज जिस तरह से राम नौमी का त्योहार मनाया जा रहा है इस छण को ये भावुकता से बया करते हुए नजार आ रहा है कैमरामेन गिरिश के साथ नितिश कुमार पांडे जी मीजा आयोध्या तो योध्या सिग्राउं रिपोर्ट आपने देखी और राम नौमी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तरधारण किये थी सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साढ़ी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लला को पंचमरिट से स्नान कराया गया और उनका भववेश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुकुट हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंग के सुर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर राम लला के दिव्यश्रिंगार की ये अद्भुत तस्वीर है अपने जनमोचसव की मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तरधारण किये हैं जिसमें हलका गुलाबी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जनम के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्तर पहनाए थे इसी वच्छे से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाक तैयार की गई है राम नवमी के स्पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामरत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद रामलला को भोग लगाकर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरीराम की ये पोशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरीराम मंदर की गर्बग्रे में पुजारियों की द्वारा मंतरो चार के बीच प्रभू रामलला का भव्य श्रंगार किया गया रामलला ने जनमोचव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगूठे भी धारण की हुई है रामलला के श्रंगार की बाद खास श्रंगार आरती भी की गई बीर रिपोर्ट जी मीटिया 500 सालों के बाब ये पहला मौका है जब रामलला का जनमोचव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भगत इस पावन पर्व में शामिल होने के लिए अयोध्या पहुँच रहे है और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स कुछ इस तरहा आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 325 कारिगर दिन रात सजावट के काम में लगे रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरहा फूलों से सजवा दिया गया है मंदिर के बाहर का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवमी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरहा के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गये है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरहा लाइट से सज़ा दिया गया है इस दोरान वेधों और पुराणों का पार्ट भी किया जवा रहा है भोग के लिए चपन प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए हैं इसके अलावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा विवस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाले मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तैनाती है CCTV कैमरों की साथ इंटेलिजरंस नेट्वर्क को सक्रिये कर दिया गया है सुरक्षा विवस्था में PSE, RAF कमांडरों और UP पोलिस की जवान तैनाते हैं सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तर प्रदेश पुलिस के जवानों की तैनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तैनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी आयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जो से भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे है इस खास उत्सव पर उत्साहा से भरी आयोध्या में जैश्री राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नव्मी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश कीज़ा रही है राम नव्मी के मौके पर ठीक बारा बच्चते ही वो पल आया जब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी आयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाथ सो साल बाद अयोध्या में राम दवनी का उट्सव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालू के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौजू तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे रामलला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए रामभक तो दूसी तरफ पीम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टैप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक्त मिला उन्होंने सूर्य तिलक की यह तस्वीरे देखी और पीम मोदी असम के नलबारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का यह पल प्लेइन में बैठ कर देखा और खास पात यह रही कि उस वक्त पीम ने जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि यह उनके लिए बेहग भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष नजराएं बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोकसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प् किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जन्मोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यही देखिए ना सिर्फ आयुध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनके लिए आज का दिन बेहत खास हो ज जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार ले उतना कम है इसकी दिव्विता को जितना आखों में बसा ले उतना मन न भरे अध्भुत अलोकिक और दिव्वि नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूरिवंश्री श्री राम के जन्द पर ठीक बारा भजे साक्षाथ सूरिदेव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भवे राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्द चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा भजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वो पल दोहराया गया सूरी तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम लला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थे तभी ठीक बारा भजते ही सूरी की रोश्नी राम लला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्ता अंधिरा था सिर्फ राम लला का ललाट जगमगा रहा था घंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभी जीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूरी तिलक किया गया सूरी तिलक के साथ ही राम लला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लला के जन्मोट सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्टक्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत मृत्य गोपाल दास महासचिव चंपत्राय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगद गुरू राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहत किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्बगह तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई विज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्व माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में वगवान राम के जन्म के समय बना था सूरे देश में एक नया माहोल है और ये प्रभु राम का बर्थडे पांचो साल के बाद आया है जब वो अपने निजगर में बर्थडे मनाने का सवभाग मिला है मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूर्य देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुट्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहोल देखने को मिला रेता जुग में भगवान सुर्य अस्थापित होके और नहीं चले थे वह अधरिशी हां दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदर में आज सुभव साढ़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भक्तों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और विज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूर्य तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्भग्रु में अंधेरे के बीच सूर्य की रोश्णी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गोज है जो भक्त हैं उनसे जानेंगे क्या क्या जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का द्रिश्य यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो खिर्णे हैं उन्होंने राम लला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पाद्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आयूं तो आज के दिन यह राम लाला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के बारे मन को तो बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइव देखने और इतना बहुत ही ज़्यादा क्राउड है और यह क्र यहार है राम जी के लिए और यहां पर देखके इसा लगता है कि कहां एक अच्छे से जगह पर आ गए हैं और मन बहुत प्रेम और जो आज हमने अमेरे दर्शन हुए हैं सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब आराम से दर्सन भगवान ने कर रहा है जिस तरह से आज का जो द्रिश्च था वो कहीं नहीं भावुक कर देने वाला था हो का बहुत मन को बहुत जादा भावुक हो गया है मन को और बहुत ही अच्छा लग रहा मतलब भगवान हमारे जो है पहला दिन था और इतने अच्छे से दर्सन कर रहा है राम नौमी थी भक्त हम उनके दर्सन से अहलादित हैं, खुसी है, मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जा से तो जैश्री राम का उद्गोश कर रहे हैं ये भक्त और आज जिस तरह से राम नौमी का तेवहार मनाया जा रहा है इस छण को ये भावुकता से बया करते हुए नजा कामरामेन गिरिश के साथ नितिश कुमार पांडे, जी मीजा, आयोध्या तो आयोध्या से ग्राउंड रिपोर्ट आपने देखी और राम नौमी के इस खास मौके पर राम लला ने खास तरह के पीले वस्तर धारण किये थी सूर्य तिलक से पहले आज सुबा साथी तीन बजे राम लला की मंगला आर्थी की गई, जिसके बाद राम लला को पंचमरिट से स्नान कराया गया और उनका भववेश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुकुट हीरे के कंगन, माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंग के सुर्ण जड़ित वस्तर राम नवमी पर राम लला के दिव्यश्रिंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जन्मोचसफ के मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तर धारन किये हैं जिसमें हलका गुलावी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जन्म के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्तर पहनाए थे इसी वचह से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाक तैयार की गई हैं राम नवमी के इस पावन पर्व पर राम लला के श्रिंगार की छटा ऐसी थी कि भक्त मंत्र मुग्द हो गए राम लला को राम नवमी की सुभा पहले स्नान कराया गया ये स्नान पंचामृत और देश भर की नधियों से आए हुए जल से कराया गया राम लला के स्नान के बाद कपाट थोड़ी देर के लिए बंद किये गए जिसके बाद राम लला को भोग लगा कर उनके श्रंगार की शुरुवात की गई भगवान शुरी राम की ये पौशाक खास तोर पर दिल्ली से मंगाई गई है शुरी राम मंदर के गर्ब ग्रे में पुजारियों के द्वारा मंतरो चार के बीच प्रभू राम लला का भव्य श्रंगार किया गया राम लला ने जन मोट्सव के दिन मालिक और पन्ना जड़त हार हीरे के कंगन विजय माला समेथ पन्ना की आंगोटे भी धारण की हुई है राम लला के श्रंगार के बाद खास श्रंगार आरती भी की गई बिर रिपोट जी मीटिया पांच सो सालों के बाद ये पहला मौका है जब राम लला का जन मोट्सव उनकी अपने भव्य मंदिर में मनाया जा रहा है देश दुनिया से भक्तिस पावन पर्व में शामिल होने के लिए आयोध्या पहुँच रहे हैं और इस खास अफसर पर राम मंदिर को भी भव्य तरीके से सजाया गया है पांच क्विंटल फूल और जगमगाती लाइट्स पुछ इस तरहा आज राम मंदिर देखने को मिल रहा है करीब 325 कारिगर दिन राथ सजावट के काम में लगी रहे जिसके बाद राम मंदिर को पूरी तरहा फूलों से सजा दिया गया है मंदिर के बहार का परिसर हो या फिर अंदर हर तरफ देश वदेश उसे आए फूल आपको देखने को मिलेंगे राम नवमी के मौके पर राम मंदिर को सजाने के लिए खास तरहा के फूल दिल्ली और करनाटक से लाए गए है इसके अलावा मंदिर को पूरी तरहा लाइट से सजा दिया गया है इस दोरान वेदों और पुराणों का पार्ट भी किया जवा रहा है भोग के लिए 56 प्रकार के विशेश पकवान भी तयार किये गए है इसके लावा भारी भगतों की भीड को देखते हुए कड़ी सुरक्षा ववस्था भी की गई है जिसमें राम मंदिर की तरफ जाने वाली मार्ग को नो वहिकल जोन खोशित कर दिया गया है चप्पे चप्पे पर पोलिस की तयनाती है CCTV कैमरों के साथ इंटेलिजरन्स नेट्वर्क को सकरिये कर दिया गया है सुरक्षा ववस्था में PSE, RAF कमांडरों और UP पोलिस के जवान तयनाती है सुरक्षा के कड़े इंतिजाम है RAF, ATS, PSE और इसके साथ उत्तरप्रदेश पुलिस के जवानों की तयनाती है महिला इंस्पेक्टर और महिला पुलिस की भी तयनाती की गई है ताकि आने जाने वाले हर तीर्थियात्री की पूरी मदद हो सके सुरक्षा के इंतिजामों को धार दी जा सके इसके अलावा पूरी अयोध्या में लगभग डेड़ सो LED लगाई गई है जो से भक्त पूरे कारिक्रम का सीधा प्रसारण देख पा रहे है इस खास उस्व पर उत्साहा से भरी अयोध्या में जैश्री राम का उद्गोश हो रहा है और इस राम नवमी को खास बनाने की हर तरफ से कोशिश कीज़वा रही है राम नवमी के मौके पर ठीक बारह बचते ही वो पल आया जिब श्री राम का मस्तक सूर्य की रोश्री से जगमगा उठा करीब चार मिनट तक सूर्य तिलक हुआ और साथ ही बधाई गीत काई गए तो यह तस्वीरे लगतार हम आपको दिखा रहे हैं और देखिए किस तरह से और दिवतिय सूर्य तिलक की यह तस्वीरे हैं चार मिनट का वो अद्भुद नजारा और इस वक्त जो भी अयोध्या में है उसने एक सपने की तरह इसको जिया है जगमग हुआ है राम लला का ललाट और पाच्छो साल बाद अयोध्या में राम दवनी का उटसव बनाया जा रहा है राम मंदिर के निर्माण के बाद खुद पीम मोदी ने भी हेलिकॉप्टर में इस सूर्य तिलक की तस्वीरे देखी और यह भावुक्षण उन तमाम श्रद्धालों के लिए जो राम मंदिर में उस वक्त मौझूद थे तो एक तरफ आप देखिए कि सरसे राम लला का सूर्य तिलक हुआ अनोखी छटा देख मंत्र मुग्द हो गए हर कोई भाव विभोर हुए राम भक्षण तो दूसी तरफ पीम ने भी यह नजारा यह तस्वीरे अपने टाप पर देखी प्रचार के बाद जब उन्हें वक प्रचारी में थे पीम मोदी ने सूर्य तिलक का ये पल प्लेइन में बैठ कर देखा और खास पात ये रही कि उस वक्त पीम में जूते भी उतार रखे थे पीम मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखकर कहा कि ये उनके लिए बेहद भावुक पल है और राम मंदिर को लेकर लगतार हम देखते आ रहे हैं कि किस तरह से जब जब पीम मोदी रामलला के दर्शन के लिए पहुँचते हैं या फिर प्रान पृतिष नजराएं बलकि जूते उतार कर और इन तस्वीरों को वो देख रहे थे हाला कि लोकसबाद चुनाव का दौर है और पिचार प्रसार के लिए लगातार एक के बाद एक अलग-अलग राजियों के दौरे पर है पीम मोदी और ऐसे में जब उन्हें वक्त मिला उस वक्त प् किस तरह से पूरा ललाट उनका जगमग हुआ है भव्य राम का जनमोच्व मनाया जा रहा है और बड़ी बात यही देखिए ना सिर्फ आयुध्या वासियों के लिए बलकि देश भर में दुनिया भर में जितने भी राम भक्त हैं उनकी लिए आज का दिन बेहत खास हो जा क्योंकि बार-बार यह मांग उठती रही कि राम मंदिर को राम मंदिर कब बनाया जाए राम लला को वहां विराज मान किया जाया और उसके बाद आज पहली बार राम नम्मी का त्योहार ऐसे में यह पूरा का पूरा माहौल बेहत भावक जगमग ललाट सूर्ड की रोश्डी से सूर्वन्शिका अभिशेक इन तस्वीरों को जितना निहार लें उतना कम है इसकी दिविता को जितना आखों में बसा लें उतना मन न भरे अध्भुत, अलोकिक और दिविन नजारा था जब वैज्ञानिक तरीके सित्वेता युग में जो हुआ उसे आयोध्या में दोहराया गया सूर्वन्शिक श्री राम के जन्द पर ठीक बारा बजे साक्षात सूर्देव ने उनका अभिशेक किया 500 सालों के बाद पहली बार भवेर राम मंदिर में राम नवमी का आयोजन किया गया था सबसे खास था ये पल जिसे देखने के लिए देश और दुनिया के राम भक्त बेताब थे श्री राम का जन्म चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था और ठीक बारा बजे आज आयोध्या के राम मंदिर में वोपल दोहराया गया सूर्य तिलक से पहले पूरी तयारियां कर ली गई थी राम नला के कपाट बंद थे और भक्त इंतजार में थे मंत्रो चार किये जा रहे थी तभी ठीक बारा बज़ते ही सूर्य की रोश्णी राम नला के मस्तक तक पहुँची गर्दग्रह में इस वक्ता अंधिरा था सिर्फ राम नला का ललाट जगमगा रहा था गंटियों और शंक की द्वनी से पूरा राम मंदिर गूंज रहा था अभीजीत महुर्ट में करीब चार मिनिट तक श्री राम का ये भव्य सूर्य तिलक किया गया सूर्य तिलक के साथ ही राम नला का जन्म हो गया मंदिर में आरती की गई और सोहर गाए गए राम लला के जन्मोच सब पर श्री राम जन्म भूमी तीर्तक्षेतर ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नत्यगोपाल दास महासचिव चंपतराय मौजूद थे इसके अलाबा श्री राम के जन्म के लिए अयुध्या में लाखों भक्त भी पहुंचे थे राम जन्म के वक्त भक्त श्रद्धा और भाव से नाच रहे थे गा रहे थे इससे पहले जगत गुरू राघवाचारी ने 51 कल्शों से भगवान राम लला का अभिशेक किया था भगवान राम का सूर्य अभिशेक विज्ञान के फॉर्मूले के तहट किया गया सूरी तिलक के लिए अश्ट धातु के 25 से 65 फीट लंबा सिस्टम बनाया गया था जिसमें चार लेंस थे और चार मिरर जिसके जरिये सूरी की रोष्णी गर्ब गहत तक राम लला के मस्तक तक पहुँचाई गई वग्यानिकों ने इस पर रिसर्च किया था और इसका बाकाइदा बीते दिनों सफल ट्रायल भी किया गया था हिंदु धर्म और वैदिक जोतिश के शास्त्र में सूरी देव का विशेश महत्माना जाता है वैदिक काल से ही सूर को प्रतक्ष देवता मानते हुए उनकी पूजा उपासना होती आई है वैदिक पंचांगी की गणना के मुताबिक सूरी तिलक के दौरान नौ तरह के शुब योग और कई ग्रहों का ऐसा संयूग था जैसा त्रेता योग में वगवान राम के जन्म के समय बना था मानता है कि भगवान राम के जन्म के दौरान सूरी देवता भी महीने भर तक अयुध्या धाम में रुके थे इस बार सदियों के बाद राम जन्मुत्सव को लेकर त्रेता जैसा ही माहौल देखने को मिला त्रेता जुग में भगवान शुर्य अस्थापित होके और नहीं चले थे वह अधरिसी नहीं दिखाई दे रहा है आज कल जुग में और भगवान राम के उस मस्तिष पर राम नवमी के इस पावन परव पर अयुध्या के राम मंदिर में आज सुभव साड़े तीन बजे ही कपाट खुल गए थे और भगतों के लिए 20 घंटे तक दर्शन की विवस्ता की गई है और वेज्ञानिक तरीके से ठीक 12 बजे ये सूरे तिलग किया गया और इसके लिए पहले ट्राइल भी किया गया था और गर्वग्रु में अंधेरे के बीच सूरे की रोश्नी राम लला के मस्तक पर जब पहुँची तो ये पूरा नजारा बेहत अद्भुत था आज राम नौमी है और आयोध्या में विशेश दर्शन विशेश आकर्शन देखने को मिल रहा है भक्त यहां दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और हर और राम नाम की धूम है राम नाम की गौज है जो भक्त है उनसे जानेंगे कि जो आपने देखा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि जिस तरह का दृष्ष यहां पर दिखाई दिया सूरिक की जो किरणे हैं उन्होंने रामलला के मस्तक को सपर्श किया कहां से आया मैं सिप्रा पाद्रा मैं कैलिफोनिया अमेरिका से आयूं तो आज के दिन यह र रामलला के मस्तक को सपर्श की जब किरने तो उस वक्त मन में क्या किस तरह के पाद्रा मन को तो बहुत ही अच्छा लगा जैसे कि हम यह सब बहुत दूर से देख रहे थे और आज यहां पर लाइफ देखने और इतना बहुत ही ज़्यादा क्राउड है और यह क्राउड दे बहुत ही मतलब प्रभु के प्रति बहुत प्रेम तो रहा है और जो आज हमने हमेरे दर्शन हुए हैं सोचा नहीं था लेकिन बहुत ही मतलब आराम से दर्शन बगवान ने कर रहा है जिस तरत से आज का जो द्रिश्य था वो कही ना कही भावुक कर देने वाला था हम उनके दर्सन से अहलादित हैं, खुसी है, मन में इतनी खुसी है कि जिसको बया नहीं किया जा से तो जैश्री राम का उद्गोश कर रहे हैं ये भक्त और आज जिस तरह से राम नौमी का तेवहार मनाया जा रहा है इस छण को ये भावुकता से बया करते हुए नजार आ र राम लला ने खास तरह के पीले वस्तरधारण किये सूर्य तलक से पहले आज सुबह साधी तीन बज़े राम लला की मंगला आर्थी की गई जिसके बाद राम लला को पंचम्रित से स्नान कराया गया और उनका भव्वेश्रिंगार हुआ सिर पर सोने का मुखुट हीरे के कंगन माथे पर चंदन का थिलक और पीले रंके सुर्ण जड़ित वस्तरध राम नवमी पर राम लला के दिव्यश्रंगार की ये अदभुत तस्वीर है अपने जनमोत्सव के मौके पर राम लला ने पीले रंग के वस्तरधारन कीए हैं जिसमें हलका गुलाबी रंग भी शामिल है मानता है कि राम लला के जन्म के बाद माता कौशल्या ने उन्हें पीले वस्तर पहनाए थे इसी वज़े से आज के खास पर्व पर उनके लिए ये पौशाख तैयार की गई है